अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, welcome to my channel urdu novel world. अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया। चलिए novel शुरू करते हैं। novel का नाम है कत्थे फंस गई हीर। वे तेज हवाओं के संग छलांगें लगाती हुई अपने महबूब की तरफ बढ़ रही थी। हवा के जोर से बाल उसके मुंह पर ठा करके विजे तो उसने उन्हें अपने खुरदरे हाथों से नरमी से पीछे हटाया और बादलों से ढके आसमान को देखकर जिन्नती कहकहा लगाती अपने महबूब की नाजुक पनाहों में समा गई। इसके दिल के चीन प्लस फराइनक पेन जैसे मुन्ह वाले महबूब ने शर्मा कर रुख मोड़ा तो वो बुतियसी निकाल कर उसके कंधे से कंधा मारती शर्माने की नाकाम कोशिश करने लगी। इसके रुज के कोजे टाटी ठूठी जैसे महबूब ने इसका हाथ पकड़कर झटका तो वो इस नाजुक अंदाम की इस हरकत पर हैरत से इसे देखने लगी। आओ यार। एक मर्दाना कड़कदार आवाज इसे ख्यालों की दुनिया से बाहर ले आई। इसने पिट से आंखें खोली। ऐनक से झांकती काली बड़ी बड़ी आंखें अपने सामने मौजूद शख्स को देखकर फैल गईं। तब इसे एहसास हुआ कि वे यूनिवर्सिटी में मौजूद थी। माथे पर गिरे बेबी किट बालों को आंखों से हटाकर इसने थूक निगलकर अपने हाथ को देखा जिससे इसने अपने प्रोफेसर के कॉलर को जकड़ रखा था। सस सॉरी प्रो। हाथ फौरन से पीछे हटाते इसने मनमनाते की कोशिश की। Shut up, just shut up. आज तुम्हें कोई रियायत नहीं मिलेगी। मेरे साथ ऑफिस आओ। प्रोफेसर के तीखे नकूश में सुर्खी घुली देखकर इसे आज अपनी खैर होती नजर नहीं आई। देखें प्रोफेसर बारेस मैंने जान बूझ कर नहीं किया, वे गलती से। एक नज़र प्रोफेसर पर डालकर दूसरी नज़र उसने पाँव में मुक़य्यद जोगर्स पर डाली। वन टू थ्री। बालों में बंधे प्रांदे को झटके से पीछे डालते बैग पकड़कर उसने दौड़ लगा दी। हीर, रुको। प्रोफेसर बारिस ने दांत पेस कर इसे देखा। पकड़ो इसे। अर्द गिर्द मौजूद स्टूडेंट्स प्रोफेसर का इशारा पाकर शलवार कमीज में मलबूस प्राणित झुलाकर दौड़ती हुई हीर के पीछे भागे। हीर जो सांस दुरुस्त करने के लिए रुकी थी अपने पीछे आते इतने स्टूडेंट्स के हुजूम को देखकर सर पर पीर रखकर भागी। हाय और रिबा कत्थे फिस गई हीर। आलम ओला में आज मामूल से हिटकर चहल पहल थी। इश्तिहा अंगेज खानों की खुशबू किचन से निकलकर बड़े से सहन से मुल्हका ऊपर गोलाई में जाती सीढ़ियों से होती कोने वाले कमरे में दस्तक देती हीर के नाक में घिसी। पिट से आंखें खोलती वे जमाई लेकर उठ बैठी। आज इस किड़ोस की वजह से जतनी सुथरी हुई है मैं याद रखूंगी। सड़ा हुआ कद्दू कहीं का। इसे दिल ही दिल में अलकाबात से नवाजती वे पैरों में चप्पल उड़सती कुन सुइयां लेने के लिए कमरे से बाहर निकली। बड़े से सहन को उबूर करके वे किचन में आए जहां दरख्शां ताई और बल्कीस चची खाने के इंतजामात देख रही थीं।
इसे अंदर आते देखकर दरख्शां और शनू नरमी से मुस्करा दें, जबकि बेलकैस ने चेहरे के जाविया बिगाड़े। हीर ने सुलग कर उन्हें देखा और उन्हें मुंह चिढ़ाया तो शनू ने नजरों से इसे डिपटा। ताईजान आज कुछ खास है क्या? वे प्लेट से काजू उठाकर मुंह में डालकर बोली। हाँ खास तो है। वो मसरूफ से अंदाज में बोले तो हीर उनसे लिपट गई। बताएं ना मेरी प्यारी ताई जान। अच्छा अच्छा पीछे तो हटो, ओया को लड़के वाले देखने आए हैं। क्या? मुझे किसी ने बताया भी नहीं। इसे सही मानों में सदमा पहुंचा। तुम बड़ी कोई प्राइम मिनिस्टर हो जो तुम्हें हर बात बताई जाए। बेलकैस जले कटे अंदाज में बोली। हाँ प्राइम मिनिस्टर तो वो आपकी दो मन की बेटी है ना जिसको हर बात बतानी जरूरी है। उनकी छोटी बेटी के मोटापे पर चोट करती वे प्रांदा झलती अपने अजली बेपरवाह अंदाज में मेहमान खाने की तरफ बढ़ी। हाय ओ रिबा, यहां तो पूरी यंग पलटन खड़ी है। आहिस्ता आहिस्ता बगैर आहट किए वे उनके पीछे जा खड़ी हुई जो एक कतार में एक दूसरे पर चढ़े दरवाजे से कान लगाए खड़े थे। भाव। अपने पीछे आवाज उभरने पर वे सब के सब सीधे होने की कोशिश में तवाजुन खोकर धड़ाम से नीचे गड़े। मनहूसो कमबख्तू दफ हो जाओ, इथू नई ती मेलाजती लेनी एती तवाइडी मनहूस बूथियां दी नक्शा बदल देना है। शाहाना बेगम की कड़क आवाज पर वे सब के सब बिजली की स्पीड से दौड़े। सहन में आकर रुकते वो कड़े तेवरों से हीर की तरफ मुड़े। हीर ये क्या बदतमीजी थी? मूसा खफगी से गोया हुआ। हम एक टीम हैं तो फिर तुमने ऐसा क्यों किया? अरे कैरी टीम कत्थे दी टीम, तुमने कौन सा मुझे ओया के रिश्ते का बताया? मेरी पार्टनर का रिश्ता तय हो रहा है और मुझे पता ही नहीं। वे दीदे नचा कर बोली। हीर आपी अब की वजह से हमें डांट पड़ी। लड्डू के बोलने पर हीर ने तीखी नजरों से इसे देखा। अभे लड्डू की फूटी हुई किस्मत कद्दू के बिगड़े नसीब, चल निकल यहां से, नहीं तो तुझे साथ वालों के कुत्ते के साथ बांध आऊंगी। अपनी हद में रहू तुम बंदुरी। रिंजा को अपने भाई की बेइज्जती बर्दाश्त न हुई। लो जी, अब ये कम्प्लेक्स की मारी मुझे मेरी हद बताएगी। चिल्लू शाबाश, अपनी जहरीली भैंस और पंदोई भैंसे को लेकर निकलो यहां से। वे मूसा के हाथ पर हाथ मारकर हंस पड़ी। तुम बच्चों अब मुझसे। राबिया इसके जहरीली भैंस कहने पर तप कर उसकी ओर बढ़ी तो मूसा दरमियान में आ गया। चिल्लू बस बहुत हो गया। उनको हटाकर वे हीर का बाजू पकड़ता मेहमान खाने की तरफ आया। हीर ने जरा सा दरवाजा खोला और वो दोनों सांस रोके अंदर का मंजर देखने लगे। बेबे आप तो ऐसे तैयार होकर बैठी हैं जैसे आपका रिश्ता देखने आए हैं। शाहाना की गोहर अफशानी पर कमरे में दबी दबी हंसी गूंजी। हाँ बस अपनी अपनी बात होती है ना, मैं इस उम्र में भी इतनी हुसैन ओ जवान नजर आती हूँ और एक तुम हो जो मुझसे छूटी होकर भी ऐसी लगती हो जैसे किसी ने किसानोई मार मार के मुंह नीला कर दिया हो। क्यों जी? मसूमा अपने साथ बिराजमान सबुक्तगीन आलम को टहोका देकर बोलें तो चचा वहाज आलम और ताया इबाद आलम खन करे।
इब्राहिम आलम ने मौका की नजाउत को भांपते कोने में खड़ी अपनी भतीजी को इशारा किया। वे सहज सहज कर कदम उठाती सोफे पर आकर बैठ गई। लंबे करते और जीन्स में मलबूस वे बमुश्किल छोटा सा दुपट्टा सर पर टिकाए बैठी थी। इसने बार बार पलकें झपक कर सामने सोफे पर बैठे मियाँ बीवी को देखा जो इसे देखकर मुस्करा दिए। जवाबा वे दुपट्टा दांतों में दबा गई। माशा काल्ले आपकी बेटी तो बहुत शर्मीली लगती है। हाजी बहुत शर्मीली और मासूम है हमारी ओया अपने नाम की तरह और शाहाना के बिल्कुल बरक्स। मसूमा भी अपना सफेद गरारा ठीक करते हुए बोले तो शाहाना ने तप कर उनको देखा। ना तो किया अब पर गई है। हाय हा अल्लू मुआफ करे अब पर चली जाती तो आपकी तरह बूढ़ी घोड़ी लाल लगाम बनी फुरती। शाहाना ने अपनी फर्राटे भरती जबान से मसूमा बी के तन मन में आग लगा दी। मेहमान गो मगू की कैफियत में उन्हें देखने लगे। ओया बेटा मेहमानों को चाय दो। इबाद आलम बेटी से मुखातिब हुए तो वे उठ खड़ी हुई। एक कदम बढ़ाकर वे जरा सा लड़खड़ाई। हद से ज्यादा कांपते हाथों से इसने ट्रे उठाई और मेहमानों के सामने झुकते उनको सर्व करने लगी। हाथ कपुपानी से इसके ऊपर थोड़ी सी चाय गिर गई। सस बस बेबे मुझसे अब और अदाकारी नहीं होती। वे हाथ झाड़ कर उठ खड़ी हुई। इसने छोटा सा दोपट्टा सर से उतार कर गिले में डाल लिया। मैं ऐसी ही हूं, अपने नाम के बिल्कुल उलट। मासूम तो कहीं से नहीं हूं। अगर ऐसे ही मंजूर हों तो ठीक है, वरना। वे अपनी ऊंची पोनी झुलाकर बोलती मेहमानों को हैरान कर गई। टटमुरनी थोड़ी देर होर तेरे कोलो अदाकारी नहीं होने दी सी। सारे कत्ती किराए ती वाटर फेर देताई। शाहाना ने अफसोस से सर पर हाथ मारा। मेहमान जल्दी से उठे। हम चलते हैं। पता नहीं कुन पागलों में फिस गए हैं। इथे आ तीनों चाहे कौन पागल ए। तेरी बेबे हुएगी पागल। शाहाना का बस न चल रहा था कि उनको पागल कहने वालों की गिंच मरोड़ दें। ती तेरा अब्बा हुएगा पागल। मसूमा बी भी कहां पीछे रहने वाली थी। मर्द हजरात सर पकड़कर बैठ गए। मूसा और हीर मेहमानों के जाने के बाद हाथ पर हाथ मारकर हंस पड़े। अपने जिगर से यही उम्मीद थी मुझे। हीर आंखें बंद करके फखरिया अंदाज में बोली। यकदम मूसा की हंसी को ब्रेक लगा। वो आराम से नीवा नीवा होता वहां से खिसक गया। है एक कंधे गया। वे आंखें खोलकर उधर उधर देखने लगी। दफतना अपने हाथ पर मजबूत मर्दाना गिरफ्त देखकर इसने फौरन दाएं तरफ देखा जहां बारिश कड़े तेवरों से इसे देखता इसका बाजू खींचकर इसे मेहमान खाने से परे ले आया।
क्या कहा था सबसे कि किसी को भी मेहमान खाने के पास भी आने की इजाजत नहीं है, तो तुम क्या कर रही हो उधर? वे गुस्से से माथे पर बिल डाल कर बोला। इसके धौंस भरे अंदाज पर हीर को पतंगे लग गए। आपने जो यूनिवर्सिटी में मेरे साथ किया है ना वे भोली नहीं है हीर, और घर में अब मेरे प्रोफेसर नहीं हैं, इसलिए ये धौंस ना मुझे ना दिखाया करें। अपना प्रांदा झुलाकर आंखों पर चश्मा ठीक तरह टुकती वे जाने के लिए पलटी। हना केड़ोस कहीं के। बारिश ने तुंद नजरों से इसे देखते इसका बाजू पकड़कर झटके से इसे अपनी तरफ किया। क्या कहा तुमने? केड़ोस कहा मैंने आपको? वे भी तीखे लहजे में बोली। मेरे सामने अपने कैंची की तरह चलती जुबान कम चलाया करो, कहीं ऐसा ना हो कि मुझे तुम्हारी टरटर चलती जुबान को बंद करने का मुस्तकिल बंदोबस्त करना पड़े। इसने झटके से इसे पीछे धकेला तो वे वहां से भाग गई। हीर की जुबान बंद करने वाला अभी पैदा नहीं हुआ सड़ो प्रोफेसर। जाते जाते भी वे जुबान के जौहर दुखा गई। आलम ओला के सहन में जिंग अजीम छिड़ चुकी थी। मसूमा बी और शाहाना ने रिश्ता ना होने का कसूरवार एक दूसरे को ठहराया था। घर के सब बड़े उनके दरमियान सुलह सफाई कराने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन सब बेसूद। शाहाना अब तुम ही बस कर चल्लू। दरख्शा ने आगे बढ़ते उनके कांधे पर हाथ रखा। नाशनू भाभी मैं क्यों चुप करूं, उनको नहीं देखती जो नाम की ही मसूमा है, अल्लुए मुआफ करे मसूमों वाले काम तो कभी देखे नहीं उनके। शाहाना ने हंसी छुपाने को दोपट्टा मुंह पर रख लिया। दरख्शा ने उन्हें आंखें दिखाईं। देखा सबुक्तगीन कैसे ये अब की नाव है, मुझे लजीज मेरा मतबल है जलील कर रही है। मसूमा बी ने तनक कर सबूतगे आलम के कंधे पर हाथ मारा। हाँ अल्लुए भला करे कहती तो ठीक है मेरी नाव। सबुक्तगीन आलम कंधा दबाकर बोले तो सब मर्द हजरात ने मुस्कुराहट दबाई। अगर गलती से भी उनकी हंसी छूट जाती तो मसूमा बी ने उन्हें पौले पौले पैरों से टाइडे मार कर दुनिया के दूसरे कोने में पहुंचा देना था। हाय मैं सदक़े जावा अब्बा जी तसही बस मैनों समझ दे ओ। शाहाना की खुशी देखकर मसूमा बी ने नथने फैलाकर उन्हें देखा जे मैं मासूम नहीं थी ताव कीड़ी मासूम। पेठे वर्गे मुन्ह दे नाल हर वक्त बिक बिक कर दी रहनी है। नाम शाहाना ती मिजाज दरफुटी माना। मसूमा बी भी अपना सफेद गरारा किस कर मैदान में उतरी। वादादी क्या डायलाग मारा है। मूसा के तबसरे पर शाहाना ने इसकी गर्दन पर चंड मारी। शनू भाभी इसका मुंह बंद करवा ले, नहीं तो मैंने इसकी तौन पे चपड़ मार मार कर उसकी तौन ई डेंगी कर दीनी है। मूसा की इज्जत अफजाई पर रबिया की हंसी छूट गई। मोटी भैंस अपनी बुतियसी अंदर कर। वो सुलग कर बोला तो रबिया ने खा जाने वाली नजरों से इसे देखा। जाओ तुम दोनों यहां से। अब्राहम आलम के सख्ती से कहने पर वो शराफत से वहां से खिसक गए। बेबे अब से तो ठीक ही हो मैं, और ये अपनी नास इतनी ना फैलाए जैसी अब की उम्र है, कहीं पार्टी ना जाए।
सबूतगे आलम ने मुंह पर हाथ रखकर चेहरा दूसरी तरफ कर लिया, लेकिन हंसी रोकने के चक्कर में उनके जिस्म को बार बार झटके लग रहे थे। इबाद आलम, इब्राहिम आलम और वहाज आलम में नजरों का तबादला हुआ। जाओ अम्मा को कमरे में ले जाओ। इबाद आलम इब्राहिम आलम के काम में आहिस्ता से बोले, क्योंकि मासूमा भी सबसे ज्यादा उनकी ही सुनती थी। अल्लुए जन्नत नसीब करे आपके अब्बा हुजूर को, वैसे तो कोई नेक काम मुझे याद नहीं उनका, लेकिन जाते जाते भला एक अच्छा काम ही कर जाते, आपको भी साथ ले जाते। शाहाना की फर्राटे भरती जुबान को रुकता ना देखकर दरख्शां उन्हें घसीट कर अपने कमरे में ले गईं। हाय और बाहे, यही दिन देखना बाकी रह गया था। किसी को अपनी तरफ मुतवज्जे ना पाकर मासूमा भी सीने पर हाथ मार कर झूठ मूठ का बैन करने लगे। अम्मा उधर आई आए मेरे साथ क्यों परेशान होती है? शाहाना से बात करूंगा मैं, इसको अब से ऐसे बात नहीं करनी चाहिए थी, आखिर अब बड़ी हैं घर की। इब्राहिम आलम उनके गिर्द बाजू हायल करते उन्हें मस्के लगाते हुए वहां से ले गए। हाँ अल्लुए ही मालिक है उनका। सबुक्तगीन आलम अपने बड़े और छोटे बेटे को देखकर ठंडी आह भर कर रह गए। उठ गईं। वहाज आलम बेलकैस की नींद खराब होने के ख्याल से दबे कदमों कमरे में दाखिल हुए, लेकिन उन्हें जागता देखकर पूछ बैठे, तो क्या आपको मैं अभी तक नींद में नजर आ रही हूं? वे बुरा सा मुंह बनाकर बोले, बेगम कभी मीठे बोल भी बोल लिया करो, हर वक्त सड़ती रहती हो। वे शको कर गए। ये जो आपकी भाभी और अम्मा ने घर को हर वक्त मैदान जंग बनाया होता है वो आपको नजर नहीं आता। सर में दर्द कर दिया है, बंदा अब सुकून से सो भी नहीं सकता। बड़बड़ा कर वो दोबारा सर तक चादर तान कर लेट गईं। वहाज आलम बस नफी में सर हिलाकर रह गए। मम्मी मेरी, ओहो मम्मी मेरी, आहा मम्मी मेरी शादी कर दो मई जून जुलाई में। मम्मी मेरा दिल नहीं लगता यूनिवर्सिटी की पढ़ाई में। हीर दोपट्टा पकड़े सर के ऊपर घुमाती जोर और शोर से गाती भंगड़ा डाल रही थी। ओया भी इसका साथ देती ओट पिटंग स्टेप्स कर रही थी। इसका हाथ अभी हुआ में ही था कि मूसा नाचता हुआ अंदर दाखिल हुआ। अरे रुक क्यों गए हो? पिक्चर खत्म हो गई क्या? अब मंजर कुछ यूं था कि वे तीनों ओट पिटंग स्टेप्स करते जोर और शोर से गा रहे थे। उनके कमरे के पास से गुजरती मासूमा भी शोर की आवाज से रुक गईं। हैं ये उनको किया दौड़ा पड़ा है। उन्होंने दरवाजे जरा सा धकेल कर अंदर झांका। खुद ब खुद उनके हाथ उठे और वो भी दांत निकाल कर भंगड़ा डालने लगे। दफतना वो रुकी और चेहरे पर संजीदा तासुरात सजाए दरवाजे देउल कर अंदर एंट्री मारी। तीनों को वहीं स्टॉप लग गया।
वे तीनों जल्दी से बेड से नीचे उतरे। ये क्या बेहयाई फैलाई हुई है? गजब खुदा का। दादी गजब नहीं, गजब खुदा का। मूसा उनकी बात काट कर गोया हुआ। हीर और ओया सर नीचे झुकाए फिस फिस करने लगे। हाँ वही गजब खुदा का, बहनों के साथ नाचते उन्हें गाने सुना रहे हो। कोई शर्म होती है, हया होती है, लेकिन तुम छे छे वंदरों को क्या पता कि क्या होती है। वे कड़े तेवर दुखा कर बोले तो मूसा की जबान में खुजली हुई। अस्तगफिराल्ले दादी में और गाने, तौबा तौबा, मैं तो उन्हें नतें सुना रहा था। वो कानों को हाथ लगाकर बोला तो मासूमा भी अपनी चप्पल पीर से निकलने के लिए नीचे झुकी। मुझे बहरी समझते हो? पागल हूं मैं। मूसा तेजी से बाहर भागा, लेकिन मासूमा बी ने तान कर अपनी चप्पल इसकी कमर पर दे मारी। अरे कमबख्तू, कभी पढ़ भी लिया करो, हर वक्त हाहा हो हो ही ही करती रहती हो। बड़ी शादी की आग लगी है तुम्हारे अब्बा आहे को बताती हूं। तौबा है, हम तो इतने शर्मीले होते थे और उनको देखो। वो कानों को हाथ लगाकर कमरे से जाने लगे तो वो दोनों एक दूसरे को इशारा करती उनसे लिपट गईं। हमारी अच्छी दादी अब बाबा से बात न करना प्लीज, आइंदा हम दिल लगाकर पढ़ेंगे ना। हीर उनके गाल पर बोसा देकर बोली तो उनके माथे के बिल कम हुए। दादी इतना गुस्सा क्यों करती हैं अब? इतनी प्यारी सिकिन है आपकी और ऐसी गुल्लू कहाँ नजर आती आजकल की लड़कियों के मुंह पर जैसी आपके मुंह पर है। गुस्से से आपके खूबसूरत चेहरे की चमक चली जाएगी। ओया ने कहते हुए हीर को देखकर आंख मारी। मासूमा बी के माथे के बाकी बिल भी गायब हो गए। हाँ कहती तो तुम ठीक हो, मेरी जैसी हुसैन लड़कियां कहाँ आज के जमाने में। वो एक अदा से मुस्करा कर गरारा संभालती कमरे से निकल गईं। हा हा हा, वो दोनों हाथ पर हाथ मार कर कहकहा लगा गईं। इस्लामाबाद के पोश इलाके में वाक़िया आलम ओला अपनी मिसाल अब था। वसी रकबे पर फैला ये महल रागुजरों को एक दफा रुक कर देखने पर मजबूर कर देता था। नीवी ब्लू टाइलों से मुज़य्यन जदीद तर्ज पर तामीर ये महल तो अपनी मिसाल अब था ही, लेकिन यहाँ के मोनों की शोहरत भी दूर दूर तक फैली हुई थी। यहाँ के सरबराह सबुक्तगीन आलम हैं, जिन्होंने अपने वालिद शाह जफर आलम से जगेड़ा मोल लेकर यह महल अपनी सबसे निराली छुई मुई सी ज़ौजा मोहतरमा मासूमा के लिए बनवाया था। ये अलग बात है कि उनके छुई मुई होने का राज शादी के चंद माह बाद ही खिल गया था। मासूमा ने सबुक्तगीन आलम की संगत में जिंदगी गुजारते तीन खूबसूरत बेटों को जन्म दिया। सबूतगे आलम बेटी की शदीद ख्वाहिश के बावजूद इस रहमत से महरूम ही रहे। बहरहाल उन्होंने अपने बेटों को जिंदगी की हर आसाइश दी और साथ ही उनकी अच्छी तरबियत पर खास तवज्जो दी।
सबसे बड़े बेटे इबाद आलम, मंझले इब्राहिम आलम और छोटे वहाज आलम हैं। तीनों ने अपने वालिदैन का सर हमेशा फ़ख्र से बुलंद किया और ग्रेजुएशन के बाद सबूतगें आलम का बिजनेस संभाल लिया, जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते थे। बेटों के बरसर रोजगार होने के बाद उन्हें इनकी शादी की फिक्र होने लगी। सबूतगे आलम ने अपने जाने वालों में तीनों का रिश्ता पक्का कर दिया, जिस पर बेटों ने बनाचों चराहे किए सर तस्लीम खम कर दिया। ऐसी धूमधाम से उनकी शादी हुई कि दुनिया देखती रह गई। इबाद आलम साबिर और शुक्रगुजार बीवी दरख्शां को पाकर बहुत मुतमईन थे। मसूमा को भी उनकी अच्छी सूरत के साथ अच्छी सीरत पे कदरे इत्मीनान हुआ, लेकिन इस इत्मीनान को तह उबाला मंझले बेटे इब्राहिम आलम की ज़ौजा शाहाना ने किया, जिनकी सास से कभी नहीं बनी। वजह दोनों की कभी ना रुकने वाली जबान थी। यही वजह थी कि शांति वाले घर में अब आए रोज छोटी मोटी जंगें होती रहती थीं, जिनकी जद में सब आ जाते थे। छोटे बेटे वहाज आलम की ज़ौजा बेलकैस जरा नक्चली साबित हुई थी। वे ज्यादा किसी से घुलती मलती नहीं थीं, अलबत्ता दरख्शां के नर्म मिजाज की वजह से उनसे थोड़ी बहुत लग जाती थी। दरख्शां ने सबसे पहले एक इंतहाई खूबसूरत बेटे को जन्म दिया, जिसकी कुलकारियों से आलम विला गूंजने लगा था। सबुक्तगीन आलम ने अपने पोते का नाम बारिस रखा, जो पहला बच्चा होने की वजह से हर किसी की आंख का तारा बन गया। इसके चंद माह बाद ही बल्कीस ने एक खूबसूरत बेटी को जन्म दिया, जिसका नाम बाप की पसंद पर रंजा रखा गया। शाहाना के हां अभी कोई औलाद न हुई थी। सास के तानों से सख्त आजिज आकर वे अपने मैके चली गईं, जहां कुछ अरसा इलाज के बाद बालाखर उन्हें खुशखबरी सुनने को मिली। इब्राहिम आलम बीवी को मिन्नतों से घर ले आए, जहां उन्हें जेठानी दरख्शां के दोबारा हमल का पता चला। एक ही वक्त पर शाहाना ने बेटी को जन्म दिया, जबकि दरख्शां के हाथ जुड़वां बच्चों की पैदाइश हुई। यूं तीनों बच्चे हम उम्र थे। इबाद आलम ने बेटी का नाम ओया रखा, जिसका मतलब था नेक और मासूम, जबकि मासूमा की ख्वाहिश पर बेटे का नाम मूसा रखा। शाहाना बेटी की पैदाइश पर फूले ना समाती थीं। बड़ी बड़ी आंखों से सबको पटर पटर देखती अपनी बेटी का नाम उन्होंने ही रखा। वहाज आलम की बेटी रंजा को नन्हे मेहमानों की आमद कुछ पसंद नहीं आई, जबकि हर किसी से अलग थलग अपनी ज़ात में गुम रहने वाला बारिश छोटे छोटे बहन भाई को पाकर बहुत खुश हुआ। इसने हीर को पकड़कर प्यार करना चाहा, लेकिन इसके हाथों में आते ही वो रोने लगी। यूं जब भी वे इसके सामने जाता वो रोने लगती। एक बार तो इसने बारिश के चेहरे पर नाखून मार दिए, जिसके बाद वे इससे चिढ़ने लगा था। दो साल बाद बल्कीस के हां रबिया की पैदाइश हुई, जो आम बच्चों की निस्बत हद से ज्यादा सेहतमंद थी। ये सिलसिला यहीं ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि बल्कीस बेगम ने लड्डू की पैदाइश के बाद ही दम लिया। यूं इस घर में मजीद बच्चों की पैदाइश पर फुल स्टॉप लग गया। यूं जिंदगी के साल गुजरते रहे। बारिश ने मास्टर्स करने के बाद इसी यूनिवर्सिटी में लेक्चरार का ओहदा संभाला।
हीर, मूसा और ओनिया इसी यवनी से इकट्ठे ग्रेजुएशन कर रहे थे। रंजा को पढ़ाई से कुछ खास दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए इंटर करके इसने पढ़ाई को खैर बात कह दिया। रबिया अभी इंटर के पहले साल में थी और वे अपने मोटापे को कम करने की कोशिश में हलकान थी। हीर गैंग जिसमें मूसा, ओया और हीर शामिल थे, हर वक्त रिजा और रबिया से लड़ने को तैयार रहती। उनकी आपस में कभी नहीं बनी। वजह रिजा और रबिया की नकचिड़ी तबीयत थी जो इनकी मां पर गई थी। हीर उठ जाओ, यवनी के लिए लेट हो जाओगी। हीर के बराबर लेटी ओनिया ने जरा सा उठकर बैठी आवाज में इसे उठाने की नाकाम कोशिश की जो गधे घोड़े सब बीच कर दुनिया जहां से बेखबर मुंह खोले सुई पड़ी थी। आह, अपने दुखते सर को दबाकर वे उठ बैठी। बुखार से अंग अंग दुख रहा था। हीर को टस से मिसना होता देखकर वे जेजेला गई। साइड टेबल पर धुरा जुग उठाकर उसने पूरा का पूरा हीर पर उलट दिया। हाय उम्मी, सैलाब आ गया, बचाओ। वे हाथ पीर मारती नींद से बोझल आंखों को बार बार झपकने लगी। इठ भी जाओ मनहूस औरत, उम्मी इतनी दफा तुम्हें आवाजें देकर गई है। बाहर जाकर पन्नी तशरीफ का टोकरा रखो, नहीं तो भाड़ में जाओ। जले कटे अंदाज में कहकर वे बेड पर दराज होती दुखती आंखें मूंद गई। इसके जले कटे अंदाज पर हीर ने नासमझी से इसे देखा और कसलमंदी से उठकर फ्रेश होने चली गई। अस्सलाम अलैकुम ताई जान, सुबह बखैर उजलत में किचन में दाखिल होकर इसने सलाम किया, लेकिन बारिश को वहां मौजूद पाकर इसका बखैर मुंह में ही रह गया। इसके चेहरे के तासुरात ऐसे हो गए जैसे किसी ने कड़वी दवा इसके मुंह में डाल दी हो। बारिश इसके तासुरात को बल्कि इसे ही सिरे से नजरअंदाज करता तसल्ली से नाश्ता करने लगा। उठ गई मेरी बेटी चिल्लू, शाबाश, जल्दी करो नाश्ता कर लो, वक्त कम है और अगर शाहाना यहाँ आ गई ना तो सुबह सुबह ही तुम्हारी सुथरी हो जानी है। हीर जल्दी से कुर्सी घसीट कर बैठी। इसने पराठे पर आमलेट फैलाकर इसे रोल कर लिया और कैच अप की प्याली करीब वेसुआ कर पराठा इससे लगाकर खाने लगी। बारिश ने इसकी हरकत देखकर आंखें घुमाई। ताईजान ओया क्यों नहीं जा रही आज? मुन्ह को तेज तेज चलाती वे इस्तफसार करने लगी। इसको बुखार हुआ है इसलिए नहीं जा रही और तुम आज बारिश के साथ चली जाना। गर्म भाप उड़ाती चाय को प्याली में डालकर वे मसरूफ से अंदाज में बोलें तो हीर उछल ही पड़ी। क्यों क्यों मैं क्यों जाऊं केड़ोस के साथ? वे इसके साथ जाने का सुनकर तड़प ही तो उठी थी। बारिश ने तुंद नजरों से इसे घूरा। बुरी बात है हीर, बड़ा है वे तुमसे, और आज ड्राइवर छठी पर है इसलिए बारिश के साथ ही जाओगी तुम। इसे डपट कर आखिर में वे इसे ड्राइवर के ना आने की वजह बताने लगे। हीर अपना सा मुंह लेकर रह गई। मैं बाहर पांच मिनट इंतजार करूंगा बस, जाना हुआ तो आ जाना।
तीखी नजरों से इसे देखते हुए गाड़ी की चाबी उठाकर बाहर निकल गया। हीर जल्दी से कमरे में दौड़ी। अपना बैग उनदई पर डालकर उसने आईने के सामने रुकते एक तफसीली नजर खुद पर डाली। काली शलवार कमीज के साथ काले ही जोगर्स। लंबे सिया बालों को इसने आज प्रांदे की बजाय बिलदार चोटी में गोंद लिया था। माथे पर गिरते बेबी किट बालों को ठीक करते इसके चश्मा साफ करके दोबारा लगाया और सिया दोपट्टा गिले में डालकर वे उजलत में बाहर निकल गई। गाड़ी में इसके साथ सफर करते इसे रह रहकर बारिश पर ताव आ रहा था। यूनिवर्सिटी पहुंचकर वे फौरन से पहले गाड़ी से उतरी। ओट पिटंग फैशन के इस दौर में वे सब लड़कियों से मुनफरिद लगती थी। ब्लैक ड्रेस शर्ट और ब्लैक ही पेंट में शर्ट के बाजू कोहनियों तक मोड़े वे मोबाइल पर वक्त देखते बेनियाजी से चलते बारिश के हमरा चलती वे कई लड़कियों की निगाहों का मरकज बन गई। बाज आंखों में रश्क जबकि बाज आंखों में हसद था। अहम अहम लगता है मैचिंग की है लोगों ने आज अपने पीछे किसी तालिब इल्म की आवाज़ उभरने पर वे सुरत से पीछे मुड़ा, लेकिन इतने हुजूम में इस आवाज़ को पहचानना नामुमकिन था। हीर की तेवरी चढ़ी। वे फौरन कमीज के बाजू मोड़ती दाएं बाएं देखने लगी। अभे कौन है जो सुबह सुबह हीर से अपना मुंह तोवाना चाहता है? अभे कद्दू की औलाद दम है तो सामने आना। इससे पहले वे मजीद गोहर अफशानी करती बारिश इसे बाजू से पकड़कर हुजूम से पड़े ले आया। मिसला क्या है तुम्हारे साथ? हाँ, जहां देखो गुंडागर्दी शुरू कर देती हो। इतनी चीप लैंग्वेज सीखी कहां से है तुमने? कोई शर्म है तुम में कि नहीं? इसका बस नहीं चल रहा था कि इसे नजरों से ही चबा जाता। आखिर उसकी एक रिपोर्टेशन है यहां जिसका बेड़ा गर्क करने पर वे तली हुई थी। हीर ने दुख से इसे देखा तो बारिश के तासुरात नर्म पड़े। वे उंगलियां चटखा कर उसके करीब होती इसे नीचे झुकने का इशारा कर गई। वे गहरा सांस खारिज करता झुका। नहीं इसके कान में चीखती वे इसे मुंह चढ़ाकर भाग गई। बारिश कान पर हाथ रखे भौंचक्का खड़ा रह गया। क्या ड्रामा है ये लड़की, इसे तो मैं। वे शदीद गुस्सा जब्त करता अपने ऑफिस की तरफ चला गया। इसके जाने के बाद ग्राउंड फ्लोर की दीवार के पीछे छुपे खड़े हीर के क्लास मेट्स बाहर निकले। हीर उनके हाथ पर हाथ मारकर हंस पड़ी। हीर यार तुम्हें डर नहीं लगता प्रोफेसर से? पूरी यवनी उनके गुस्से से डरती है। इसकी एक क्लासमेट ने कहा तो वे एक अंदाज से मुस्कुराई। वे हीर ही किया जो किसी से डर जाए। मिस हीर। प्रोफेसर शम्स अल्दीन की धाड़ पर उसने दोहल कर पीछे देखा जो हाथ में एक पोस्टर पकड़े खड़े थे जिसमें इनकी तस्वीर को बड़े मिजाहिया अंदाज में बनाकर नीचे उनका नाम लिखा हुआ था और पूरी यवनी जानती थी कि ऐसी हरकत हीर दी ग्रेट के अलावा कोई नहीं कर सकता।
शर्म आनी चाहिए आपको। ऑफिस आए मेरे साथ। आज तो आपके घर कॉल करके आपकी हरकतों का जरूर बताऊंगा। गैज़ व गज़ब से इसे देखते हुए धाड़े तो हीर ने रोनी सूरत बनाई। मरियल कदमों से उनके पीछे चलती वो अर्द गिर्द मौजूद तालिब इल्मों को देखती ना नजर आने वाले आंसू पूंछने लगी। हाय ओ रिबा कत्थे फिस गई हीर। मैं आई कम उन सर। हीर जो ऑफिस में मुंह बिसोर कर खड़ी थी ने आवाज पर आने वाले को देखा तो उसकी आंखें खिली की खिली रह गईं। आइए आइए, आपका ही इंतजार था, आप हीर के भाई हैं। प्रोफेसर शम्स अल्दीन हीर को एक नज़र देखकर बोले, जी जी मैं हीर का भाई हूं। आने वाले ने नामहसूस अंदाज में दाढ़ी पर हाथ रखा और मुतमईन होकर कुर्सी पर बैठ गया। माजरत चाहता हूं आपको जहमत देनी पड़ी, लेकिन आपकी बहन की हरकतें ही कुछ ऐसी है, सारी यूनिवर्सिटी को परेशान करके रखा है। ये देखें आज क्या हरकत की है इस नालायक ने। उन्होंने वो पोस्टर नौवारिद के सामने मेज पर रखा तो उसने हंसी छुपाने को मुंह पर हाथ रख लिया। अहम बहुत गलत हरकत की है हीर ने, उस्ताद की इज्जत करनी चाहिए। मैं घर जाकर अपने वालिदैन को भी मतला करता हूं, अब बेफिक्र रहें, आइंदा ऐसी हरकत नहीं करेगी। इसकी बात सुनकर प्रोफेसर शम्स अल्दीन खुश हो, हो गए। बहुत अच्छा लगा अब से मिलकर, अब तो खासे समझदार हैं। उनसे मुसाफहा करके वो हीर को इशारा करके बाहर निकल गया। हीर भी बेग उठाकर उसके पीछे भागी। ग्राउंड में आकर उसने दम लिया जहां वे नौजवान अपनी नकली दाढ़ी मूछें उतार रहा था। हाय हाय हाय, दोनों की कब से रुकी हंसी सारे बंद तोड़कर जो छूटी तो पास मौजूद तालिब इल्मों को दहला गई। मूसा आना आरर, बिल्कुल सही वक्त पर आए हो तुम। थैंक यू बडी, लेकिन तुम्हें पता कैसे चला? वे धप से घास पर उसके बराबर बैठती बेग से लीज का पॉट निकाल कर लीज खाने लगी। भूखी सुला भी मार लो। वे इसके हाथ से पैकेट झपट कर एक साथ सारी लीज मुंह में डाल गया। हाँ नदियदे सारी लीज खा गए। हीर ने उठकर उसके भरे हुए मुंह पर एक चमाट रसीद की। ओया की दोस्त से पता चला था कि हीर बीबी बुरी तरह फिस गई है। फिर क्या था, मैंने दिमाग लड़ाया और प्रोफेसर को काम के बहाने बुलाकर उनके ऑफिस से मोबाइल पकड़ा और घर वालों के नंबर डिलीट करके अपना नंबर सेव कर लिया। अब लंबे अरसे के लिए मुतमईन रहो तुम। वे दोनों हाथ सर के पीछे टुकता मुस्करा कर गोया हुआ तो हीर ने खुशी से एक जेम पर गर्दन पर मारा। वाह यार, जिंदगी में पहली बार कोई अच्छा काम किया है तुमने। मूसा ने सुलग कर इसे देखा। ये थप्पड़ किस खुशी में मारा है तुमने? चल यार चिल्लू उठो, अब क्या सारा दिन यहीं पड़े रहने का इरादा है? तुम्हारे केड़ोस भाई का लेक्चर है, अगर ना अटेंड किया तो उन्होंने कच्चा ही चबा जाना है आज। बेग कंधे पर डालकर वो दोनों दौड़ते हुए ग्राउंड से निकल गए।
इतवार के दिन सुबह का वक्त था। रंजा मुंह पर मास्क लगाए कमरे से निकली। हाथ में पानी की बोतल थामे इसने किचन का रुख किया। अभी वे किचन के दरवाजे पर पहुंची ही थी कि बारिश लान की तरफ जाता नजर आया। वे जल्दी से पानी की बोतल किचन में रखती मुंह से मास्क उतार कर उसके पीछे गई। बारिश जो ढीली सी टी शर्ट ट्राउजर में मलबूस वर्जिश में मसरूफ था, इसे अपनी तरफ आता देखकर सुलग गया। इसे एक नज़र देखकर वो इसे कमाल बेनियाजी से नज़रअंदाज कर गया। इसकी एक नज़र पर भी इसका दिल बिल्लियों उछलने लगा। हाय, इसके बाजू की उभरी हुई नसों पर नज़र टका कर वे गोया हुई। कैसे हो? बारिश ने इसकी बात का जवाब देना जरूरी ना समझा। मुझे इतना इग्नोर क्यों करते हो? मैं भी कजिन हूं तुम्हारी, इस हीर को तो साथ लिए फिरते हो। वे गुस्से से बोली तो बारिश रुक कर उसके मतलब को समझने की कोशिश करने लगा। इसकी बात का मतलब समझ आते ही वे तैश से उठा। अपनी बकवास बंद करो तुम, जो तुम्हारे इरादे हैं खूब समझता हूं मैं, और हीर को कुछ कहने से पहले अपने आप पर गौर कर लो पहले, वे तुम जैसी नहीं है। इसे कोहनी से पकड़कर झटकुत्ते हुए इसके मुंह पर धाड़ा। अरे अरे, क्या हो रहा है यह? ओया ने हीर के साथ एंट्री मारी तो वे पीछे हिट कर खड़ा हो गया। तुम ना दूर रहा करो मेरे भाई से, तुम्हें पहले भी कहा था मैंने। ओया गुस्से से बोली। रंजा अपनी इतनी बेइज्जती पर पीर पटक कर वहां से चली गई। भाई एक जेम पर लगाना था इस छिपकली को, निहायत जहर लगती है मुझे ये। ओया को बारिश से हमोली देखकर हीर दूर हिट कर लान में लगे फूलों को देखने लगी। हिमम लगता तो है आइंदा बाज रहेगी। बारिश एक नज़र अर्द गिर्द से लापरवाह हीर पर डालकर बोला तो ओया ने इसकी वे नज़र नोट की। तो अच्छी कौन लगती है फिर तुम्हें? वे यूं ही बात करने की गरज से बोला। वे इसके साथ वाक करती इसे देखने लगी। अचानक शरारत से इसकी आंखें चमकीं। हीर अच्छी लगती है मुझे, फिर क्या ख्याल है? बारिश ने इसे आंखें दिखाईं। बहुत शरारती हो गई हो, चुल्लू अंदर और इसे भी साथ ले जाओ। दाखिली दरवाजे से अपने एक दोस्त को दाखिल होते देखकर वे इसकी तरफ बढ़ गया। ओया नफी में सर हिलाती हीर की चुकिया खींचती अंदर भागी। रुक वीना की बच्ची, अभी बताती हूं तुझे मैं। वे भी आंधी तूफान बनी इसके पीछे ही लान से निकल गई। आलम विला के बड़े से सहन में जमीन पर बिछी दरियों पर उनगिनत कपड़ों का ढेर लगा था। खुशगवार मौसम अपनी जून बदलता गर्मी को खुश आमदीद कहने लगा था। मौसम के तेवर बदलने लगे तो घर की ख्वातीन को गर्मियों के लिए नए जूड़े खरीदने का ख्याल आया, लेकिन मसरूफियत से फरागत पाकर बाजार के चक्कर लगाना आसान कहाँ था, तो सबूतगें आलम ने उनकी मुश्किल आसान करते हुए एक बुटीक से राब्ता करके घर में ही कपड़ों का ढेर मंगवा लिया था। अब भी सहन लिंडा बाजार का मंजर पेश कर रहा था। हीर ओया रिजा दरख्शा मसूमा बी बल्कीस कपड़ों के ढेर के गिर्द झमघटा लगाए हुए थीं।
बल्कीस ने सुरमई रंग का लान का खूबसूरत जोड़ा उठाया और अपने साथ लगाकर दरख्शां की तरफ देखने लगे। भाभी कैसा लग रहा है ये रंग मुझ पर? दरख्शां हाथ में पकड़े शिफोन के दोपट्टे को एक तरफ रखती उनकी तरफ मुतवज्जे हुई। अच्छा लग रहा है, इसके साथ दोपट्टा दूसरे शेड का रखो, उन्होंने मुस्कुरा कर कहा तो बल्कीस मुतमईन होती दोपट्टा मैच करने लगे। आहा जबरदस्त मूसा, बस ये दोपट्टा मेरी तरफ से रख लो। हीर ने मूसा को इनमें घुसकर बैठते देखा तो तंज किए बगैर ना रह सकी। शट्स अप्स मूसा असर लिए बगैर गोया हुआ। माशा काल्ले माशा काल्ले, यहां तो पूरा लिंडा बाजार लगा हुआ है। शाहाना लकड़ी का चमचा हाथ में पकड़े किचन से नमूदार हुई। नी रंजू तीनों होर कोई कम नहीं, हर वक्त बोथे ती पता नहीं कैरे कैरे मास्क लाके फिर दी रीनी है। शाहाना ने रिजा को अपना फीस मास्क ठीक करते देखकर लतेरा। बिल्कुल सही कहा चाची, तस हमेशा सही कीन दे ओ। मूसा बुतियसी की नुमाइश करता बोला तो शाहाना आंखें छूटी किए इसकी तरफ मोड़े। वे तो बीबियों में क्या कर रहा है, चल पज यहां से। ओया और हीर की हंसी निकल गई। शाहाना तुम भी कोई जोड़ा देख लो। दरख्शां के कहने पर वे सरसरी नजर से कपड़ों का जायजा लेने लगे। इतने में बारिश आया और सहन से गुजर कर मर्दान खाने की तरफ जाने लगा। कुछ सोच कर वे एक पिल के लिए रुका। चाची चाय भिजवा दी, बहुत तलब हो रही है, मैं मर्दान खाने की तरफ जा रहा हूं। हाय मेरा पत्थर चाची सदके तो जा, मैं अभी भिजवाती हूं। शाहाना के प्यार भरे अंदाज में कहने पर वे मुस्करा कर सर हिलाता सहन से चला गया। हीर पत्थर जा किचन में चाय रखी है, गर्म करके दे आ सबको। सब मर्द वहीं बैठे हैं, इस हिसाब से ले जाना और साथ कुछ खाने के लिए भी ले जाना। हीर ने बेजारी से सर झटका। जावीना पत्थर बहन की मदद करवा। इन दोनों को हुक्म देकर उन्होंने मसूमा बी को देखा जो सुर्ख शोख कमीज के साथ सफेद गोरेरा पसंद करके फारिग हुई थी। शाहाना सर नीचे झुकाकर फिस फिस करने लगे। दरख्शां ने एक नज़र उनको देखकर मसूमा बी को देखा जिनकी तेवरी चढ़ गई थी। क्या मैंने क्या कह दिया अब जो मुझ मासूम को घोर रही है अब? इस्तिग़फ़ार खुद को मासूम कहकर मासूमों की तौहीन तो ना कर। मसूमा भी दोपट्टा कान के पीछे उड़स कर बोले, जाएं बेबे, मैंने अब से बहस नहीं करनी वाली नहीं हूं मैं इस वक्त, वरना अब की शान में कसीदे जरूर पड़ती। जिस काम के लिए आई थी वे तो भूल ही गई मैं। शनु भाभी खाने में कड़ाही गोश्त, मटर पुलाव, आलू के कबाब और मीठे में खीर बना दी है मैंने। हाँ सुबह से काम में लगी हूं। बेड़ा गर्क हो इसका जिसने इतनी हांडियां ईजाद की है। दिन रात खाने बना बना कर मेरी तो जिंदगी ही हांडी हांडी हो गई है। हाँ तो मैं कह रही थी और कुछ तो नहीं बनवाना।
शाहाना अपनी फर्राटे भरती जबान को रोक कर मुद्दई पर आए। नहीं बस काफी। मसूमा बी ने दरख्शां की बात काट दी। नी तो अपनी जबान भी जाकर भून ले, आग पर हर वक्त चलती रहती है, जरा आराम मिले हमें भी हर वक्त चख चख लगाई होती है। अल्लूए मुआफ करे, ऐसी लंबी जबान किसी की ना देखी ना सुनी। शाहाना ने नाक फैलाकर उन्हें देखा। ना बेबे अपनी जबान क्यों मैं आपका कलेजा ना भून दूं, लेकिन एक और बात भी है, आपका उलझा खाकर बदहजमी हो जानी है। अपनी जबान के जौहर दुखाकर उनका जवाब सुने बगैर वे तनफिन करती किचन में चली गईं। पीछे दरख्शां ने अपना सर पकड़ लिया। मसूमा भी बड़बड़ाती हुई अपने कमरे में चली गईं। आराम से बेटा। वे चाय की ट्रे थामे मर्दान खाने में गई तो पीर मुड़ने से जरा सा लड़खड़ाई। जी बाबा इब्राहिम आलम के कहने पर वे संभल कर आगे बढ़ी। इसके पीछे पीछे ओया सिनेक्स की ट्रे थामे अंदर दाखिल हुई। हीर ने एहतियात से सबको चाय पेश की। ओया ने सुनिकिस मेज पर रखे और वे दोनों जाने के लिए पलट गईं। गालिबन सब यहाँ कारोबारी गुफ्तगू कर रहे थे, लुकियन उन्हें देखकर रुक गए थे। असाइनमेंट्स बना ली हैं तुम दोनों ने? बारिश की आवाज पर दोनों के कदमों को ब्रेक लगे। वे कोफ्त से पलटी। नहीं अभी नहीं बनाई। सबकी नजरें खुद पर मजकूर पाकर ओनिया ने हल्की आवाज में कहा। तो कब बनानी है तुम दोनों ने टेस्ट भी नहीं पर किया होगा, याद रखना इस दफा कोई रियायत नहीं मिलेगी। बस लेकर मेरे कमरे में पहुंचो दोनों, मैं कुछ देर में आ रहा हूं। इसके सख्त लहजे पर दोनों रुहासी होती जल्दी से बाहर निकले। हाय और रिबा कत्थे फिस गई हीर। हीर ने दहाई देते अपना पसंदीदा डायलॉग दोहराया तो ओनिया ने इसकी कमर फिर थप्पड़ मारा। इस दफा तुम अकेली नहीं, मैं भी फिस गई हूं। बुरे मुंह बनाती दोनों कमरे से मतलूबा चीजें लेकर बारिश के कमरे की तरफ बढ़ीं। यार कितना साफ सुथरा कमरा है तुम्हारे केड़ोस भाई का, वैसे हजार मुझे जहर लगते हों वो, लेकिन एक बात माननी पड़े गई, बंदे का ज़ौक बहुत इल है। हीर कमरे में फैली मध्यम खुशबू में गहरा सांस भर कर बोली। बेड पर नफासत से बिछी सफेद चादर पर अपनी किताब रखती वे बैठकर कमरे का जायजा लेने लगी। ओया ने जमाई रोक कर बेजार नजरों से असाइनमेंट पेपर निकाले। बारिश को कमरे में दाखिल होता देखकर दोनों अलर्ट होकर बैठ गईं। उन्हें अपने बेड पर बैठा देखकर उसने भनवें सुकेड़ीं। उधर जाकर बैठो वे संजीदगी से दूर पड़े टू सटर सोफे की तरफ इशारा कर गया। वे दोनों तनफिन करती उठीं और सोफे पर जाकर बैठ गईं। बारिश के हद से ज्यादा संजीदा मिजाज को देखकर फिलहाल उन्होंने मुंह बंद रखना मुनासिब समझा। बारिश उन्हें एक नज़र देखकर बेड पर नीम दराज होता मोबाइल पर मसरूफ हो गया। मेरी शक्ल नहीं देखनी, टेस्ट याद करना है। उन्हें मुसलसल अपने आप को तकता पाकर वे अचानक उनकी तरफ मुंह करके बोला तो उन्होंने गुड़बड़ा कर किताब थामी और जोर शोर से रटे लगाने लगे। बारिश ने कोफ्त से उन्हें देखा।
इसका देन हत्ते देखकर हीर ने आंखें घुमाईं। हना केड़ोस कहीं का। बड़बड़ा कर वे पीर हिलाती किताब को अलावा कमरे की हर चीज को हिफ्स करने लगी। ओया को टेस्ट याद करता देखकर उसकी तेवरी चढ़ी। अचानक इसकी आंखें शरारत से चमकें। इसके करीब वेसक कर इसने इसकी कमर में गुदगुदी की तो ओया की हंसी निकल गई। हाय हा। बारिश के गुस्से से घूरने पर वे किताब मुन्ह के आगे करती हल हल कर रटे मारने लगे। यार मुझे नहीं याद हो रहा क्या करूं। हीर ने इसके कान के करीब झुकते हुए सरगोशी की। चुप करके याद करने की कोशिश करो, नहीं तो भाई का पता है ना। वे इसे वारन करते हुए बोली। हीर ने पीछे हट कर साथ लाए बैग से चोरी छुपे एक पॉप निकाला और इसमें नन्ना सा दाना डालकर बारिश का निशाना लिया। इसके फूंक मारने की देर थी कि वे दाना सीधा बारिश के माथे पर जाकर लगा। दफा हो जाओ मेरे कमरे से, वे सुर्ख चेहरे से दाड़े। वे जो कब से इनकी हरकतों को नजरअंदाज कर रहा था, हीर की इस हरकत पर खुद पर जब्त न कर सका। वे दोनों इसे शदीद गुस्से में देखकर सर पर पीर रखकर भागे। हड़बड़ी में वे अपनी चीजें भी यहीं छोड़ गईं। बारिश गुस्से से दरवाजे को देखकर रह गया। कहाँ पागलों में फिस गया हूं मैं। ओहो, दुश्मनों के तो मिजाज ही नहीं मिल रहे। मूसा ने छत पर कदम रखा तो रबिया इसे देखकर रुख ही मोड़ गई। जब से मूसा ने इसे मोटी भैंस कहना शुरू किया था तब से इसने ठान ली थी कि अब सबको पुतली होकर दिखाएगी। अब पहले की निस्बत वे थोड़ी दुबली लगने लगी थी। ओ कद्दू उधर मरहीर ने पतंग हाथ में पकड़कर इसे इशारा किया तो वे तनफिन करता इसकी तरफ बढ़ा। भोंक। हीर ने हाथ जूते पर रखा ही था कि वे हाथ उठाता पीछे हिट कर खड़ा हो गया। अच्छा अच्छा बोल क्या है? मैंने ना पतंग चढ़ाकर वे पतंग काटनी है, वे नीली पतंग। इसने आसमान पर उड़ती नीली बड़ी सी पतंग की तरफ इशारा किया जिसकी डोर उनके पड़ोस में मौजूद अख्तर साहिब के पोते के हाथ में थी। ना कर क्यों पिंगा ले रही हो, इसका दादा आ गया ना पी पी करने तो पहले उनके मुंह से नकली जबड़ा निकलकर हमारे फर्श को गदला कर देगा और फिर वे जबड़ा वापस मुंह में डालकर घर वालों के सामने जो जलील करेगा ना तुम्हारी अगली पिछली नस्लें याद रखेंगी। मूसा ने खूनाक मंजर पेश किया तो हीर ने बगैर असर लिए पतंग इसके हाथ में पकड़ा दी। मुझे इससे एक चीज का बदला लेना है। वे आंखें मटका कर बोली। ये लो, मैं जरा ऊपर जाकर खड़ी होती हूं, जब मैं इशारा करूं तो पतंग ऊपर उछालना। वे मरता किया न करता कि मिसदाक पतंग पकड़कर खड़ा हो गया। हीर के इशारे पर उसने पतंग उछाल दी। आहो, कुछ ही देर में पतंग आसमान से बातें करने लगी। हुआ से उड़ते बालों को एक हाथ से चेहरे से पीछे हिटती वे पतंग की डोर थामती नीली पतंग के करीब लाने लगी। मुकाबिल चौंक कर सीधा हुआ। आंखें सुकेड़ कर इसने पीली पतंग को देखा जो इसकी पतंग के रास्ते में आ रही थी।
इससे पहले कि पीली पतंग इसकी पतंग को काटती, इसने कमाल होशियारी से पीली पतंग की डोर काट दी। हीर ने सदमे से अपनी पतंग को गिरते देखा। इसने बाजू कोहनियों तक चढ़ाकर दोपट्टा कमर पर किस कर बांधा और सामने आते प्रांदे को गुस्से से पीछे फेंकती पड़ोसियों के घर के साथ जड़ी दीवार पर चढ़ गई। हीर वापस आओ, नीचे उतरो, पागल हो गई हो। मूसा की आवाजों को नजरअंदाज करके वे दीवार से कूद गई। धप से नीचे जमीन पर कदम रखकर वे सीधी खड़ी हुई। आवाज पर इस लड़के ने मुड़कर देखा तो हीर को देखकर इसे सांप सूंघ गया। हीर ने इसके हाथ में अपनी पतंग देखी तो खतरनाक तेवरों से इसकी तरफ बढ़ी। वो दुबला पतला सा लड़का इसे अपनी तरफ बढ़ते देखकर भागा क्योंकि हीर की शोहरत दूर दूर तक फैली हुई थी। अभे रुक फटे हुए बैंगन किसी आशिक की नाकाम शायरी। वे चलाती हुई इसके पीछे दौड़ी। पीछे से इसकी शर्ट को हाथ में दबोच कर इसने एक थप्पड़ उसकी गर्दन पर मारा। आई लड़का गर्दन पर हाथ रखकर चलाया। मजीद मार से बचने के लिए वे पूरी कुव्वत लगाकर भाग गया। हीर हैरत से अपने हाथ में शर्ट के टुकड़े को देखती रह गई जो फटकर उसके हाथ में आ गया था। दीवार पर चढ़कर सारा मंजर देखते मूसा का कहकहा उबल पड़ा। जियो शेरनी वे बेहद महजूज हुआ था। हीर ने हंस कर दोनों पतंगें उठाईं और मूसा को पकड़ाती दीवार फलांग कर अपनी छत पर आ गई। ला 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 ला, जिंदगी सवार दूं, एक नई बिहार दो दूं, दुनिया ही बदल दूं, मैं तो प्यारा सा चमत्कार हूं। आसमां को चौहे लूं, तितली बिन उड़ूं आ। ये ओया अपनी ही धन में डोरेमोन कार्टून का गाना लहक लहक कर गाती घर के बावर्ची खाने से मुंसलिक सहन में इधर उधर चक्कर लगा रही थी कि अचानक पीछे मुड़ने पर एक लंबे चौड़े वजूद को खड़ा देखकर उसकी चीख निकल गई। शहरियार जो कब से बैरूनी दरवाजे से दाखिल होकर बारिश को काल पर काल कर रहा था, लेकिन जवाब मौसूल न होने पर कुछ सोचकर अंदर आ गया। सामने ओया को लहक लहक कर गाता देखकर इसे समझ न आई कि इसे कैसे मुखातिब करे। वे ब्लैक पेंट की जेबों में हाथ डालकर वहीं टेक लगाकर खड़ा होता इसका जायजा लेने लगा जो काले लंबे करते के साथ नीली जीन्स पहने हुए थी, दोपट्टा हमेशा की तरह गिले के गिर्द रूल करके लिपटा हुआ था। इसे अपनी तरफ मुतवज्जे पाकर वे गला वे नवर कर सीधा हुआ। ओया अपने सामने एक खूबरू मर्द को देखकर अपनी हरकत याद करते शर्मिंदा सी हो गई, लेकिन फिर इसने खुद को अंदर ही अंदर डिपटा। भला मुझे क्या जरूरत है शर्मिंदा होने की। जी फरमाइए, कौन हैं अब जो चोरों की तरह घर में घिसे जा रहे हैं? वे कमर पर हाथ टुकती लड़ाका औरतों के से अंदाज में बोली। इंटरसिटिंग वे इसके अंदाज को देखकर अबरू उचक्का गया। मिस, बात यह है कि मैं बारिश का दोस्त हूं। कब से बाहर खड़ा इसे कॉल कर रहा था, लेकिन वे अटेंड नहीं कर रहा था, सो मुझे लगा कि घर में चलकर पता करना चाहिए क्योंकि मुझे जरूरी काम है इससे। और चोरों की तरह घुस कर नहीं आया, बाहर आपके गार्ड से पूछ कर आया हूं।
इसकी लंबी चौड़ी वजाहत पर वे आंखें घुमाकर रह गई। अच्छा अच्छा ठीक है, अब ड्राइंग रूम में बैठे मैं भाई को भेजती हूँ। वे जाने के लिए पलटी तो वे इसे पुकार बैठा। मिस, आपका जो भी नाम है ड्राइंग रूम है किधर ये तो बता दें। वे इसे जिच होता देखकर महजूज होता यूं ही दाढ़ी हुए जाने लगा। आए मेरे साथ, वे फाड़ खाने वाले अंदाज में बोलती इसे साथ लिए चलने लगी। वैसे काफी मेहमान नवाज हैं अब। वे इस पर तंज कर गया तो ओया कड़े तेवरों से इसकी जानिब पलटी। मेरे मुन्ह ना लगे अब नहीं तो। वे इसकी बात दरमियान में ही काट गया। मिस में लगा ही कब हूं अब के मुन्ह। इसकी जू मानी बात पर ओया के कानों से धुएं निकलने लगे। इतना बेबाक इंसान इसने जिंदगी में पहले बार देखा था। वे सामने ड्राइंग रूम है, वहां चले जाएं या जहन्नम में आपकी मर्जी है। गुस्से से सुर्ख चेहरा लिए वे तनफिन करती किचन की समत जाने लगी। समझता किया है खुद को बदतमीज इंसान कमीना में भाई को भी नहीं बता सकती। हाथ पर मुक्का मारती वे किचन में दाखिल हुई जहां हीर बेसरे राग लगाती बर्तन धो रही थी। पांडे पांडे हो गया दिल, पांडे पांडे हो गया। वे कवाली के बोल का बेड़ा गर्क करती मुसलसल गर्दान करते बर्तन पटक पटक कर रख रही थी। नी हीर की बच्ची ओया अपने ही गुस्से में चलाती इसके पास रुकती इसकी कमर पर थप्पड़ मार गई। हाय ओ रिबा ए जालिम दुनिया ती कत्थे फिस गई हीर। वे खड़ी खड़ी संग के किनारे सर टका कर मगमूम अंदाज में बोली, ड्रामेबाज औरत बस कर दे। ओया इसकी नाटंकी देखकर सुलग गई। अच्छा बोल क्या हुआ है तेरा मुंह लाल टोमेटो क्यों हो रहा है? वे अपनी जून में वापस आती धुले बर्तन तरतीब से रैक में रखती इस्तफसार करने लगी। यार मैं ना बाहर चक्कर लगा रही थी तो वे बंदर बदतमीज शोदी। वे दीदे नचा कर इसे शुरू से आखिर तक सब बताने लगी। हीर की आंखें उबल पड़ीं। तौबा तौबा, ऐसा कहा किया इसने? हाँ ना ओया भनवे सोड़कर बोली। वैसे क्या बहुत प्यारा है वे? हीर ने आंखें पिटपट्टा कर पूछा। हाँ है तो बहुत प्यारा। अहम अहम। इसका खूबरू चेहरा आंखों के सामने आने पर वे बेसाख्ता कह उठी, लेकिन हीर के गला खनकारने पर उसकी जबान को ब्रेक लगा। किसी का नाम ही पूछ लेती वे शरारत से गोया हुई। हीर मुझसे जेम पर खाएगी तो क्या फजूल बातें कर रही है? वे सटपटा कर बोली, क्या यही प्यार है, क्या यही प्यार है? हाँ यही प्यार है। हीर के शरारत से गुनगुनाने पर वो पीर पटक कर किचन से ही निकल गई। खिरामा खिरामा चलती वे यूनिवर्सिटी के गेट से अंदर दाखिल हुई। आज वे कुछ बुझी बुझी थी। ओया और मूसा कल रात ननियाल गए तो वहीं रह गए, जिसकी वजह से आज इसे अकेली आना पड़ा था।
शाहाना और दरख्शा ने लाख कहा कि बारिश के साथ चली जाओ, लेकिन वे भी अपने नाम की पक्की ड्राइवर के साथ आई थी। यूनिवर्सिटी की एंट्रेंस में मामूल से ज्यादा रश देखकर वो चौंकी। बैग को कांधे पर ठीक तरह टुकती वे हुजूम के करीब जाकर खड़ी हो गई। इसने एक दो को पीछे हटाते अलिफाड़ियां ऊंची करके देखा तो चंद लड़के लड़कियों का ग्रुप चादर में लिपटी एक ड्री सहमी लड़की को घेरे हुए था। ये क्या हो रहा है यहां? इसने साथ खड़ी लड़की को टहका दिया। ये न्यू स्टूडेंट्स हैं, हमारे सीनियर्स रैगिंग कर रहे हैं, जहां कोई मासूम बंदा आबंदी नजर आई इसको घेर कर उल्टे काम करने के लिए परेशान कर रहे हैं। इसकी बात सुनकर हीर को भनवें तन गईं। उनकी तो मैं। वे बाजू चढ़ाकर आगे बढ़ी तो इस लड़की ने हीर का बाजू पकड़ लिया। हीर वे बिगड़े हुए अमीर ज़ादे लग रहे हैं, ऐसे लोगों से मत उलझो, तुम्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं। हीर ने तलखी से हंस कर इसे देखा। अरे छेडव जी, अगर हीर ऐसे मौके पर किसी मासूम की मदद न करे तो लानत है हीर के इंसान होने पर। अपना बैग इसे पकड़ा कर वे जल्दी से मजमा चीर कर आगे बढ़ी। परे हटो लानतियों तुमेश बैनों, उन्हें सलवातें सुनाती वे उनके ग्रुप के पास पहुंच गई। लंबे चौड़े कद के एक सांवले से लड़के को इसने कंधे से पकड़कर पीछे किया तो वे चौंक कर इसे देखने लगा। इसके बाकी साथी भी तंजिया हंसी हंसते इसके करीब आ गए। ड्री सहमी खड़ी लड़की ने उम्मीद से हीर को देखा। कौन हो तुम? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई के ग्रुप को डिस्टर्ब करने की? सफेद पिंक शर्ट पर काली जैकेट पहने एक मॉडर्न सी लड़की हिकारत भरे लहजे में हीर से मुखातिब हुई। सब दम साधे उन्हें देखने लगे, जाने अब किया हो। हैं जी के ग्रुप मतलब कुत्ता ग्रुप। वैसे आपकी खसलत के लिहाज से बिल्कुल परफेक्ट नाम है। वे आंखें पिटपट्टा कर बोली तो मजमा में दबी दबी हंसी गूंजी। वे सांवला सा लड़का हीर के हुलिये पर एक इस्तेहज़ाए नजर डालकर इससे मुखातिब हुआ। हमने पूछा कौन हो तुम? आखिर पता तो चले किसकी इतनी हिम्मत हुई कि हैरी को टोके। डब्बे में डब्बा डब्बे में खीर, तुम लोगों की बैंड बजाने आ गई है हीर। बुतियसी की नुमाइश करते हुए जल्दी से चंद कदम बढ़ी। उन्हें समझने का मौका दिए बगैर इसने चादर में लिपटी लड़की का बाजू पकड़कर अपने पीछे खड़ा कर लिया। इसकी इतनी हिम्मत पर वही मॉडर्न सी लड़की हीर को मारने के लिए आगे बढ़ी। यू थर्ड क्लास बच। अभी इसका हाथ उठा ही था कि हीर ने इसका हाथ पकड़कर मोड़ते एक जन्नाटेदार थप्पड़ उसके मुंह पर दे मारा। वे मुंह पर हाथ रखे साकित रह गई। इसे यकीन नहीं आ रहा था जो उसके साथ सरजद हो चुका था। मजमा में गहरा सुकूत छा गया। हीर बेखौफी से उनकी आंखों में देखने लगी। अगर दो बार तुम में से किसी ने किसी मासूम को तंग करने की कोशिश की तो एक एक का वे हश्र करूंगी के तुम्हारी अगली पिछली नस्लें याद रखेंगी। एक एक लफ्ज चबाकर अदा करती हुए इस लड़की का हाथ पकड़कर मुड़ी तो हैरी ने तैश से आगे बढ़ते इसे कंधे से पकड़कर झटका दिया, जिससे इसका दुपट्टा नीचे जमीन पर गिर गया। गुस्से से हीर के जबड़े भींच गए। दुपट्टा उठाकर गिले में डालते इसने कदरे फासले पर मौजूद लकड़ी का छोटा सा फटा उठाया और पूरी कुव्वत से इसके मुंह पर दे मारा। वे अपने मुंह पर हाथ रखे एक कदम पीछे हटता बेयकीनी से इसे देखने लगा। इसकी इतनी हिम्मत पर वे दंग रह गया। इसका होंठ फट गया था और गाल बुरी तरह सूज गया था। तमाशाइयों में से एक लड़की प्रोफेसर्स डिपार्टमेंट की तरफ भागी। हैरी के साथी गुस्से से हीर की तरफ बढ़ने लगे तो इसने हाथ बढ़ाकर उन्हें रोक दिया। वे सुर्ख आंखों से इसे देखता इसकी जानिब बढ़ा और एक जन्नाटेदार थप्पड़ उसके मुंह पर मारा। थप्पड़ इतना जोरदार था कि वे तवाजुन खोती जमीन पर जा गिरी। वे इसको बालों से पकड़कर उठाता अपने सामने खड़ा करता इसके मुंह पर दाड़े। पता भी है मैं कौन हूं, मुझ पर हाथ उठाने की हिम्मत की तुमने, तुम जैसी लड़कियों को मैं चंद मिनट में गायब करवा दूं। इसकी गिरफ्त में फड़फड़ाती हीर ने इसकी बकवास पर इसके चेहरे पर थूका। गैज़ व गज़ब से पागल होते इसने एक बार फिर इसे मारने के लिए हाथ उठाया तो किसी ने इसका हाथ पकड़कर इसे जोरदार झटका दिया। वे जैसे ही मुड़ा वारिद ने एक जबरदस्त गयोनिसा उसके मुंह पर दे मारा। वे मुंह पर हाथ रखकर दोहरा हो गया। नफी में सर हिलाते हुए सीधा हुआ और जैकेट उतार कर दबके खड़े अपने ग्रुप की तरफ फेंकी। गर्दन को दाएं बाएं हरकत देते हुए मुकाबिल की तरफ बढ़ा। दोनों आपस में गुत्थम गुथा हो गए। तमाम तालिब इल्म अपने आइडियल प्रोफेसर को पहली बार इतने तैश में देख रहे थे। हीर ने मुंह पर हाथ रखते बारिश को देखा जो बुरी तरह इसे पेट रहा था। इस सब में वे खुद को भी चोट लगा चुका था। मेरे घर की औरत पर हाथ उठाएगा, तेरे हाथ काट दूंगा मैं। दीगर प्रोफेसर्स ने जल्दी से आकर उन्हें अलग किया। वे अपने होंठ से बहते खून को हाथ की पुश्त से साफ करते खड़ा हो गया। एक प्रोफेसर बारिश से मुखातिब हुआ। प्रोफेसर बारिश, आपको ही कुछ ख्याल बी सालेट। इसके सर्द लहजे में कहने पर प्रोफेसर की जबान को बरौ लगा। वे खौफ ज़दा हीर का बाजू थाम कर इसे अपने ऑफिस में ले आया। यहां बैठो। इसने हीर को गुमसम खड़ा देखकर अपनी रूलिंग चेयर की तरफ इशारा किया तो वे चुपचाप वहां बैठ गई। नजरें झुकाकर वे अपने हाथों को देखने लगी जो बुरी तरह चनेल गए थे। बारिश इसके सामने घुटनों के बिल बैठा और टेबल से फर्स्ट एड बाकिस पकड़कर इससे मरहम निकाली। हीर का हाथ थाम कर वे नरमी से खराशों पर मरहम लगाने लगा।
हीर गुमसम सी इसके झुके सर को देखे गई। जिंदगी में पहली दफा इसके नर्म अंदाज ने इसे गुमसम कर दिया था, वरना इससे पहले तक वे इसकी शरारतों की वजह से हमेशा इसे गुस्से से ही देखा करता था। इसके हाथों पर मरहम लगाकर उसने सर उठाकर उसके चेहरे को देखा। थप्पड़ पड़ने से हीर का गाल बुरी तरह सूज गया था। तफक्कुर से इसके चेहरे को देखकर उसने एलोवेरा जेल पकड़ी और नरमी से इसके गाल पर लगा गया। हीर नजरें झुकाकर तेजी से पलकें झपकने लगी। बारिश इसे गुमसम देखकर गहरी सांस लेकर उठा। हीर उधर देखो, क्या ज्यादा दर्द हो रहा है? इसके कहने की देर थी कि वे जब्त खोती उठी और उससे लिपट कर बिलक बिलक कर रोने लगी। बारिश साकित खड़ा रह गया। I am sorry professor, मेरी वजह से आपको चोटें लगें। मैं बहुत डर गई थी, अगर मेरी वजह से आपको कुछ हो जाता तो। बिलक बिलक कर कहती वे अपने हवास में ना थी। चंद लम्हों बाद इसे अपनी हमाकत का एहसास हुआ तो वे आहिस्ता से इससे अलग होकर खड़ी हो गई। I am sorry. वे चेहरे पर गिरते आंसू हाथ से साफ करने लगी। मैं ठीक हूं हीर, लेकिन तुम्हें उनसे उलझने की क्या जरूरत थी? अगर खुदा नखास्ता मुझे पहुंचने में देर हो जाती तो कुछ भी हो सकता था। वे इसे सरजनिश करने लगा। प्रोफेसर, मैं पागल थोड़ी हूं जो फजूल में उन बदतमजूहे से उलझूं। वे एक मासूम लड़की को तंग कर रहे थे, मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ, इसलिए इसकी मदद करने गई थी बस। वे शू शू करते बोली तो बारिश ने समझ कर सर हिलाया। इतने में एक मुलाजिम दरवाजे खटखटा कर ऑफिस में दाखिल हुआ और टेबल पर जूस का गिलास रखते खामोशी से बाहर चला गया। तुम जूस पी लो, तब तक मैं बैंड एज कर लूं। इसे हुक्म देकर वे कदरे एक तरफ रखे सोफे पर बैठ गया और बाकी से बैंड एज निकाल कर माथे पर लगाने लगा। हीर उसकी चेयर पर बैठती आगे धुरे मेज पर सर टका गई। इसे देखते देखते इसकी आंखें बोझल होने लगें और जाने कब वे वहीं बैठी बैठी सो गई। बारिश ने बैंडेज करके इसे देखा तो इसे आंखें बंद किए देखकर पुकार बैठा। हीर। जवाब नदारत पाकर वे नफी में सर हिलाता खामोशी से बाहर नौलता ऑफिस का दरवाजे बंद कर गया। सपाट चेहरे के साथ अब इसका रुख प्रिंसिपल ऑफिस की जानिब था। बारिश की हमराही में इसने आलम विला में कदम रखा। आज जो कुछ इसके साथ सरजद हो चुका था, इसने इसके असाब पर इतना बोझ डाला कि घर आते आते इसका जिस्म बुखार से जलने लगा था। सहन में से सबकी आवाजें गूंज रही थी। इसने कोफ्त से बारिश को देखा जो इसे रिलैक्स होने का इशारा करते अंदर की जानिब बढ़ गया। इसने अभी चंद कदम उठाए ही थे कि इसे जोरदार चक्कर आया और वे लहरा कर नीचे गिरती बेहोश हो गई। सबसे पहले शाहाना की नजर इस पर पड़ी।
हाय मेरी कार अल्लुए खैर करे। वे जल्दी से इस तक पहुंची। उनकी देखा देखी बाकी सब भी फौरन से उनके पीछे आए। हीर पत्थर इक्के खोल पत्थर वे इसका चेहरा थपथपाने लगे। अब्बा जी, इसको तो बहुत तेज बुखार है, इब्राहिम इसको डॉक्टर के पास ले जाएं या ऐसा करें डॉक्टर को घर बुला लें। सबुक्तगीन आलम से कहकर वे शौहर से मुखातिब हुईं। पड़े हटो ने मुन ओकेरी हो सब। पत्थर इसको कमरे में लेके जा और इबाद तो डॉक्टर को बिला ला शाबाश। मसूमा भी गरारा संभालती आईं और बेटों को हुक्म देती शाहाना से मुखातिब हुईं, जो बेसुध पड़ी हीर को उठाने के जतन कर रही थी। शाहाना हौसला कर कुछ नहीं हुआ, हीर को अभी होश आ जाता है। जी बेबे। सास बहू के पहली बार बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में बात करने पर इस परेशानी के मौके पर भी सबको शदीद हैरत हुई। कहाँ वे सीधे मुँह एक दूसरे से बात नहीं करती और कहाँ ये प्यार भरा अंदाज। हकीकत तो यह है कि इंसान चाहे ज़बान का जितना भी कड़वा हो, अपनों को तकलीफ में देखकर इसका दिल मोम हो जाता है, तो क्या समझे जी, इसीलिए तो वे इंसान कहलाता है। कुछ वक्त बाद डॉक्टर कमरे में हीर का मुआयना कर रहा था। शाहाना इब्राहिम आलम, इबाद आलम और सबुक्तगीन आलम एक तरफ खड़े खामोशी से डॉक्टर की कार्रवाई मुलाहजा कर रहे थे। डॉक्टर ने इसका मुकम्मल चेकअप करने के बाद कागज़ पर कुछ दवाइयां लिखीं और कागज़ इब्राहिम आलम की तरफ बढ़ाया, जिसे उन्होंने आगे बढ़ते थाम लिया। ज्यादा परेशानी वाली बात नहीं है, उन्होंने स्ट्रेस लिया है किसी बात का जिससे इनको बुखार हुआ है और नकाहत से ये बेहोश हो गई है। कुछ वक्त में उनको होश आ जाएगा। कुछ खुला कर ये दवाई दे दीजिएगा। कहकर वे अपना बैग उठाकर खड़ा हो गया। शाहाना के अलावा सब कमरे से बाहर चले गए। वे परसोच नजरों से इसके सूझे चेहरे और हाथों पर जाबजा लगी खराशों को देखने लगे। आखिर किस बात की टेंशन ली है इसने और ये चोटें कैसे आएं? इसका माथा चूम कर वे आहिस्ता से बाहर आए। सहन उबूर करके उन्होंने बारिश के कमरे में झांका जो इस सबसे बेखबर बेड पर नीम दराज कानों में एयरपोड्स लगाए लैपटॉप पर काम कर रहा था। शाहाना पर नजर पड़ते ही वे लैपटॉप रखता उठ बैठा। जी चची, कोई काम था आपको? पत्थर बाहर आ जरा बात करनी ही तेरे से। कहकर वे पलट गईं तो वे उलझता हुआ पैरों में जूता डालकर उनके पीछे चल दिया। सब बच्चों को बाहर लान में भेजकर वे संजीदगी से बारिश से मुखातिब हुईं। पत्थर सच सच बता आज यूनिवर्सिटी में क्या हुआ है? इनकी बात पर बारिश चौंक गया। कहीं हीर ने तो नहीं? मैं आपकी बात समझा नहीं चची। बारी बेटा शाहाना जो पूछ रही है बता देना। सबुक्तगीन आलम पोते से मुखातिब हुए। दोस्तों से झगड़ा हो गया था, इसका बात मार पेट तक पहुंच गई थी, लेकिन मैं वक्त पर पहुंच गया था, ज्यादा मिसला नहीं हुआ, अब परेशान ना हो। वे ठीक है। वे संजीदगी से बोला।
खाक ठीक है, वे पत्थर बुखार में तप रही है, मेरी हीर हमेशा हंसती मुस्कुराती रहती है, आज इसे यूं खामोश पड़ा देखकर मेरा तो दिल हौल रहा है। आखिर कड़ियों से लड़ाई की इतनी टेंशन ले ली इसने कि बेहोश हो गई। पत्थर तो कुछ छुपा तो नहीं रहा। हीर के बेहोश होने का सुनकर वे चौंका। कब बेहोश हुई? मेरे साथ ही ठीक ठाक आई थी, बस पत्थर तेरे कमरे में जाते ही वे बाहर गिर गई थी। डॉक्टर देख गया है, थोड़ी देर तक होश आ जाएगा। मैं देखती हूं इसे, और एंदे यूनिवर्सिटी में इसकी खबर लेता रहा कर। अपनी वीना और मूसा तो समझदार हैं, लेकिन हीर पूरी की पूरी झिल्ली है। तफक्कुर से इसे कहती वे उठी तो वे महज सर हिलाकर रह गया। धीरे धीरे इसने आंखें खोली तो अपने अर्द गिर्द सबको पाकर हैरान होती उठने की कोशिश करने लगी। मां सदक़े पत्थर आराम से अब कैसा महसूस कर रही है? शाहाना इसे तकिया के सहारे बिठाते हुए बोले, मैं ठीक हूं। इसने दुखते सर को तकिया से टका कर सबको देखकर मुस्कुराने की कोशिश की। सब बारी बारी इससे आकर मिले। बड़े इसको सेहत याबी की दुआ देते एक एक करके बाहर चले गए। अब कमरे में सिर्फ यंग पलटन रह गई थी। शाहाना हीर के लिए सूप बनाने की गरज से किचन में चली गईं। रिजा मसनूई मुस्कुराहट चेहरे पर सजाकर उसके सामने आई। कैसी हो हीर? ठीक हूं, वे बेतासुर चेहरे के साथ बोली तो रिजा आंखें घुमाती कमरे से चली गई। हुन अभी तक अक्कड़ नहीं गई इसकी। इसके जाने के बाद कमरे में रबिया रह गई। रिजा की निस्बत इसके चेहरे पर हीर के लिए नर्म तासुर था। जल्दी ठीक हो जाओगी और ज्यादा स्ट्रेस न लिया करो। लाख हमारा आपस में झगड़ा हो लेकिन सच कहूं तुम हंसती मुस्कुराती ही अच्छी लगती हो। रबिया के बोलने पर वे हल्का सा हंस दी। बैठ जाओ। हीर ने इसे बेड पर बैठने का इशारा किया तो वे इसके पास ही बैठ गई। ओया नहीं आई। हीर के इस्तफसार पर अभी वे कुछ कहने ही लगी थी, दरवाज़ा खोलकर ओया अंदर आई और हीर से लिपट गई। यार मैं एक रात किया वहां रह गई, तुमने तो अपना हाल ही बिगाड़ लिया है। वे फिक्रमंदी से इसे साथ लगाए बोली तो हीर उसके इतने प्यार पर मुस्करा दी। ठीक हूं यार, सब इतना परेशान क्यों हो रहे हैं? मेरी हर वक्त शरारतें करने वाली हीर ऐसे चुप करके बिस्तर पर पड़ी रहेगी तो सब ने परेशान तो होना है ना। देख कैसे चुवासा मुंह निकल आया है तेरा, अब तेरा मैं खुद देन रखूंगी। शाहाना मूसा के हमरा सूप की ट्रे थामे अंदर दाखिल हुई। लाई चाची मैं पिला देती हूं। ओया ने उठकर उनके हाथ से ट्रे पकड़ी। वीना पत्थर सूप पिलाकर इसे दवाई भी दे देना। मैं जरा बेबे को देख लूं। चूल्हे के पास खड़ी यकीनन मुझे चूल्हे में डालने के मंसूबे बना रही होंगी। उनके जाने के बाद मूसा का ध्यान रबिया पर पड़ा।
इसने होंठ गोल करते इसे देखा जो अब पहले से दुबली हो गई थी। दुश्मनों के मिजाज बदले बदले नजर आते हैं। ये किसकी शामत के आसार नजर आते हैं। ओया भी रबिया को देखने लगी तो वे उनकी नजरों से पजल हो गई। हीर ने तंबीही नजरों से इसे घूरा तो वे एनस्ता हुआ इससे हाल दरियाफ्त करने लगा। रबिया पहले तो जेजे का फिर वे भी उनके साथ बातों में शामिल हो गई। रबिया को उनके साथ वक्त गुजारने पर एहसास हुआ कि वे इतने भी बुरे नहीं थे जितना वे उन्हें समझती थी। जब वे काफी देर बाद उठकर जाने लगी तो हीर ने नरमी से इसे देखते इसकी तरफ हाथ बढ़ाया। फ्रेंड। वे हल्का सा हंसती इसका हाथ थाम गई। Yes friends, we are sorry यार कि हमने तुम्हें इतना तंग किया। ओया माजरत खा अंदाज में बोली। कोई बात नहीं। वे इसको मुस्करा कर देखती मूसा को सिरे से नजरअंदाज करती चली गई। यार ये इतना मुस्करा मुस्करा कर क्यों बात कर रही थी, कहीं बंदे को गिराने का इरादे तो नहीं। वे दिल के मकाम पर हाथ रखता ठेठ आशिकों के अंदाज में बोला तो ओया ने रख कर एक थप्पड़ उसकी पीठ पर मारा। शर्म कर लो कुछ। असको सरजनिश करती वे हीर के साथ बातों में मसरूफ हो गई। मसूमा भी सहन में रखे तख्त पोश पर बैठे पैसे गिन रही थीं। उन्होंने शहादत की उंगली पर थोक लगाई और आराम से पैसे गिनने लगे। मतलूबा रकम अलहदा करके उन्होंने बाकी पैसे दुपट्टे के किनारे से बांध कर गिरा लगा ली। महीना खत्म होने वाला था, उनकी करीमों का डेढ़ खत्म होने वाला था, लिहाजा वे कुछ खरीदारी करने के लिए बाजार जाने वाली थीं। अब देखिए मोहल्ले के किस लड़के की किस्मत फूटने वाली थी, क्योंकि मूसा तो इनके बाजार जाने का सुनकर ही रफू चक्कर हो जाता था। बेबे कहाँ की तैयारी है अब की? शाहाना ने वहां से गुजरते हुए अपनी बड़ी बड़ी तेज आंखों से मसूमा को नोट गिनते देखा तो पूछे बगैर ना रह सके। नी तो कोई मेरी अम्मा लगी है या मेरे बाबा जी ने दुनिया से रुखसत होने से पहले तुझे मेरे सर पर कुन सुइयां लेने के लिए मुसल्लत किया था जो मैं तुझे बतम। ये अपनी बानुदरी जैसी शक्ल लेकर बार बार मेरे सामने ना आया कर। मसूमा भी तख्त पोश का सहारा लेकर खड़ी होते हुए बोले, हाय नंद की सू इस छन्नो बानुदरी को तो आप एक एक गिल जाकर बताती हैं, मैंने पूछ लिया तो कोई तूफान तो नहीं आ गया। और खुद बासे मुन के साथ मुझे बानुदरी कहना आपको जेब नहीं देता। मेरी शक्ल पर तो एक जमाना मरता है। वे एक अदा से दीदे नचा कर बोले तो मसूमा बी ने बुतियसी निकाली जिसके अगले दो दांत गायब थे। हाँ ये तो सही कहा तूने, जो भी तेरी मनहूस बोथी देख ले इसने खौफ से मर ही जाना है। बगैर शाहाना की अगली बात सुने वे खरामा खरामा चलती घर की दहलीज उबूर कर गईं। ये अभी उनकी जवानी है जो रींग रींग कर चल रही है, बुढ़ापे में तो फिर ये जमीन के सीने से लगी नजर आएंगी। हना ओ शकील उधर आ। गिल्ली के नाकर पर खड़ी वे आंखों पर हाथ रखे चुनी आंखों से उधर उधर देखती मोहल्ले के किसी लड़के को तलाश कर रही थी। शकील पर नजर पड़ते ही वे इसे पुकार बैठे।
शकील ने दूर से उन्हें देखकर वापस मुड़ना चाहा, लेकिन तब तक वे इसे देख चुकी थी। आज तो मेरी किस्मत फूटी ही फूटी। हाँ जी अम्मा जी, क्या हाल है? ठीक ही लग रहे हो, मैं जरा काम से जा रहा था, फिर मिलता हूँ, खुदा हाफिज। उजलत भरे अंदाज में कहकर वे जाने लगा तो मसूमा भी ने तनक कर इसे देखा। वे टट मरनिया इथे आ कहथे पजरिया है। उधर आ मेरा पत्थर, मुझे ये बाजार तक तो ले जा, बस आधा घंटा तो लगना है, चल मेरा चंगा पत्थर। शुरू में उलस कर बोलती, आखिर में अपने लहजे को शीरीं करते हुए बोले, अल्लुए किधर फिस गया हूं मैं? अच्छा अम्मा, मैं मोटरसाइकिल लाता हूं। मुन्ह के जाविये बिगाड़ता वे जाकर बाइक ले आया। मसूमा बी ने इसके कंधे को दबोचा तो वे उड़ाए कर रह गया। बड़ी तगो दो के बाद वे इसके पीछे बाइक पर बैठे तो बाइक आगे से ऊपर उठ गई। शकील घबरा कर हुआ में टांगें चलाने लगा। वे शकील्ला शोदिया मैनो मारन दी इरादा ए तेरा। इसकी गर्दन में बाजू का फंदा डालकर सहारा लेती वे इसकी गर्दन पर चपड़ मारने लगे। इससे पहले कि मोटरसाइकिल उलटती किसी राहगुजर ने जल्दी से इनकी मदद करते बाइक को सीधा किया। मसूमा भी जैसे ही बाइक से उतरकर सांस हमवार करने के लिए रुकी, वे बगैर पीछे दिखे ही बाइक उड़ा ले गया। पीछे वे इसे आवाजें ही देती रह गईं, लेकिन वे ऐसा भागा कि पलट करना देखा। गाड़ी का दरवाजा खोलकर वे बाहर निकला। लीजा ने भी इसकी तकलीद की। शेरी, ये जगह कुछ पुरानी पुरानी नहीं। अपनी सुन ग्लासेस को सर पर टुकती वे आलम विला के सामने आकर रुकती जायजा लेती नजरों से देखने लगी। नहीं, बहुत जबरदस्त महल है ये, अंदर से देखोगी यहाँ के मकीनों के ज़ौक की कायल हो जाओगी। तुमने बारी को बता तो दिया था ना, कहीं इसके घर वाले सीन न क्रिएट कर दें। हिमम इन्फॉर्म कर दिया था, आता ही होगा। तकरीबन पांच मिनट के बाद बारिश बड़ा सा दाखिली दरवाजे धकेल कर बाहर निकला। हाय बडी, कैसे हो? शहरियार इससे बगलगीर हुआ। फाइन मुस्कुरा कर कहते हुए लीजा की तरफ पलटा। कैसी हो? अंदर चुल्लू, बाकी हाल चाल अंदर चलकर पूछते हैं। बारिश खुशगवारी से कहता उन्हें साथ लिए अंदर की जानिब बढ़ा। बारी कितना बदल गए हो तुम, तुम्हारी लुस भी पहले से काफी अच्छी हो गई है, लीजा ने इसके साथ चलते कहा। लीजा के रिमार्क्स पर वे महज मुस्करा दिया। घर के बड़ों को को वे पहले ही उनकी आमद का बता चुका था। लीजा शहरियार की कजिन थी जो बाहर के मुख से पढ़कर हाल ही में पाकिस्तान आई थी। यहां वे पाकिस्तान के खूबसूरत मकामात को देखने की चाह में आई थी। यहां आने के बाद रहाइश का मसला बना तो उसने शहरियार से मदद मांगी। शहरियार खुद अकेला फ्लैट में रहता था, ऐसे में इसे अपने साथ रखना कुछ मुनासिब ना था।
इसी सिलसिले में वे बारिश से मशवरा मांगे आया था, क्योंकि जिस तरह के हालात थे लीजा का अकेले घर में रहना इसके लिए काबिल कबूल न था। लीजा इसकी कजिन होने के साथ इसकी और बारिश की दोस्त भी थी। बारिश से इसकी दोस्ती यूं हुई कि एक बिजनेस डीलिंग के सिलसिले में बारिश इबाद आलम के साथ यूके गया था। वहीं शहरियार के हमरा लीजा से इसका तारुफ हुआ और मोबाइल के जरिए भी वे राब्ते में थे। बारिश ने इसकी परेशानी का हल यूं निकाला कि इसे अपने आलिशान महल में रहने की पेशकश की, जिसे शहरियार ने काफ़ी पस उपेश के बाद कबूल कर लिया। बारिश ने कह तो दिया, लेकिन वही जानता था कि इसने घर वालों को किस तरह मनाया था। घर के बच्चे अभी इस बात से लाइल्म थे। जिही वे बारिश के हमरा अंदर दाखिल हुई, सहन में मौजूद तमाम ख्वातीन का मुंह खिल गया। ब्लैक जीन्स शर्ट में मलबूस वे लड़की उन्हें एक आंख ना भाई। लीजा बज़ाहिर मुस्कुराई, लेकिन दिल ही दिल में शदीद कोफ्त का शिकार हुई। दरख्शा को सबसे पहले होश आया। आओ बेटा, वहां क्यों खड़े हो तुम लोग? उनके कहने पर वे आगे बढ़ते उनसे मिले। शहरियार उनके सामने प्यार लेने के लिए झुका तो वे इससे प्यार भरा शको कर गईं। बेटे बड़ी देर बाद शक्ल दिखाई, क्या मां की याद नहीं आती? शहरियार शर्मिंदा हो गया। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। वे इनसे माजरत करता बाकी ख्वातीन को सलाम कर गया। उफ, शुरू हो गया मिडिल क्लास लोगों का ड्रामा। लीजा ने उलस कर सोचा। वे जल्द अज जल्द अपने कमरे में जाना चाहती थी। उनको वहां बिठाकर वे ओया को आवाज देती किचन में गईं। आवाज सुनकर ओया हीर के साथ सहन से गुजरती किचन में जाने लगी के बारिश के साथ चिपक कर बैठी लड़की को देखकर इसे हैरत का झटका लगा और उससे बड़ा झटका हीर को लगा जब उसने सहन के एक तरफ रखे भारी भरकम बैग को देखा। हीर ने मासूमा बी को इशारा किया जो तीखी नजरों से लीजा को सर तापीर घोर रही थी। उनको अपनी तरफ मुतवज्जे न होते देखकर वे ओया का बाजू थामे किचन में गई, जहां दरख्शा चाय का पानी चूल्हे पर रख चुकी थी। उधर आओ दोनों, ये चाय बना दो, मेहमान आए हैं और मूसा को भेजकर कुछ दूसरा सामान भी मंगवा लो। लेकिन मामा, ये लड़की कौन है जो बाहर भाई के साथ चुपकी बैठी है? ओया तनक कर बोली। और वहां एक बैग भी पड़ा है। हीर भी सवालिया हुई। बारिश की दोस्त है, इसका रहाइश का मिसला बन रहा है, इसलिए वे चंद माह यहीं रहेगी। चुल्लू अब ज्यादा बातें ना बनाओ, मूसा को बुला लो। उनके जाने के बाद वे हीर की तरफ पलटी। हीर, ये वही लड़का है? वे मुन्ह के जाविये बिगाड़ कर बोली। हैं कौन सा ये जो बाहर बैठा है इस चुड़ैल के साथ? हीर फौरन से पहले बोली। हाँ वही, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है दोनों पर। और इस लड़की को देखा है कैसे कपड़े पहनकर बैठी है, मुझे तो देखकर ही शर्म आ रही है। यार वीना, अब तो यहीं रहना, इसने वैसे जिस तरह वे प्रोफेसर के साथ चिपक कर बैठी है, मुझे तो उसके इरादे ठीक नहीं लग रहे। बारिश के साथ किसी लड़की को देखकर अंदर ही अंदर वे जलन का शिकार हुई। भाड़ में जाए वे, अभी तो तुम ये चाय वगैरह बाहर लेकर जाओ।
इस शोदे के सामने में तो नहीं जा रही। ओया खामखा अपने बालों में हाथ फेरने लगी। ओहो, तुम्हें शर्म आ रही है क्या? वे इसे छेड़ने लगी। हुन शर्म आती है मेरी जूती को। हीर शरारती मिस्कन से इसे देखती लवाजमात से भरी ट्रे उठाकर बाहर निकल गई। इनको सलाम करके वे उन्हें चाय पेश करने लगी। लीजा ने इसका तफसीली जायजा लेते अस्तहजाए मुस्करा कर सर झटका। अर्द गिर्द देखते इसने हीर से चाय का कप पकड़ते जान बोझ कर हाथ हिलाया, जिससे थोड़ी सी चाय इसके हाथ पर गिर गई। आह, तुम पागल हो दे उन कहाँ है तुम्हारा अजीब लापरवाह मुलाजमा रखी हुई है अपने। इसने इसे जान बोझ कर मुलाजमा कहा था, हालांकि यहां आने से पहले वे इस घर के हर फर्द के बारे में मालूमात लेकर आई थी। सबके चेहरों पर गहरी संजीदगी छा गई। हीर की आंखों में आंसू आ गए। वे जल्दी से उठती वहां से चली गई। वे मेरी कजिन है लीजा, कोई मुलाजमा नहीं है। बारिश शाहाना के संजीदा चेहरे को माजरत खाना नजरों से देखते लीजा से बोला, ओ I am sorry बारी, इसका गेट अप ऐसा था इसलिए मुझे लगा कि वे। शाहाना वहां से उठकर चली गईं। ओके यार, मैं चलता हूं अब। शहरियार खड़ा हुआ तो बारिश भी उठ खड़ा हुआ। बेटा इतनी जल्दी जा रहे हो? दरख्शा के सवाल पर वे मुस्करा दिया। इंशाअल्लाह फिर आऊंगा और लीजा की तरफ से माजरत करता हूं। वे उनके सामने सर झुकाता हल्की आवाज में बोला तो मुस्करा दें। कोई बात नहीं बेटा, इसे पता नहीं था। ओके सबको खुदा हाफिज। बारिश के साथ वे बाहर चला गया, लेकिन जाते जाते किचन से झांकती ओया पर गहरी नजर डालना ना भूला। इसकी गहरी अंदर तक उतरती नजर पर ओया की धड़कनों में इर्तियाश पैदा हुआ। तेरुक इसे नए लक़ब से नवाजती वे लीजा के बारे में मजीद मालूमात लेने के लिए दरख्शा के कमरे की तरफ बढ़ी। हीर अपने कमरे में गुमसम सी बेड पर ओनिधी लेटी थी। आज लीजा ने जो हरकत की थी इसका दिल बहुत दुखा था। इसकी चेहरे पर फैला इस्तेहज़ा इसे बहुत कुछ बावर करा गया था, लेकिन इसे ये समझ नहीं आ रहा था कि इसने इसके साथ क्यों ऐसा किया। ऊपर से बारिश का चुप रहना इसे और भी खिल रहा था। पता नहीं क्यों, लेकिन वे चाहती थी कि बारिश इसकी हिमायत करे। इसके खलंडरे कोम्पल से नर्म और शफाफ दिल में मोहब्बत की सुनहरी किरणें फूटने लगी थीं, जिससे अभी वे खुद भी बेखबर थी। हीर ओया मुश्किल से अपनी चीख रोकती आंधी तूफान बनी इसके कमरे में आई। अल्लुए में इतनी खुश हूं, इतनी खुश हूं कि तुम्हें बता नहीं सकती। अल्लुए मेरी दिल्ली मुराद पूरी होने जा रही है। वे इसे उठाती फर्त मसर्रत से नॉन स्टॉप बोलती जा रही थी। हुआ क्या है, कुछ बताओगी भी? इसके गोल घुमाने पर हीर ने चक्रती सर पर हाथ रखते इससे पूछा।
यार मैं अभी दादी के कमरे के पास से आई हूं। वहां मामा बाबा दोनों चाचू मतलब सब ही इकट्ठे हुए हैं। बच्चों को बहाने से उन्होंने दूसरी तरफ भेजा तो मुझे शक पड़ गया कि जरूर कोई बात है। वे हाथ हिला हिला कर बताने लगी। यार इतनी लंबी लंबी ना फेंक, सीधी तरह बता। एक तो पहले ही मेरा मूड खराब है, ऊपर से तुम बिक बिक किए जा रही हो। वे उकता कर बोली तो ओया की चलती जबान को ब्रेक लगा। क्यों किया हुआ है मूड, क्यों खराब है? छोड़ इस बात को। वे मंजर फिर से याद आते इसकी आंखें गीली होने लगे। ओया तो उसकी आंखों में आंसू देखकर तड़प गई। मुझे बता किसी ने कुछ कहा है, मैं इसका मुंह तोड़ दूंगी। इसका पटाखा मॉड उन हो गया। ओया के मुसलसल असरार पर उसने सारी बात इसे कह सुनाई। ओया का गम और गुस्से से बुरा हाल हो गया। हीर तो ठीक कह रही थी, जरूर ये किसी और मकसद से आई है यहां। लेकिन तो टेंशन ना ले, मौका मिलने पर इससे इस बेइज्जती का बदला जरूर लेंगे। अच्छा छोड़ो इसे, मैं इसके बारे में बात भी नहीं करना चाहती। तुम क्या कह रही थी? हीर बेड के किनारे टिकते हुए बोली तो ओया चमकती आंखों से इसके साथ बैठी। यार मैं दरवाजे से कान लगाकर इनकी बातें सुन रही थी। दादा जान कह रहे थे कि सब बच्चियां जवान हो गई हैं, अब उनके बाय के बारे में सोचो। खैर से इस साल तालीम भी मुकम्मल हो जाएगी उनकी, तो दादी कहती कि रिश्ते तो घर में भी हैं, समझ रही हो? वे शरारती मुस्कुराहट से इसे देखने लगी। कुक किया मतलब? हीर ने धड़कते दिल से पूछा। यार हाय हा, मुझे तो सोच कर भी हंसी आ रही है। वे मूसा और रबिया के रिश्ते की बात कर रहे थे। हाय हा, इसकी देखा देखी हीर भी हंसने लगी। और और तो ना, मेरी भाभी बनने के लिए तैयार हो जा। ओया ने इसके सर पर धमाका किया। वे फटी आंखों से इसे देखने लगी। हा हो, होश में तो हो, क्या कह रही हो? प्रोफेसर तो कभी नहीं मानेंगे, नेवर। वे नफी में गर्दन हिलाने लगी। भाई से अभी बात करेंगे ना पागल, अभी तो बड़ों में है ये बात। तुम अपनी बताओ, तुम तो राजी हो ना? हूं। वे इसे कंधा मारती छेड़ने लगी तो हीर जिंदगी में पहली बार शर्मा गई। ओहो, लोगों को शर्म आ रही है। ओया के छेड़ने पर वे सुर्ख चेहरा हाथों में छुपा गई। अगली सुबह तीनों ने यवनी से छठी कर ली। सबूतगे आलम ने बारिश को भी जल्दी आने का कहा था कि उन्होंने जरूरी बात करनी थी। सब नाश्ते की मेज पर बैठे नाश्ता कर रहे थे कि लीजा ढीली सी टी शर्ट ट्राउजर में जमाई रोकती आई और कुर्सी घसीट कर बैठ गई। Good morning everyone. ओया और हीर ने इसे देखकर आंखें घुमाईं, जबकि रिजा इसे देखकर मुस्कुरा दी।
जवाबा लीजा भी इसे देखकर मुस्कुराई। ये बंदी इसे कुछ बेहतर लगी थी। रबिया ने हीर के कान में सरगोशी की। ये मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी जिस हिसाब से इसने मुंह पर प्लास्टिक सर्जरी करवाई है, मुझे तो माइकल जैक्सन की बहन लग रही है। इसकी गोहर अफशानी पर हीर के हल्क में नवाला फंस गया जबकि ओया की हंसी निकल गई। सब खाना छोड़कर उन्हें देखने लगे तो वे सर झुकाकर शराफत से नाश्ता करने लगे। लीजा ने तीखी नजरों से उन्हें देखा। मूसा जल्दी से नाश्ता खत्म करता उठा और उन तीनों को लान में आने का इशारा करता वहां से चला गया। नाश्ता करने के बाद उन्होंने जल्दी से बर्तन समेटे और लान में चली आए। रिजा ने नागवारी से रबिया को उनके साथ जाते देखा। इसे रबिया का उनके साथ मील जौल जरा पसंद नहीं आया था। लान में सुबह की ठंडी तर ओ ताज़ा हुआ ने उनका इस्तकबाल किया। फूलों से उठती धीमी महक में गहरे सांस लेती वे वाक करने लगे। मूसा अचानक उनके पीछे से नमूदार हुआ। ओया ने कोफ्त से इसे देखा। क्या हर वक्त बंदरों की तरह उधर उधर फुदकते रहते हो? असको बंदर कहने पर रबिया ने मुस्कान दबाई जो मूसा को एक आंख ना भाई। वे अपने इकबाल साहिब हैं ना? वे गोया हुआ तो हीर ने आंखें छूटी करके इसे देखा। कौन इकबाल साहिब? अरे वही अपने शायन मशरिक अल्लामा इकबाल। हीर का हाथ जूते तक जाता जाता रुका। अरे तेरे बाबा लगे हैं क्या वे हूं? बड़ा आया अपने इकबाल साहिब। अपनी सुथरी होने पर वे डेटों की तरह मुस्करा दिया। अच्छा सुन तो वे क्या कहते हैं मेरे बारे में? मत सहल हमें जानो फिरता है फलक बरसों तब खाक के पर्दे से कद्दू निकलते हैं। मूसा जो इंसान कहने लगा था हीर ने इसका शेर उचक लिया। और गधे ये इकबाल का नहीं मीर तकी मीर का शेर है। हाय हा ओया और रबिया हंस हंस कर दोहरी हो गईं। हीर भी हंसती हुई वहां से भागी क्योंकि मूसा खतरनाक तेवरों से इसकी तरफ बढ़ा था। ओया रबिया के साथ पीछे हिट कर खड़ी हो गई क्योंकि अब पूरे घर में तूफान बदतमीजी मचने वाला था। बारिश थका थका सा आलम विला में दाखिल हुआ। यूनिवर्सिटी में हीर वाला मामला बहुत मुश्किल से रफ दफ हुआ था। मुसलसल बहस से और काम के बोझ की वजह से इसका सर शदीद दर्द कर रहा था। कनपटी को दबाकर वे बगैर किसी की तरफ देखे अपने कमरे में चला गया। लीजा जो कब से इसका इंतजार कर रही थी इसे देखकर उसके कमरे में जाने के लिए बेताब हुई, लेकिन शाहाना की कड़ी नजर खुद पर मरुविस पाकर सुलगती हुई बाहर लान में चली गई। बारिश जब फ्रेश होकर खाने वगैरह से फारिग हुआ तो सबूतगें आलम इबाद आलम और दरख्शा के साथ उसके कमरे में दाखिल हुए। उन्हें देखकर वे उठ खड़ा हुआ।
बैठ बैठ पत्थर वे तीनों कमरे में रखे सोफे पर विराजमान हो गए। आप सब यहाँ खैरियत तो है? वे सरापा सवाल बना। हाँ बेटा, सब खैरियत है। अब्बा जी बल्कि घर के बड़ों ने सब बच्चों के लिए कुछ फैसले किए हैं, इसी सिलसिले में तुमसे बात करने आए हैं। इबाद आलम गोया हुए। उन्हें पूरा यकीन था कि उनका बेटा बड़ों के फैसले की लाज रखेगा। वे खामोशी से उन्हें देखने लगा। बेटा माशाअल्लाह सब बच्चे जवान हो गए हैं, तो अब हमारे ख्याल सबको अपने घरों का हो जाना चाहिए। ये काम जितनी जल्दी निपटा लिए जाए इतना बेहतर होता है। मूसा के लिए हमने रबिया का इंतखाब किया है। अपने घर की बच्ची है, समझदार है। बहुत अच्छा लगा सुनकर, मुझे दिली खुशी हुई है। वे मुस्कुरा कर बोला, लेकिन उनकी अगली बात सुनकर उसकी मुस्कुराहट पिल में सिमटी। और हीर के लिए तुम्हारा इंतखाब किया है। क्या? वे हक दिक सा कहता खड़ा हो गया। दरवाजे से कान लगाकर सुनती हीर का दिल जोरों से धड़कने लगा। ओया ने टेंशन से नाखून चबाने शुरू कर दिए। इस इस हीर के साथ मेरी शादी करना चाहते हैं, इतना गया गुजरा समझा है अपने मुझे। वे नागवारी से बोला। बारिश। दरख्शा ने इबाद आलम के तैश से सुर्ख पड़ते चेहरे को देखकर बारिश को डिपटा। फार गाड सीख मामा, मैं हर गज हीर से शादी नहीं करूंगा। मर मर के पास होती है और उसका हुलिया देखा है, अपने जरा भी पहनने ओढ़ने की सेंस नहीं है। इस नालायक के लिए मैं ही नजर आया था आपको। बस। सबुक्तगीन आलम ने अफसोस भरी नजरों से इसे देखा। हीर की बर्दाश्त की हद तमाम हुई। वे बाजू चढ़ाती था कि आवाज से दरवाजे खोलकर अंदर दाखिल हुई। ओ हेलो प्रोफेसर, हीर को समझा किया हुआ है अपने। खुद अपने आप को देखा है कभी, इंतहा के केड़ोस और बदतमीज हैं। अब अब किया इनकार करेंगे, मैं खुद अब से शादी नहीं करूंगी। अब से तो जिसकी शादी होगी इसकी तो किस्मत फूटेगी, बड़े आए मुझ में खामियां निकालने वाले। सबुक्तगीन आलम पर एक गहरी नजर डालकर वे तनफिन करती बाहर निकल गई। इस एक नजर ने सबूतगीन आलम के अंदर सन्नाटे बखेर दिए। कैसी गल्ला करती नजर थी। इसके जाने के बाद वे भी बगैर किसी की तरफ देखे बाहर चले गए। दरख्शा और इबाद आलम को खुद को मलामती नजरों से देखता पाकर वे गुस्से से कमरे से किया घर से ही बाहर निकल गया। मामा। हीर आहिस्ता से दरवाजे देउलत शाहाना के कमरे में दाखिल हुई। वे हीर को सुबह सुबह अपने कमरे में पाकर जरा हैरान हुई। पत्थर तो अभी तैयार नहीं हुई यूनिवर्सिटी के लिए। वे इसके पास आती इस्तफसार करने लगे। वे सर झुकाकर अपने पैरों को देखने लगी। मैं अब यूनिवर्सिटी नहीं जाऊंगी। हैं क्यों नहीं जाएगी तो ये सुबह सुबह क्या हो गया है तुझे? वे इसका चेहरा ऊंचा करके पूछने लगे। मम मैं उनका सामना नहीं करना चाहती, कहते साथ ही वे पेपे का पेपे का कर रो दी।
सबके सामने हजार वे अपने आप को मजबूत जाहिर करती, लेकिन अंदर से वे बेहद दुखी थी। इसे रोते देखकर शाहाना का उलझा मुन्ह को आ गया। इसे साथ लगाए वे बेड की समत बढ़ी। अपने साथ बिठाकर वे इसे सीने से लगाए इसका सर थपकने लगे। बारिश के इनकार पर उन्हें भी दुख पहुंचा था, लेकिन वे क्या कर सकती थीं? रिश्ते जबरदस्ती तो नहीं जोड़े जा सकते। बस कर मेरी जान, उधर देख, ठीक है तो नाजा, लेकिन तेरा तो ऐसे साल नहीं जाय हो जाना। वे आंखें पोनचती सीधी हो बैठी। मैं उग्जामज में चली जाऊंगी, बाकी मैं अपनी तैयारी घर में ही कर लूंगी। हिमम मैं तेरे बाबा से भी बात कर लूं एक बार। वे परसोच अंदाज में बोले। ठीक है। वे खुद को नॉर्मल करती कमरे से निकली। बाहर निकलते ही इसकी नज़र बारिश से मिली जो यवनी के लिए तैयार खड़ा था। इसे नज़र अंदाज करती वे अपने कमरे में चली गई। बारिश ने सरसरी नज़र से इसे देखा जो घर के आम लिबास में इसके सामने से गुजरी थी। हीर तो क्यों नहीं जा रही अवनी? ओया जोर से इसके कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल होती इससे पूछने लगी। ओया मैं इस वक्त कोई बहस नहीं करना चाहती प्लीज। वे रुख मोड़कर खामखा चीजें उलट पुलट करने लगी। नजरें क्यों चरा रही हो मुझसे यार, मत करो ना, तुमने क्यों छोड़ दी है यवनी में तमेरी बगैर कैसे रहूंगी वहां? वे उदास नजरों से इसे देखती सवाल करने लगी। हीर की आंखों में नमी चमकी। ओया प्लीज, मैं नहीं जाना चाहती। वे बेड के किनारे टिकती अटक अटक कर बोली। भरा हुआ गला बाहर आने को बेताब था। ओया इसके सामने जमीन पर घुटनों के बिल बैठी। तुम भाई की वजह से नहीं जा रही ना? हीर की आंखों से आंसू टप टप गिरने लगे। वीना मैं इतनी बुरी तो नहीं हूं जितना उन्होंने मुझे बना दिया। सबके सामने मुझे शर्मिंदा कर दिया है। वे बाहर रिजा और लीजा हंस रही थी मुझ पर। मेरी इज्जत नफस पर गहरा वार किया है उन्होंने। मैं अब कभी भी उनका सामना नहीं करना चाहती। घर में तो मैं अपने कमरे तक महदूद हो सकती हूं, लेकिन यवनी में इनके लेक्चर्स होते हैं। मैं अब उनको अपने सामने भी नहीं देखना चाहती। प्लीज मुझे फोर्स ना करो। इसकी तकलीफ पर ओया का दिल भी दुख से भर गया। भाई ने गलत किया है। ठीक है, मैं तुम्हें फोर्स नहीं करती। ज्यादा सोचो ना, मैं तुम्हारे साथ हूं। इसे गिले लगाती वे गाड़ी का हार्न सुनकर उजलत में बाहर निकल गई। मूसा के हमरा वे तेज तेज कदम उठाती अवनी में दाखिल हुई। वे दोनों रास्ते में कल वाले मामले पर बात करते रहे थे। यार जो भी है भाई को अगर वे नहीं भी पसंद तो भी इसकी इतनी इंसल्ट करने का हक उन्हें नहीं था।
वे बारिश से खफा थी। हिमम सही कह रही हो। वे भी कुछ बुझा बुझा सा था। रोज वे तीनों साथ ही अवनी आते थे, आज इसे सब कुछ अजीब सा लग रहा था। क्लास के बाहर उन्हें बारिश मिल गया। ओया ने इसे देखकर नजरों का जाविया बदल लिया। हीर नहीं आई। आज टेस्ट है और वे छठी करके बैठ गई है। वे माथे पर बिल डाले गोया हुआ। प्रोफेसर बारिश वे अब यवनी नहीं आएगी, आपको अब मजीद इसकी वजह से परेशान नहीं होना पड़ेगा। मूसा संजीदगी से बोला और ओया को साथ लिए क्लास में दाखिल हो गया। बारिश ने लब भींच कर उन्हें देखा। संजीदा चेहरा लिए वे पहले लेक्चर के लिए मतलूबा क्लास में चला गया। सहन में बिछे तख्त पोश पर मसूमा भी दोपट्टा कान के पीछे उड़स कर चावल चुनने में मसरूफ थीं। उनके सामने तीन कुर्सियों पर दरख्शा शाहाना और बल्कीस बैठे मेज पोश पर कड़ाई कर रही थीं। बेबे वे पड़ोस से छन्नो बानुदरी आई थी। बता रही थी कि मोटरसाइकिल ने आपको कबूल करने से इनकार कर दिया था। शाहाना आंखें मटका कर बोलें तो साथ बैठी बल्कीस ने मुस्कुराहट दबाई। मसूमा भी उनका इशारा समझ गईं। लो मेरा वजन ही कितना है भला, यही कोई चालीस पैंतालीस किलो। मोटरसाइकिल तो इस निकम्मे की वजह से उल्टी थी, खोते को चलानी ही नहीं आती। उनके वजन की बाबत सुनकर शाहाना का कहकहा छूट गया। वाह, यहां तो खूब महफिल जमी हुई है। लीजा ब्लैक ट्राउजर शर्ट में मसूमा बी के पास आकर बैठ गई। दरख्शा और शाहाना के चेहरे संजीद हो गए जबकि बल्कीस ने इसे देखकर आंखें घुमाईं। क्या कर रही हैं अब? वे मसूमा बी को चावल चुनते देखकर बोली। लड्डू खेल रही हूं तो भी खेल ले। वे मुस्करा कर बोले तो लीजा की मुस्कुराहट फीकी हुई। बुढ़ी कहीं की हना। अचानक इसकी निगाह बारिश पर पड़ी जो संजीदगी से देखता इसी तरफ आ रहा था। वे जल्दी से मसूमा बी की तरफ मुड़ी। दादी मुझे दे मैं कर देती हूं ये। चेहरे को अजहद मासूम बनाकर वे उनसे मुखातिब हुई। न काड़िए तेरे कोलो नहीं होना तो की जाने कार दे कम काज। इनके टके से जवाब पर वे उदास चेहरा बनाती उठ खड़ी हुई और चंद कदम आगे जाकर सामने से आते बारिश को जरा की जरा देखकर लड़खड़ाई। इससे पहले कि वे जमीन बोस होती बारिश ने इसे जल्दी से बाजू से थाम लिया। आराम से हिमम। फीका सा मुस्करा कर वे रिजा के कमरे में चली गई। दोनों हीर की मुखालिफ थीं इसलिए साथ मिल गई थीं। जब से उन्हें रिश्ते की बाबत मालूम हुआ था दोनों अंगारों पर लूट रही थीं। ये अलग बात है कि रिजा को मालूम न था कि लीजा बारिश के पीछे है, वरना वे कभी इसके साथ न मलती। इसके जाने के बाद बारिश इसकी छोड़ी जगह पर बैठ गया। मामा पानी मिल सकता है? दरख्शा बगैर उसकी तरफ देखे उठकर किचन में चली गईं। तो ये तेरे इनकार की वजह थी? शाहाना की आवाज पर वे लब भींच गया। वे उनका इशारा खूब समझ गया।
यही समझ लें बेतासुर चेहरे के साथ वे वहां से उठकर चला गया। दिन जैसे पर लगाकर उड़ रहे थे। आज इसे यवनी छोड़े एक महीना होने को आया था। इस दौरान इसने खूब दिल लगाकर एग्जाम्स की तैयारी की। वे तकरीबन सारा दिन पढ़ाई में मसरूफ रहती। इस दौरान ओया भी अक्सर उसके साथ पाई जाती। शुरू शुरू में वे बारिश का सामना करने से झिझकती रही, लेकिन फिर इसने अपने अंदर की सोई हुई हीर को जगाया। अब वे अपनी ग्रूमिंग पर भी खास तवज्जो देने लगी थी। इसकी शख्सियत में अलग ही नवेर पैदा हो गया था। अभी भी वे आईने के सामने खड़ी बाल सुलझा रही थी। सिया घने ऊन देवहे से नीचे आते बाल जो पहले चोटी में मुकैद रहती थे, अब कमर से नीचे गिरते सिया चमकदार आबशार का मंजर पेश कर रहे थे। इसके बाल पहले से बेहद सिल्की हो गए थे। माथे पर कटे बाल लंबी लटों की सूरत इख्तियार कर गए थे। चश्मे की जगह आंखों पर ग्रे लेंस लग चुके थे, जबकि इसका लिबास भी बदल चुका था। अब वे ज्यादातर कैपरी शर्ट्स और शर्ट्स के साथ ट्राउजर्स जेब तन करती थी, जो इस पर बेहद भली लगती थी। शाहाना तो उसके सदक़े वारी जाती ना थकती थी। अब भी वे मैरून रंग की कैपरी शॉर्ट शर्ट पहने आईने के सामने खड़ी बाल सुलझा रही थी। बालों को इसने ढीली पोनी में कैद करते पीछे कमर पर खुला छोड़ दिया। गाल से टकराती आवारा सिल्की लटों को कान के पीछे उड़स्ती वे सपाट तासुरात के साथ कमरे से बाहर निकली। मामा क्या कर रही है? वे किचन में झांकती इस्तफसार करने लगी। पत्थर चाय बना रही थी तेरे अबे और ताए वगैरह के लिए। बस बन गई है। लाई में दे आती हूं बाबा को और तायाजान से भी मिल लूंगी। काफी दिन हो गए मुलाकात ही नहीं हुई। वे सादगी से कहती उनके बराबर खड़ी होती कपों में चाय उंडेलने लगी। पत्थर इतनी संजीत ना रहा कर, पहले की तरह हिस्सा कर। पहले तो तोआ इतनी शरारतें करती थी। वे प्यार से इसे देखकर बोले, मामा मैं अब भी वैसी ही हूं, बस अब हर वक्त ये शरारतें करना अच्छा नहीं लगता। वे मुस्करा कर बोली, मेरी धी तो बड़ी समझदार हो गई है। चल चाय दे आ, ठंडी हो जाएगी। वो इसे कहकर किचन का फैलावा समेटने लगे। इसने एहतियात से ट्रे में कप और चंद स्नैक्स रखे और ट्रे उठाकर मर्दान खाने की तरफ चल पड़ी। अस्सलाम अलैकुम। दरवाजे धकेल कर वे खुशगवारी से सलाम करती अंदर दाखिल हुई। माशा कालिले आज हमारी बेटी बड़े दिन बाद नजर आई है। इबाद आलम ने प्यार से इसे देखते कहा तो वे मुस्करा दी। इसे अपनी पुश्त पर किसी की नजरें महसूस हुईं तो वे ट्रे लोड़ की बड़ी सी मेज पर रखती पलटी। इसकी निगाह बारिश से टकराई जो आज तकरीबन एक महीने बाद इसे देख रहा था। इसकी आंखों में हैरानी उभरी थी। वे कितनी बदल गई थी। इसने एक नज़र इसे देखते इस पर से नज़र हटनी चाहिए, लेकिन नज़रें हटने से इनकारी हुईं। हीर इसे नज़र अंदाज करती इब्राहिम आलम की तरफ जाती उनको चाय का कप थमा गई।
इबाद आलम के बाद बारिश को बेतासुर चेहरे से चाय का कप थमती वे इब्राहिम आलम के साथ बैठ गई। पहले तो उसने सोचा कि वहां से चली जाए, लेकिन फिर अपने ख्याल को झटक दिया। मेरी बिला से वे यहां हो या ना मुझे फर्क नहीं पड़ता। मेरे बेटे की पढ़ाई कैसी जा रही है? इब्राहिम आलम उसके गिर्द बाजू हायल करते इसका सर चूम कर बोले, बहुत बहुत अच्छी, मेरी तकरीबन तैयारी मुकम्मल हो गई है। वे उनके गिर्द बाजू हायल करती मुस्करा कर बोली। माशा काल्ले वे मुस्करा दिए। अरे अरे बाप बेटी तो मुझे फरामोश ही कर बैठे हैं। इबाद आलम हाथ में पकड़ा अखबार तह करते हुए बोले। वे हल्का सा हंसती इन दोनों के दरमियान जगह बनाती बैठ गई। यहां से सीधी इसकी निगाह बारिश से टकराई जो चाय का कप होंठों से लगाए इस जानिब ही देख रहा था। इसके देखने पर वे नजरों का ज़ोआह मोड़ गया। तायाजान अब से एक बात की इजाजत लेनी थी। इब्राहिम आलम से वे पहले ही बात कर चुकी थी। बोलो मेरा बेटा। वे खाली कप मेज पर रखते इसकी जानिब पूरी तरह मुतवज्जे हुए। तायाजान यवनी की ट्रैप जा रही है, हम भी जाना चाहते हैं, कितनी देर हो गई हम इकट्ठे आउटिंग पर नहीं गए, प्लीज अब ओया को भी परमिशन दे दें प्लीज। वे उन्हें उम्मीद से देखने लगी। बेटे मैंने ओया को भी समझाया था आजकल का दौर अच्छा नहीं, हम फैमिली टावर पर चले जाएंगे, इन इदारों के साथ जाना कुछ मुनासिब नहीं लगता। वे उदास हो गई। तायाजान सब फ्रेंड्स भी होंगे वहां और हमारा लास्ट ईयर भी है, दोबारा कहाँ ऐसा मौका मिलना है, प्लीज मान जाए ना। वे इनसे लिपत्ती लाड से बोली तो वे बेचारगी से इब्राहिम आलम की तरफ देखने लगे जो मुस्करा कर उनकी तरफ ही देख रहे थे। कोई बात नहीं भाई साहिब, इजाजत दे दें, बारिश भी तो होगा साथ, बच्चियां खुश हो जाएंगी। इब्राहिम आलम की हिमायत पर उन्हें हार मानते ही बनी। चुल्लू ठीक है, खुश रहो। वे इसके सर पर प्यार देकर बोले तो वे खुशी से हंसती उठी। मैं ओया को बताकर आती हूं। जल्दी से वे दरवाजे की समत बढ़ी। बारिश पर एक उचट्टी निगाह डालकर वे बाहर चली गई। बारिश की नजरें इसकी कमर पर लहराते सिया सिल्की बालों से उलझ कर रह गईं। मर्दान खाने से बाहर निकलकर वे अपनी ही धन में ओया के कमरे की जानिब जा रही थी कि अचानक सामने से आती लीजा से टकरा गई। उफ अंधी कहीं की, लीजा ने नफरत से इसे देखकर कहा। हीर ने तीखी मुस्कुराहट से इसे देखा। मैं अंधी हूं तो तुम देखकर चल लेती, इडियट कहीं की। हीर तीखे लहजे में कहती जाने लगी कि लीजा ने इसका बाजू पकड़ लिया। तुम समझती क्या हो खुद को? हाँ, ये बाल बढ़ाकर ड्रेसिंग चेंज करके तुम बारिश के दिल में अपनी जगह बना लोगी।
ये सत्ती सूत्री बनकर उसके सामने इसलिए जाती हो ताकि वे तुम्हें देखता रह जाए। तुम्हारी भूल है, वे सिर्फ मेरा है और मुझे बेहद पसंद करता है। वे हीर के बदले हुलिये को देखकर शदीद जलन का शिकार हुई थी और इसी जलन के जेरे असर दिल की बातें जुबान पर आ गई थीं। हीर बेहद महजूज हुई। वैसे बात है तो ठीक तुम्हारी, वे वाकई मुझे देखता रह गया था, लेकिन वे क्या है ना कि अब मुझे इसकी नज़रों की कोई परवाह नहीं और ना ही इसके दिल में जगह बनाने की ख्वाहिश है। और रही बात तुम्हारी, वे इसके करीब होती सरगोशी करते हुए कहने लगी, तो तुम उसको अपने पास ही रखो क्योंकि तुम दोनों एक दूसरे को ही डिजर्व करते हो। झटके से अपना बाजू उसकी गिरफ्त से आज़ाद कराते इसे सर तापीर तमस्खुर भरी निगाहों से देखते हुए वहां से निकलती चली गई। लीजा सुलगती नजरों से इसे देख रही थी जब अपने पीछे आहट पर पलटी। बारिश आंखें छूटी किए इसे देख रहा था। इसके चेहरे के तासुरात यकीनन खुशगवार नहीं थे। बारी तुमने देखा वे तुम्हारी कजिन किस तरह मुझे टीज तंग करती है। आह, इतनी जोर से मेरा बाजू पकड़ा इसने। वे तेजी से इसके पास आती मजलूम बनते हुए बोली, लीजा तुम मुझे दूध पीता बच्चा ना ही समझो तो बेहतर होगा। और हीर ने तुम्हारा बाजू पकड़ा था आ तुमने। वे तैश भरे लहजे में बोला, मैं तुम्हें भी अच्छी तरह जानता हूं और इसे भी, और बेहतर होगा कि तुम अपनी हद में रहो। वे इसकी तरफ झुकता सर्द लहजे में बोला, तुम मेरी दोस्त हो, कोई ऐसी हरकत न करना कि ये दोस्ती भी खत्म हो जाए, समझ तो गई होगी तुम। इस पर एक उचकती नजर डालकर वे तेज कदम उठाता चला गया। वे सुबकी के एहसास के जेरे असर इसे अपने से दूर जाता देखती रही। हैं सच्ची? ओया तो उसकी बात सुनकर उछल ही पड़ी। हाँ ना, मैंने मिना लिया ताया जान को, अब बस तैयारी करो जाने की। हीर चुटकी बजाकर बोली, हाय थैंक यू यार। ओया इससे लिपट गई। अरे पीछे हटो मोटी। वे अभी कुछ कहती कि ओया ने इसकी बात काट दी। यार अभी ना तीन दिन हैं ट्रिप में, कल अपना नाम और पेमेंट वगैरह करवा आऊंगी, अभी मेरी बात सुन। लीजा और रिजा डाइन से बदला लेने का वक्त आ गया है, अब बहुत ढील दे दी। मेरे पास एक प्लान है, सुन। वे हीर के करीब होती इसके कान में सरगोशी करने लगी जो बमुश्किल बेड के किनारे टिक्की हुई थी। कमरे के खिले दरवाजे के बाहर बारिश फोन कान से लगाए खड़ा था। वे मुकाबिल की बात सुनता कुछ कहने लगा था कि ओया के कमरे से खिलखिलाहट की आवाज सुनकर वे पलटा खिले दरवाजे से अंदर देखने लगा, जहां हीर अपने कान के करीब झुकी ओया की किसी बात पर खिलखिला रही थी। इसके हंसने से सुर्ख पड़ते गालों के अतराफ में सिया रेशमी बालों की लुटें बिखरें इसे बेहद हुसैन बना रही थीं। हंसते हंसते इसकी आंखों में पानी आ गया।
दफतना पागलों की तरह हंसते हंसते वे धड़ाम से बेड से नीचे गिरी। बजाय उठने के वे नीचे कालीन पर बैठी पेट पकड़ते हंसती जा रही थी। ओया हंसती हुई बेड से नीचे झांकती इसे आंखें दिखाते हुए कुछ कह रही थी। इसे खबर ही ना हुई कि कब वे इसे देखते हुए मुस्कुराने लगा था। मोबाइल से हेलो हेलो की आवाज पर वे चौंक कर हाथ में पकड़े फोन को देखने लगा, जिसे वे चंद लम्हों के लिए फरामोश कर बैठा था। मुकाबिल की किसी बात का जवाब देते हुए सर झटक कर वहां से चला गया। वे जो अपने ही किसी ख्याल में गुम लान में खड़ा था, रबिया को लान में आता देखकर उसकी जानिब कदम बढ़ाने लगा। इसने लब का कोना दबाकर इसे देखा जो उसके सामने आते ही छुई मुई बन गई थी। अलिफ, हम अहम सुनने में कुछ आया है, अर्ज करता हूं, मोहब्बत बरसा देना तो सावन आया है, तेरे और मेरे मिलने का मौसम आया है। वे शरारती मिस्कन चेहरे पर सजाकर उसकी आंखों में झांकने लगा जो सुर्खी छलकाती चेहरे के साथ इसके सामने खड़ी उंगलियां चटखा रही थी। वे इतनी शर्मीली तो नहीं थी, लेकिन जब से इसने अपने और मूसा के रिश्ते की बाबत सुना था, वे इसके सामने आने से उतरानी लगी थी। मूसा इसे तंग करने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देता था। रबिया का बदला अंदाज इसे बहुत भाया था। वे बगैर कुछ कहे वहां से जाने लगी तो मूसा ने आगे बढ़ते इसका रास्ता रोक लिया। मूसा पीछे हटो, कोई देख लेगा। वे अर्द गिर्द देखती कहने लगी, ये क्या हो रहा है यहां? ओया की आवाज पर उसने शुक्र का सांस भरा। मूसा सर उए जाता पीछे हटा तो वे तेजी से वहां से निकल गई। ओया ने मूसा के सर पर चपत लगाई, क्यों तंग करते हो इसे? दादी को बताऊं जाके तुम्हारी सारी आशिकी बाहर निकल जाएगी। वे आंखें सुकेड़ कर बोली, अच्छा अच्छा ठीक है, ज्यादा बनने की जरूरत नहीं। वे सीटी पर कोई शोख सी धन बजाता वहां से जाने लगा तो ओया ने इसकी शर्ट खींच कर इसे रोका। हीर गैंग उन एक्शन। वे आंख दबाकर बोली तो मूसा ने आंखें फैलाईं। क्या मतलब, फिर से कोई कारनामा? वे इसकी बात का जवाब दिए बगैर इसे बाजू से पकड़कर खींचती हुई हीर के कमरे की जानिब चली गई। शश। हीर ने तंबीही नजरों से मूसा को देखा जो मेज से ठोकर लगने से गिरते गिरते बचा था। इस वक्त वे तीनों लीजा के कमरे में मौजूद थे जो मुंह खोले गहरी नींद सो रही थी। इसे तो देखो कैसे मुंह फाड़े सो रही है। सोले बेटा, अभी देखना कैसे नींद हराम करते हैं, तेरी तो ने गलत लोगों से पिंगा ले लिया। ओया बाजू कोहनियों तक मोड़कर इससे मुखातिब हुई जो इस सबसे बेखबर नींद के मजे लूट रही थी। हीर ने हाथ में पकड़ा बाकिस जमीन पर रखा।
पंजों के बिल जमीन पर बैठते हुए बाकिस में से पोस्टर ओलर्स की छोटी छोटी शीशियां निकालने लगी। चेहरे पर आते बालों को हाथ से पीछे हटाकर इसने अपने सामने खड़े मूसा और ओया को एक एक शीशी पकड़ा दी। वे बुरश हाथ में पकड़कर लीजा के करीब बेड पर बैठ गए। हीर ने एक ब्लैक ऊलर ट्यूब पकड़ी और उनके पीछे जा खड़ी हुई जो लीजा के चेहरे पर अजीब व गरीब नक्श ओ निगार बना रहे थे। हीर ने हंसी रोकने को मुंह पर हाथ रखा। जरा सा झक कर इसने हाथ में पकड़ी ट्यूब का ढक्कन खोला और लीजा के उदे खिले होंठों पर लिपस्टिक की मानिंद लगा दी। पीछे हिट कर खड़े होते हुए इसका चेहरा देखने लगे। चेहरे पर जाबजा सुर्ख नीले पीले रंगों से खोपड़ियां और डरावने चेहरे बने इसके चेहरे को अजब मुज़हका खेज बना रहे थे और इस पर उसके होंठों के नीचे लंबे नुकीले दांतों ने रही से कसर भी पूरी कर दी थी। अपने कारनामे से मुतमईन होते हुए दबे कदमों कमरे से बाहर निकल गए। यही अमल उन्होंने रिजा के साथ दोहराया और पेंट बाकिस लड्डू के कमरे में साइड टेबल पर सामने करके रखते अपना मिशन कामयाब होने पर हाई फाई करते अपने कमरों में भाग गए। एक घंटे बाद जब आलम विला में चहल पहल शुरू हुई तो वे मंदी आंखों को रगड़ कर बज़ाहिर जमाई रोकते नाश्ते की मेज पर आ बैठे, जहां उनसे पहले सब आकर बैठे खुश गप्पियों में मसरूफ थे। दादी बड़ी चुप चुप नजर आ रही हैं आज। मूसा ने खामोश बैठी मसूमा को छेड़ा। पत्तर तेरी दादी को कल ब्यूटी पार्लर नहीं लेकर गया, इस वजह से ये मुझसे नाराज है। सबूतगे आलम ने मुस्करा कर कहा तो मसूमा भी हुंकारा बैरुत रुख मोड़ गईं। सबके चेहरों पर मुस्कुराहट उभरी। अस्सलाम अलैकुम, सुबह बखैर बारे सलाम करता कुर्सी संभाल कर बैठ गया। इसके पीछे पीछे रबिया सुई सुई सूरत लिए नमुदार हुई। पत्तर रिजा नहीं उठी अभी। शाहाना ने दरख्शा के साथ मिलकर सबको नाश्ता सर्व करते हुए रबिया से पूछा। नहीं ताई जी, वे सो रही है अभी। मूसा हीर और वीना में नजरों का तबादला हुआ। ये सब नाश्ता करना शुरू कर रहे थे कि लीजा के कमरे से चीखने की आवाज आई। हीर ने वीना की तरफ देखकर मुस्कुराहट छपाई और बमुश्किल चेहरे को नॉर्मल करते बाकी सब की तरह इसके कमरे की तरफ देखने लगी। किसने यह हरकत की है? अचानक लीजा कमरे से बाहर निकल कर चलाई। इसका चेहरा देखकर सबकी हंसी निकल गई। बारिश ने मुंह पर मुट्ठी रखते बेसाख्ता उमड़ आने वाली मुस्कुराहट को छुपाने की कोशिश की। इतने में रिजा भी इसकी चीख सुनकर मंदी आंखें बमुश्किल खोलती इसके सामने आ खड़ी हुई। ये अचानक इसके सामने आने से लीजा की चीख निकल गई क्योंकि रिजा के बाल भी उड़े हुए थे। तुम क्यों चीख रही हो, मुझे देखकर भौतनी तो तुम लग रही हो। रिजा ने नासमझी से इसे देखते हुए कहा। अपनी शक्ल देखो जाकर पहले, फिर मुझसे बात करना।
वे तनक कर बोली तो रिजा जल्दी से कमरे में गई। बारिश को अपनी तरफ मुस्करा कर देखते इसके दिल में लड्डू फूट रहे थे, लेकिन हकीकत तो कुछ और थी। बता क्यों नहीं रहे किसने ये गंदी हरकत की है? वे सबको देखती तैश भरे लहजे में बोली जिनके कान पर उसकी चीख व पुकार से जूं तक नारिंगी थी। हाँ भाई बताओ किसने पहले से बनी चुड़ैल को मजीद चुड़ैल बनाया है? मसूमा बी ने अदाए बेनियाजी से कहा। सबके चेहरों पर दबी दबी हंसी उभरी। दादी कल मैंने लड्डू के पास पेंट बाकिस देखा था वैसे। ओया मासूमियत से बोली। बल्कीस ने तीखी नजरों से इसे देखा। सब ही जानते थे कि ये कारनामे कौन कर सकता है। बच्चे की शरारत है। बेटा मैं इसकी तरफ से माजरत करता हूं। इबाद आलम मामला संभालने को बोले तो वे बगैर कुछ कहे अपने कमरे में चली गई। अब आया ना मजा। मूसा ने हीर की तरफ झक कर सरगोशी की जो बारिश के कानों तक भी पहुंच गई। इसने पर सोच नजरों से उन्हें देखा। जब सब नाश्ता करके जा चुके तो वे दरख्शा के पीछे किचन में दाखिल हुआ जो नाश्ते के बर्तन संक में रख रही थी। मामा कब तक नाराज रहने का इरादे हैं आपका? वे इनका हाथ थाम कर गोया हुआ। तुम्हें क्या परवाह किसी की नाराजगी की, अब बहुत बड़े हो गए हो, अपने फैसले खुद कर सकते हो। क्या फर्क पड़ता है बड़े क्या फैसला करते हैं। वे अपना हाथ छड़ा कर मसरूफ से लहजे में बोलती स्लीब साफ करने लगे। मामा अब तो ऐसे ना करें। वे बेचारगी से उन्हें देखने लगा। जाओ बेटा मैं नहीं नाराज। जाओ शाबाश, मुझे बहुत काम है। वे संजीदगी से बोलें तो वे लब भयंचिता किचन से बाहर चला गया। किचन से निकलता वे अपने कमरे में जाने का इरादा किए हुए था, लेकिन लान से शोर और गुल सुनकर वे अपना इरादे बदल गया। ग्रे टी शर्ट के साथ ब्लैक जीन्स पहने हुए संजीदा चेहरे के साथ लान में आ गया जहां सारी यंग पलटन मौजूद थी। ओया हीर मूसा लड्डू क्रिकेट खेल रहे थे, जबकि रिजा और लीजा कदरे एक तरफ घास पर बैठे खुश गप्पियों में मसरूफ थीं। आज मौसम बेहद खुशगवार था। ठंडी हवा के थपेड़े जिस्म से टकराते रूतक को फरहत बख्श रहे थे। वे लान की सीढ़ियां उतर कर नीचे आया तो हुआ से इसके बाल माथे पर बखर गए। वे आंखें छूटी किए लान के इस हिस्से की जानिब देखने लगा जहां क्रिकेट खेला जा रहा था। इसकी निगाह मूसा से होती हीर पर ठहरी जो गहरी नीली की प्री शर्ट में दोपट्टा कमर पर बांधे ओया को रेडी रहने का इशारा कर रही थी। इसके जूड़े में बंधे सिया रेशमी बाल हुआ के जोर से जूड़े से निकलकर लटों की सूरत जाबजा गर्दन और चेहरे के अतराफ में बिखरे हुए थे। लेंस लगी ग्रे आंखें शरारत से चमक रही थीं। एक खुशकुन एहसास ने इसे घेर लिया। वे चहल कदमी के अंदाज में चलता हुआ उनके करीब चला आया जहां ओया ने मूसा को अभी अभी आउट किया था। बारिश के करीब आने पर वे इसकी तरफ देखने लगी जबकि हीर बीट को हाथ में थाम कर दाएं बाएं हिलाने लगी। इसने बारिश को सिरे से नजरअंदाज कर दिया था, जिसे मूसा के अलावा बारिश ने भी शिद्दत से महसूस किया था। भाई अब भी खेलें हमारे साथ।
मूसा पर जोश होकर बोला तो हीर ने इसे आंखें दिखाएं। दूर घास पर बैठे रिजा और लीजा ने नागवारी से उन्हें देखा। ओके बारिश के हामी भरने पर मूसा का जोश काबिले दीद था। आहो भाई अब मेरी टीम में है, अब देखना तुम दोनों को मिनटों में आउट कर देंगे भाई। बारिश को देखकर वे साथ खड़ी हीर और ओया से मुखातिब हुआ। देखते हैं। हीर ने चैलेंज करने वाली नजरों से बारिश को देखा और बीट को ठीक तरह पकड़कर अपनी जगह जाकर खड़ी हो गई। बारिश ने मुस्कुराती नजरों से इसे देखा और लड्डू के हाथ से बाल पकड़कर दूर जाकर अपनी पोजीशन संभाल गया। मूसा और लड्डू ने अपनी अपनी पोजीशन संभाली। हीर बीट जमीन पर टका कर झुकी। बारिश ने पूरी कुवत से भागते गेंद इसकी तरफ उछाली। ओया दम साधे हीर को देखने लगी। बाल बीट से टकराई। हीर ने पूरी कुवत से बाल को बीट से आंट किया जिसे बाल लान से बाहर जा गिरी। छक्का। ओया चीखती हुई आकर हीर से लिपट गई। मेरा मुंह क्या देख रहे हो, बाल लेकर आओ। मूसा सुलग कर लड्डू से बोला तो वे मुंह बनाता बाल लेने चला गया। हीर ने ढेले जूड़े को खोलकर बाल लहरा कर सीधे किए और उन्हें दोबारा जूड़े में बांधने लगी। अहम अहम। ओया इसके करीब होती खंकारी। हीर ने इसे अबरू उचक्का कर इसे देखा। वे भाई तुम्हें देख रहे हैं कब से। वो मुस्कुराहट दबाकर गोया हुई। हीर के दिल की धड़कन एक लम्हे को सुस्त हुई लेकिन फिर मामूल के मुताबिक चलने लगी। अच्छा। सपाट चेहरे के साथ बोलकर वे करीब ही जमीन पर रखी पानी की बोतल उठाकर घूंट घूंट पानी पीने लगी। बाल गुम गई है, लड्डू हाँफता हुआ आया। लो जी, यही होना बाकी था। मूसा बड़बड़ा कर वहीं घास पर बैठ गया। बारिश भी घास पर टांगें सीधी करता बैठ गया। हीर अंदर जाने को पलटी। जितना खुशगवार मौसम था इसका दिल तो नहीं चाह रहा था जाने को, लेकिन बारिश को अपने सामने बर्दाश्त करना एक मुश्किल मरहला था। यार किधर जा रही हो, इधर बैठो, इतना अच्छा मौसम हो रहा है। ओया ने नीचे बैठते इसका बाजू पकड़कर इसे रोका। मूसा के इशारे पर वे गहरी सांस लेती ओया के साथ बैठ गई। आंखें बंद करके चेहरा ऊपर उठाती वे ठंडी हवा को महसूस करने लगी। आसमान पर गहरे बादल छा चुके थे। कुछ ही देर में बारिश शुरू होने वाली थी। एग्जाम्स की तैयारी कैसी जा रही है तुम दोनों की? वे मूसा और ओया को देखकर बोलता माथे पर बिखरे बाल समेट गया। अच्छी है भाई, इंशाअल्लाह इस दफा अच्छा जीपीए आएगा। ओया सादगी से कहने लगी। और तुम्हारी? बारिश ने हीर की जानिब देखते हुए कहा तो ओया और मूसा ने मुस्कुराहट दबाई। हीर भाई कुछ पूछ रहे हैं। ओया ने इसे टहोका दिया तो वे चौंक कर इसे देखने लगी। क्या? वे सवालिया नजरों से इसे देखने लगी। बारिश ने इसकी ग्रे आंखों में अपनी सिया गहरी आंखें गाड़ दें।
पढ़ाई कैसी जा रही है तुम्हारी? हीर ने जबड़े भींच लिए। नन ऑफ योर कंसर्न। तीखे लहजे में इसे बोलती वे रुख मोड़ गई। बारिश के चेहरे पर गहरी संजीदगी छा गई। दफतना बारिश की बूंदें तेजी से गिरने लगें तो सब अंदर की तरफ भागे। बारिश लान की सीढ़ियां चढ़ता एक तरफ होकर खड़ा हो गया। अभी इसका अंदर जाने का कोई इरादा नहीं था। हीर जो सबसे आखिर में थी, इसने बारिश से बचने के लिए तेजी से लान की सीढ़ी पर कदम रखा कि अचानक इसका पीर फिसला। इसके गिले से दिल खराश चीख बुलंद हुई जो बारिश का सांस एक लम्हे को रोक गई। दफतना बारिश की बूंदें तेजी से गिरने लगें तो सब अंदर की तरफ भागे। बारिश लान की सीढ़ियां चढ़ता एक तरफ होकर खड़ा हो गया। अभी इसका अंदर जाने का कोई इरादा नहीं था। हीर जो सबसे आखिर में थी, इसने बारिश से बचने के लिए तेजी से लान की सीढ़ी पर कदम रखा कि अचानक इसका पीर फिसला। इसके गिले से दिल खराश चीख बुलंद हुई जो बारिश का सांस एक लम्हे को रोक गई। इसने तेजी से आगे बढ़कर हीर का बाजू थाम कर इसे गिरने से बचाया। हीर खौफ से आंखें नीचे इसकी शर्ट को मुट्ठी में जकड़ गई। दोनों के दिल बेहंगम अंदाज में धड़क रहे थे। चंद लम्हे वे यूं ही एक दूसरे को थामे खड़े रहे। बारिश बेखुद सा इसकी कांपती पलकों के रक्स को देखे गया। हीर को सबसे पहले होश आया। इसने पिट से आंखें खोली। बारिश को अपने इतने करीब पाकर इसका चेहरा पिल में सुर्ख हुआ। झटके से अपना आप इससे छुआती वे अंदर भाग गई। बारिश ने ठंडी आह भरते अपने आप को डिपटा। आखिर हो किया रहा है मुझे। वे ओइया और मूसा के हमरा तेज कदम उठाती यवनी में दाखिल हुई। उनके पीछे लीजा यवनी का जायजा लेती गेट से अंदर दाखिल हुई। इसकी निगाहें बारिश को तलाश रही थीं जो इसे थोड़ी सी तगोदो के बाद ही नजर आ गया। वे ब्लैक पेंट और ब्लैक ही शर्ट में वाइट शूज पहने वहां मौजूद हर लड़की की निगाह का मरकज था। इसने बालों को जेल से सीट करने की बजाय मैसी सी लुक देकर टीन एजरस के स्टाइल में सीट कर रखा था, जो हर थोड़ी देर बाद इसके माथे पर बखर जाते। कोहनियों तक मुड़े शर्ट के बाजू के साथ कलाई में पहनी स्मार्ट वॉच और इस पर मजीद इसका खुशगवार मिजाज। लड़कियां इसे देखकर पागल हुई जा रही थीं। ऐसे में सिर्फ हीर थी जिसने इस पर एक निगाह गलत तक ना डाली थी। जो ही वे वहां पहले से मौजूद स्टूडेंट्स की तरफ बढ़ी, इसकी क्लास फेलोज चीखते हुए आकर इससे लिपट गईं। ओ माई गॉड, हीर ये तुम हो, जस्ट लुक एट यू यार। इसके ऊंचा बोलने पर पास खड़े कुछ प्रोफेसर्स और स्टूडेंट्स ने मुड़कर इसे देखा। उनकी आंखों में सिताइश उभरी। ब्लू चंट वाले खिले घुटनों से ऊपर आते फराक के साथ ब्लू जीन्स और वाइट जोगर्स में वे आज भी सबसे मुनफरिद लग रही थी। इसने छोटा सा ब्लू रेशमी स्कार्फ सर पर इस तरह सीट कर रखा था कि इसके दोनों पलो आगे से होकर पीछे की जानिब गिरते थे। स्कार्फ से चंद लुटें बाहर निकलती इसके गुलाल बुएरी गालों पर बोसा दे रही थीं।
सुआरफ से इसके लंबे खिले सिया रेशमी बाल सीधे कमर पर गिर रहे थे। इसने ग्रे कॉन्टैक्ट लेंस बदल कर सूट के हिसाब से नीले लेंस लगा लिए थे। गुलाबी लबों पर मिसकन बुएरुत वे अपनी क्लास फेलो से मिलने लगी। बारिश जो अपने एक कोलीग से बात कर रहा था, इसे मुसलसल अपने पीछे की जानिब नजरें टुकती देखकर इसने मोड़ कर देखा। इसकी आंखें पलटने से इनकारी हुईं। आज वे इसे बेहद खूबसूरत लगी, दुनिया की सब औरतों से हुसैन। साथ ही इसे एहसास हुआ कि इसे इस तरह देखने वाला वे अकेला नहीं था। इसने जबड़े भींच लिए। ओया को अपनी तरफ आने का इशारा करते हुए मोबाइल पर किसी से यवनी वैन की बाबत पूछने लगा, जिसमें उन सब ने सफर करके मरी के पर फिजा मकामात की सियाहत के लिए जाना था। हल्के गुलाबी शॉर्ट करते जीन्स के साथ गुलाबी जोगर्स पहने हुए हीर को एक मिनट कहकर बारिश के पास आई। जी भाई, आई मैन प्रोफेसर। हीर के साथ गर्ल्स वाली साइड पर जाओ। इसे हुक्म देकर वे वहां से चला गया। वे वापस जाती हीर को इसका हुक्म सुना गई। हीर की भनवें तन गईं। क्यों जाओ में वे होते कौन हैं मुझ पर हुक्म चलाने वाले? तुमने जाना है तो जाओ, मैं नहीं जा रही। हीर यहां सीन कुर्री एक मत करो, भाई को गुस्सा आ गया तो वे इस जगह का भी लिहाज नहीं करेंगे, प्लीज चल्लू। जैसे तैसे करते हुए इसे वहां से ले गई। मुकर्ररा वक्त पर वैंस यवनी के गेट के बाहर पहुंच गई। आहिस्ता आहिस्ता सब स्टूडेंट्स वैन में जाके बैठने लगे। ओया हीर का बाजू पकड़कर जल्दी से बाहर आई। मूसा ने वैन की खिड़की से बाहर झांका। यहां नहीं, यहां वे के ग्रुप मौजूद है, अलिफाव कोई तमाशा ना करें। अगली वैन में बैठो। अपने छोटे से बैग के दोनों स्टफ्स डालकर वे ओया के पीछे अगली वैन की तरफ जाने लगी, जहां वैन के दरवाजे में बारिश खड़ा स्टूडेंट्स को तमीज़ के दायरे में रहने की तलकीन कर रहा था। लीजा पहले ही बारिश के साथ इस वैन में बैठ चुकी थी। ब्लैक टाइट पेंट के साथ रेड शर्ट में अपने अर्द गिर्द मंडलाती वे बारिश को कोफ्त में मुब्तला कर रही थी। ओया आराम से वैन में चढ़ गई। हीर मुंह बनाती वहीं खड़ी हो गई। वैन का दरवाजे इतना ऊंचा था कि इसे लगा वे नहीं चढ़ पाएगी। ओया अपनी अच्छी हाइट की वजह से आराम से जा चुकी थी। इसने कोफ्त से अर्द गिर्द देखा। इससे पहले कि वे वापस जाने के लिए पीछे हटती बारिश इसके सामने हाथ फैला चुका था। कम आन, वैन स्टार्ट होने लगी है। हीर ने एक पिल के लिए हिचकिचा कर इसे देखा, फिर वे इसका हाथ थाम गई। इसने एक पैर मुश्किल से दरवाजे के नीचे बने स्टैंड पर रखा ही था कि बारिश ने इसे ऊपर खींच लिया। इसने सहारा लेने के लिए दोनों हाथों से बारिश के कांधों को पकड़ लिया। नजर झुकाकर किसी की नजरों में आने से पहले वे जल्दी से ओया के साथ जाकर बैठ गई। बारिश ने वैन का दरवाजे बंद करते अपनी जगह संभाली, जहां से वे तमाम स्टूडेंट्स पर नजर रख सकता था।
इसके रोब की वजह से इसे स्टूडेंट्स डिसिप्लिन की ड्यूटी दी गई थी। वैन अपनी मंजिल की जानिब रवां हुई। वैन की सब खिड़कियां खिल गईं जहां से ठंडी तेज हवा के झोंके अंदर दाखिल होने लगे। ओया तो सोने की तैयारी कर रही थी क्योंकि सफर के दौरान सोना इसे बहुत पसंद था। किसी मनचले नौजवान ने मौसम की मुनासबत से गाना लगा दिया। हीर ने झक कर ओया को देखा जो उसके कंधे के साथ लगी सो गई थी। गाने के बोल उसके दिल पर असर करने लगे क्योंकि ये गाना इसका फेवरेट था। इसने धीमी मिस्कन चेहरे पर सजाते सीट से सर टुकती आंखें मूंद ले। बूंद बूंद में गुम सा है, ये सावन भी तो तुम सा है। एक अजनबी एहसास है, कुछ है नया कुछ खास है, कसूर ये सारा मौसम का है। दफतना इसे अपने चेहरे पर किसी की नजरों की तपश महसूस हुई। इसने आहिस्ता से आंखें वाकी तो उसकी निगाहें बारिश की निगाहों से टकराईं, जो मुस्कुराती गहरी नजरों से इसे ही देख रहा था। इसकी धड़कनें पिल में मुंतशिर हुईं। ये मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं? दिल में सोचती वे फौरन से नजरों का जाविया मोड़ गई। इसके घबराने पर बारिश के चेहरे पर धीमी मुस्कान उभरी, जिसे देखकर स्टूडेंट्स ने हुटिंग शुरू कर दी। ओहो क्या बात है, प्रोफेसर बारिश आज अब बड़ा मुस्करा रहे हैं। किसी प्रोफेसर ने जुमला कसा तो वे हीर पर एक नजर डालकर धीमे से हंस दिया। कौन है वे सर? किसी लड़की की परशोख आवाज गूंजी। है कोई पागल सी। वे मुस्कुराहट दबाकर बोला तो वैन में एक शोर बरपा हो गया। हीर धक धक करते दिल के साथ खिड़की से बाहर देखने लगी। लीजा ने चमकती आंखों से बारिश को देखा। और मेरे सवा वे कौन हो सकती है? खुश फहमियों के जाल बुनती वे बारिश के पास जाकर बैठ गई, जहां और भी कई प्रोफेसर्स मौजूद थे, जिनमें से चंद एक इसके क्लास फेलोज रह चुके थे। वे उनके साथ बातों में मसरूफ हो गई। वैन अपनी मंजिल पर जाकर रुक गई। सब स्टूडेंट्स प्रोफेसर्स की हमराही में वैन से नीचे उतरने लगे। हीर ने दरवाजे के करीब कदम रखा तो बारिश ने बगैर उसके कहे इसका हाथ थाम कर इसे नीचे उतरने में मदद दी। इसके पीछे ओया शरारती मिस्कन चेहरे पर सजा कर धप की आवाज से वैन से नीचे उतरी। आराम से जमीन तोड़ने का इरादा है किया। एक क्लास फेलो उसके साथ चलता इससे मुखातिब हुआ तो वे तेवरी चढ़ाकर उसकी तरफ पलटी। जमीन टूटे आना पहले तेरा मुंह जरूर टूटेगा। हूं। लड़ाका लड़कियों की तरह बोलकर वे आगे जाती हीर के पीछे भागी। मूसा भी स्टूडेंट्स का हुजूम चीर कर उनसे आ मिला। शाम तक वे मरी के चंद काबिले सियाहत मकामात में तफरी करते रहे। अब उनका रुख नथिया गिल्ली की जानिब था, जहां शाम के मलगजे अंधेरे में इंतहाई दिलकश नज़ारा उनका मुंतजिर था। वे ओया का हाथ थामे बच्चों की तरह खुश होती हरे भरे दरख्तों में घिरी नथिया गिल्ली में चहल कदमी के अंदाज में चल रही थी। उनसे जरा फासले पर बारिश उनके पीछे आ रहा था।
बालाखर वे इस मकाम पर पहुंच गए जहां से धुंध में लिपटी पहाड़ियां पूरी शान और शौकत से खड़ी उनका इस्तकबाल कर रही थीं। वे दोनों भागती हुई आएं और जंगले पर हाथ टका कर खड़ी हो गईं। वंडरफुल दोनों के मुंह से बेसाख्ता निकला। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वे हकीकी दुनिया से तसव्वुराती दुनिया में आ गई हों, जहां की वे मलिका हैं और ऊंचे पहाड़ इनके आगे झुके उन्हें इनकी सल्तनत में खुश आमदीद कह रहे हों। हीर ने खुशी से तमतमाते चेहरे से इसे देखा। यार जल्दी करो, पिक्स बनाओ। ओया ने अपना स्मार्टफोन निकाला। तकरीबन सभी स्टूडेंट्स साथ लाए कैमरों और कुछ अपने फोन्स में इस हुसैन मंजर को कैद कर रहे थे। हीर अपना रुख ओया की जानिब मोड़कर इस तरह खड़ी हो गई कि इसके पीछे धुंध में लिपटे पहाड़ बहुत दिलकश नज़ारा पेश कर रहे थे। ओया ने अपना फोन हाथ में पकड़कर बुलंद किया। साथ ही इसकी निगाह जंगले के करीब खड़े बारिश पर पड़ी जो अभी अभी स्टूडेंट्स के साथ तस्वीर बनाकर फारिग हुआ था। ओया को शरारत सूझी। हीर थोड़ा लेफ्ट साइड पर हो, हाँ थोड़ा और बस। हीर ने किसी एहसास के तहत गर्दन मोड़कर बाईं जानिब देखा जहां बारिश जंगले के पास खड़ा मोबाइल पर मसरूफ था। उधर उसने सर ऊंचा करके इसे देखा ही था कि उधर ओया के फोन में तस्वीर महफूज हो गई। इसने महजूज होकर तस्वीर को जूम करके देखा। इसे अंगूठा दिखाती हुए इसे मजीद पोज देने का इशारा करती खिंचा खच तस्वीरें उतारने लगी। इसके बाद उन्होंने चंद इकट्ठी तस्वीरें बनाने के लिए बारिश को अपने पास बुला लिया। बारी कहाँ थे तब से मैं तुम्हें कब से ढूंढ रही हूं, मेरी कुछ प्यूस बना दो प्लीज। बारिश को उनकी तस्वीर लेने के लिए खड़े देखकर वे झट से इसके सामने आते हुए बोली। हीर और ओया ने सुलग कर इसे देखा। ओ हेलो माइकल जॉसन की बहन कल आना। हीर सुआरफ से निकलती लट को उंगली पर लपेटती अदाए बेनियाजी से बोली। ओया की हंसी निकल गई। बारिश बेचारा फिस गया था। इससे पहले कि वे कुछ कहता मूसा बोतल के जिन की तरह हाजिर हुआ। क्या हो गया, सब ऐसे क्यों खड़े हो? जवाबा लीजा मासूमियत से इसे देखकर कहने लगी। एक चोली में बारी से कह रही थी कि मेरी कुछ पिक्स बना दो, लेकिन वे दोनों भी इसीलिए खड़ी हैं। इसने कुछ फासले पर खड़ी हीर और ओया की तरफ इशारा किया। तुम ऐसा करो उनकी पिक्स बना। मूसा ने इसकी बात काट कर उसके हाथ से किमर्रा पकड़ लिया। वे हक्का बो अलिफ सी इसे देखती रह गई। तो कोई मिसला नहीं लाई मैं बना लेता हूं, ऐसी ऐसी पिक्स लूंगा ना कि आप याद रखेंगी। वे हीर को आंख मार कर गोया हुआ। लीजा अंदर से उलस कर रह गई। ओके चिल्लू। वेतन फिन करती उनसे थोड़े फासले पर चली गई। अपनी तरफ से इसने बेहतरीन पोज दिया। मूसा ने रेडी कहकर किल की आवाज से तस्वीर की मर्रा में महफूज कर ली। अहाहे अहाहे।
इसने हंसी रोकने को मसनू खांसना शुरू कर दिया, क्योंकि तस्वीर में इसका आधा मुंह गायब था। इसी तरह इसने इसकी बेशुमार तस्वीरें उतारी जिनमें किसी में इसकी टांगें बड़ी आ रही थीं तो किसी में इसका मुंह पूरा गायब था। हीर और ओया भी तब तक फारिग हो चुकी थीं। इतना खुशगवार मौसम था कि इनका यहां से जाने को दिल ही नहीं चाह रहा था। भाई यहां से अब कहाँ जाना है? ओया बारिश से हम कलाम हुई। अयूबिया की पहाड़ियों पर। फिर वापसी के लिए निकलेंगे। इससे पहले किसी जगह रुककर कुछ रिफ्रेशमेंट का इंतजाम कर लेंगे। इतने में हीर का एक क्लास फेलो उसके पास आता इसके साथ तस्वीर बनाने के लिए असरार करने लगा। हीर ने गहरी सांस भरकर हामी भरी। इससे पहले कि वे मोबाइल में तस्वीर उतारता बारिश ने इसका हाथ पकड़कर पीछे किया। जबड़े भींच कर इसे देखते हुए सर्द लहजे में गोया हुआ। वे किसी मेल पर्सन के साथ पिक्स नहीं बनवाती। इसे जाने का इशारा करके वे वहां से वापसी के रास्ते चला गया। ये क्या था? हीर ने तनक कर उसकी पुश्त को देखा। ओया मेरी बर्दाश्त की हद खत्म होती जा रही है। वे गुस्से से नथने फैलाकर बोली, यार मैं अब क्या कह सकती हूं, मुझ पर क्यों गुस्सा कर रही हो? वे खफगी से बोली तो हीर इसका बाजू पकड़कर दूसरे स्टूडेंट्स की देखा देखी वापस वैन तक जाने लगी। मूसा भी लीजा के हमरा जल्दी से इसके पीछे आया। यार हमें क्यों भूल जाते हो बार बार? वे शको कर गया। तो भूलने वाली शह है खोते। उनके बिल्कुल पीछे हैरी का एक दोस्त लापरवाह अंदाज में चल रहा था। इसने हीर को धक्का देने के लिए हाथ आगे किया, लेकिन धक्का लीजा को जा लगा क्योंकि हीर मूसा को छेड़ कर वहां से भागी थी। लीजा धड़ाम से नीचे गिरी। इसके मेकअप ज़दा चेहरे पर काले निशान पड़ गए, जबकि हाथ और घुटने जरा से छल गए। इसने नीचे झुके ही इस लड़के को देख लिया था जो इसे धक्का देकर तेजी से भागा था। You idiot! इसने जल्दी से उठकर उसके पीछे भागते हाथ में पकड़ा बैग इसके सर पर दे मारा। इससे पहले कि वे इसे रोक पाती वे वहां से फरार हो गया। पागल इंसान सारा मेकअप खराब कर दिया। जल्दी से बैग से टिश्यू निकाल कर चेहरा थपथपाती वे वैन की तरफ भागी। सब नई मंजिल की जानिब रवां हो गए। हीर ओया के संग खिलखिलाती इस बात से बेखबर थी कि इसके साथ तस्वीर बनाने के बहाने वे इसका मोबाइल फोन चुरा कर जा चुका था। अयूबिया की पहाड़ियों पर कदम रखते ही वे मसमराइज हो गई। ऐसा लगता था वक्त वहीं ठहर गया हो। चारों जानिब से कद आवर सरसब्ज और शादाब दरख्तों से घिरी पहाड़ियां कुछ ऐसा ही दिलकश मंजर पेश कर रही थीं। ऊंची नीची घास की चादर बिछी पहाड़ियों के वस्त में छोटी सी झील चारों जानिब फैले दरख्तों का अक्स अपने अंदर महफूज कर रही थी। ठंडी हवा के जबरदस्त झोंके से इसके सर से सुआरफ सरकता कांधों पर आ ठहरा।
काले घने सिल्की बाल लहरा कर उधर उधर हवा में उड़ने लगे। इसने हाथ फैलाकर आंखें मूंद ले। वेलकम मी अयूबिया। धीमी मिस्कन चेहरे पर सजाती वे इन हवाओं से सरगोशी कर गई। काश ये खुशगवार मौसम अब के दिल का मौसम भी बदल दे। वे जाने कब उसके पीछे आ खड़ा हुआ था। इसे मशहूर देखकर वे इसके करीब झुकता सरगोशी करता वहां से चला गया। वे इसके कहे अल्फाज पर साकित खड़ी रह गई। अचानक इसके होंठ मुस्कुराहट में ढले। मुझे अब कहा। फिर एका एकी इसकी मुस्कुराहट सिमट गई। इसका इनकार याद आते ही इसका चेहरा सपाट हो गया। दूर दूरबीन से देखते एक शख्स ने इस पर फोकस करके अपने साथी को तंजिया मुस्कुराहट से देखा। ओया ने परेशानी से पेशानी मसली। हीर यार कहाँ हो, काल क्यों नहीं उठा रही? वे खुद कलामी करती उधर उधर नजर दौड़ाने लगी। पहाड़ी पर चढ़ते ही वे हीर से जुदा हो गई थी। एक्साइटमेंट में इसे ख्याल ही ना रहा कि हीर बहुत पीछे रह गई थी। अब जब वे इसे तलाश करने लगी तो वे इसे कहीं भी ना मिली। परेशानी से वे रू देने को हुई। इसने मूसा को काल मलाई और सारी सूरत हाल इसे बता दी। वे जल्दी से स्टूडेंट्स के हुजूम में इसे ढूंढता हुआ इस तक पहुंचा। इसे देखकर ओया के जब्त का बंधन टूट गया। कब से रुके आंसू उसकी आंखों से बहकर गाल पर गिरने लगे। शश चुप करो, पागल हो तुम, ऐसे रुगी तो सब वजह पूछेंगे, फिर क्या जवाब दोगी? वे इसे डपट कर बोला तो इसने फौरन से आंसू पोंछे। अच्छा अब बताओ, वे तुम्हारे साथ ही तो आई थी, फिर अलग कहाँ हुई? वे पेशानी मसल कर बोला। ओया की आंखें फिर से नम हो गईं। यार मिल जाएगी, वे क्या हो गया है, यहीं कहीं होगी, रिलैक्स रहो प्लीज। वे बेचारगी से बोला। ओया ने नफी में सर हिलाया। मैं जब हीर को ढूंढ रही थी तो वे हैरी मेरी तरफ देखकर तंजिया हंसा था। मैं तो जानती भी नहीं इसे, फिर क्यों इसने मुझे समाइल पास की? जरूर उन्होंने कुछ किया है मूसा, मेरा दिल बहुत घबरा रहा है। वे गीली सांस खींचकर डबडबाई आंखों से इसे देखने लगी। मूसा पर सोच नजरों से इसे देखने लगा कि ग्रुप को वे कई बार हीर के गिर्द मंडलाता देख चुका था, लेकिन वे इतना बड़ा कदम। सर झटक कर उसने ख्यालात की बहती रू को रोका। मैं भाई को इन्फॉर्म करता हूं, तुम रिलैक्स रहो, किसी को पता नहीं चलना चाहिए, वरना हीर की जात पर उंगलियां उठेंगी। ओके। इसका गाल थपथपा कर वे तेज कदम उठाता मोबाइल पर बारिश का नंबर मिलाता हुआ वहां से चला गया। वे दिल ही दिल में इसकी सलामती के लिए दुआगो हुई। हाँ छोड़ो मुझे। वे अपना बाजू बार बार झटकती इसकी गिरफ्त से निकालने की कोशिश कर रही थी। ये लो छोड़ दिया। वे जो उसके सर पर गिन रखता इसे मुसलसल घसीटता हुआ ला रहा था, कदरे सुनसान जगह पर पहुंचकर उसने हीर का बाजू झटके से छोड़ दिया। अचानक बाजू छूटने से वे तवाजुन खोती धड़ाम से झाड़ियों में गिरी।
इसने सुलग कर अपने सामने खड़े लंबे चौड़े वजूद को देखा। अलबत्ता चेहरे पर जरा भी घबराहट नहीं थी। तुम पेंडू जाहिल गवार ऐसा सलूक करते हैं किसी हुसैन लड़की के साथ, और तुम तुम हैरी होना। वो हो नहीं, वे ज्यादा काला था। पहले इससे पूछती, बाद में खुद ही अपनी बात की नफी कर गई। लड़के ने सुलग कर इसे देखा। बड़ी जबान चल रही है तुम्हारी, थोड़ी देर बस फिर तमेरी सारे ढेले पेच टाइट हो जाएंगे। अल्फाव इतना आसान नहीं है हीर पर हाथ डालना। अभी मेरे साथी मुझे ढूंढते हुए यहां आ जाएंगे। इसने अर्द गिर्द घने दरख्तों को देखकर कहा। हाय हा, वे कह कहा लगा गया। मेरा साथी बस आता ही होगा, हम तुम्हें ऐसी जगह ले जाएंगे जहां तमेरी दोस्तों तो क्या इस दो टके के प्रोफेसर को भी इल्म नहीं हो सकेगा। वे उम्दगी से मुस्कुराया। हीर की भनवें तन गईं। तुमने मेरे प्रोफेसर को दो टके का कहा, खुद तुम एक टके के भी नहीं होगे। आए बड़े हना, इसका दिल तो कर रहा था कि इसका मुंह तोड़ दे। वैसे वहां करीब में किसी से मदद ले लूंगी, मेरा स्पीकर बहुत है, ट्रस्ट मी, और हाथ तो मेरे बहुत ही चलते हैं। वे नीचे जमीन पर बैठी आंखें पिटपट्टा कर बोली। ओहो, भूल है तुम्हारी, यहां से 200 किलोमीटर दूर सुनसान जगह पर तुम्हें लेकर जाएंगे, वहां तुम्हारी हैरी से खास मुलाकात होगी, और हां वहां किसी और इंसान का नाम वो निशान तक नहीं होगा। हैरी ने वे कैजे तुम जैसी लड़कियों के लिए ही बनाया है, जहां तुम जैसों की अच्छे से आओ भगत करता है। समझ तो गई होगी हीर दी ग्रेट। वे उम्दगी की इंतहा करता हुआ बोला। हीर अपनी कामयाबी पर मुस्करा दी। बालाखर वे इससे पता उगलवाने में कामयाब हो गई थी। इसे यकीन था अब तक उन्हें पता चल गया होगा और वे जरूर मुझे ढूंढते हुए यहां आएंगे। अहाहे सही, वे बज़ाहिर लापरवाही का मुजाहिरा करती हाथ को गैर महसूस अंदाज में जमीन पर सरकाने लगी। नीचे गिरे एक पते की नोक से इसने बगैर महसूस करवाए इसका बताया हुआ एड्रेस जूं का तू लिख दिया। साथ ही इसने अपनी कलाई से ब्रेसलेट उतार कर वहां गिरा दिया। तब तक एक दूसरा लड़का जीप लेकर आ चुका था। इसके सामने खड़े लड़के ने इसे गिन दिखाते चलने का इशारा किया। वे कंधे उचकती उठ गई। तुम्हें डर नहीं लग रहा? वे इसे इतना रिलैक्स देखकर हैरान हुआ। बिल्कुल नहीं, वे सर दाएं बाएं हिलाकर बोली। मुझे यकीन है मेरे साथी मुझे ढूंढ लेंगे, और तब तक मैं खुद तुम लोगों को देख लूंगी। आखिरी फिक्रा इसने दिल में कहा। वे बगैर कुछ कहे इसके आराम से जीप में बैठने पर खुद भी गिन इसकी तरफ करता इससे कुछ फासले पर बैठ गया। जीप स्टार्ट हो गई। इस वक्त मेरे पास अपने दिफा के लिए क्या किया है? हीर ने सीटी की धन बजाते दिल में सोचा। एक हेयर पिन, ओके, दो सेफ्टी पेन्स। आहा कमाल, घुसा दूंगी सालों की आंख में।
और मोबाइल तो मनहूसों ने पहले ही गायब कर दिया। बैग में क्या है? बैग में ब्लैक पेपर स्प्रे अल्लुए वे बेइख्तियार खुश हुई। गुड वेरी गुड हीर शाबाश। वे मुतमईन हो गई। वे इसके साथ बैठा इसके तेजी से बदलते तासुरात पर गौर कर रहा था। क्या सोच रही हो तुम? जीप को झटका लगा तो वे संभल कर बैठता इससे पूछने लगा। मैं सोच रही थी कि तुम इतने काले क्यों हो? मतलब तुम्हारी मामा ने तुम्हें पैदा करने से पहले ब्लैक काफी पी थी क्या? वे आंखें पिटपट्टा कर बोलती इसका हल्क तक कड़वा कर गई। बिल्कुल सही होगा तुम्हारे साथ, तुम इसी काबिल हो। वे दांत कचकच्चा कर बोला। और मैं जो करूंगी तमेरी साथ वे भी बिल्कुल सही होगा क्योंकि तुम भी इसी काबिल हो। वे खुद से बड़बड़ाई। क्या कहा तुमने? वे पूरा इसकी तरफ घूम गया। क्यों बताऊं? वे इसके कान के पास चीखी तो वे जबड़े भींच कर पीछे हिट कर बैठ गया। हैरी के बच्चे किस मुसीबत में फंसा दिया है। हीर इसे सुलगता देखकर बेग से कोकोमो निकाल कर मजे से खाने लगी। क्या फजूल मजाक है ये, अगर ये फिर कोई प्रीनक है तुम तीनों का तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा फिर। वे मूसा को देखता दबे गुस्से से बोला। सच कह रहा हूं भाई, अपने इतना घटिया समझ लिया है मुझे कि ऐसा मजाक करूंगा अब से। She is really missing. इसके संजीदा चेहरे को देखकर बारिश परेशान हो गया। मूसा ने ओया के खदशात मन वो अन बता दिए। हैरी, बारिश ने जबड़े भींच लिए। लेट मी चेक इस वक्त वे कहाँ है। वे लंबे लंबे डग भरता अपनी टीम की तरफ गया जो यहां आने वाले सब स्टूडेंट्स की निगरानी कर रहे थे। वे आंखों से गागिल्स उतारता आंखें सुड़ गया। क्या यहां से कोई स्टूडेंट वापस गया है? वे अपने एक टीम मेंबर को मुखातिब करते हुए बोला। मैं चेक करता हूं। इसने करीब पड़ी एक डायरी उठाई और सफ़े पलटा कर देखने लगा। यस, हैरी नाम का स्टूडेंट चंद मिनट पहले ही एक इमरजेंसी का कहकर चला गया है। बारिश ने मुट्ठियां भींच ले। Is everything okay professor Baris? Yes all right thanks. वे सपाट तासुरात के साथ वापस मूसा की तरफ आया। He has gone from here, वे यहां से जा चुका है। अब क्या करें? अब तो हम वापसी के लिए निकलने वाले हैं, और अगर किसी तरह यह बात फैल गई तो। मेरी बात सुनो, तुम ओया और लीजा के साथ घर जाओगे। घर में किसी को खबर नहीं होनी चाहिए। कह देना कि वे थोड़ा लेट आएंगे या कोई मुनासिब बहाना बना देना। मैं इसको तलाश करता हूं, मुझे यकीन है वे यहीं कहीं होगी। मैं किसी काम का कहकर यहां से चला जाऊंगा ताकि किसी को कोई शक ना हो। इंशाअल्लाह जल्द ही वे मिल जाएगी। जरूरत पड़ी तो पुलिस को इन्फॉर्म करना पड़ेगा। तुम घर में सब संभाल लेना। ओके। इसे ब्रीफिंग देकर वे सर्द तासुरात चेहरे पर सजाकर लंबे लंबे डग भरता वहां से नौलता चला गया।
जब सब वहां से जा चुके और जगह सुनसान पड़ गई तो वे सुर्ख आंखों से चारों जानिब देखता आगे बढ़ने लगा। शाम ढल चुकी थी। मलगजे अंधेरे में इसने पहाड़ी का हर कोना छान मारा, लेकिन इसका नाम और निशान ना मिला। कम आन। इसने जोर से दरख्त को ठोकर मारी, तभी वीराने में हल्की सी आवाज उभरी, जैसे मोती आपस में टकराए हों। वे चौंक उठा। इसने जमीन पर अर्द गिर्द नजर दौड़ाई तो इसे झाड़ियों में कोई चीज चमकती हुई नजर आई। वे नीचे घुटनों के बिल बैठ गया। इसने हाथ बढ़ाकर इसे थामा तो वे एक ब्रेसलेट था जिसके ऊपर हीर लिखा हुआ था। इसका दिल जोर से धड़कने लगा। दफता अलिफ इसकी निगाह जमीन पर पड़ी जहां से पते हटाकर कोई निशान बनाया गया था। इसने गौर से देखा तो कुछ टूटे फूटे अल्फाज मिट्टी पर घसीटे गए थे। इसे काफी गौर करना पड़ा तब जाकर इसे समझ आया। वे दिल ही दिल में हीर की होशियारी पर दाद दे गया। जल्दी से मोबाइल पर एक नंबर मिलाते हुए पहाड़ियों से नीचे उतरने लगा। हाँ राफे, मुझे एक जगह पहुंचना है, तुम्हारी गाड़ी चाहिए थी, तुम मरी में ही हो ना? ओके ओके, मैं एड्रेस बताता हूं, यहां पहुंचो जल्दी। इसका दोस्त पूछता ही रह गया कि हुआ क्या है, लेकिन इसने कॉल काट दी। वो आराम से खुद जा रही हूं ना। कैज्जे में दाखिल होकर वे आहिस्ता आहिस्ता चलती अर्द गिर्द का जायजा ले रही थी कि इस लड़के ने इसे आगे धकेलते जल्दी चलने का इशारा किया। वे इसे देखती दीदे नचा कर बोली, ओ हेलो, अपना ये उठती टीवुड संभाल कर रखो, तुमने मुझे किडनैप नहीं किया बल्कि मैंने तुम्हें किया है। वे तो इसके अंदाज देखकर तप ही गया था। इसे एक कमरे में लाया गया जहां एक मोटा भद्दा सा पिस्ता कद का आदमी पहले से मौजूद एक कुर्सी पर बैठा जमाई रोक रहा था। कमरे में फर्नीचर के नाम पर सिर्फ दो कुर्सियां और एक मेज पड़ी थी जिस पर पानी का जुग और गिलास रखा हुआ था। वे इसे कमरे में धक्का देता कुर्सी पर बैठे शख्स को बाहर आने का इशारा करने लगा। इसके बाहर निकलते ही इस लड़के ने कमरे को लाक लगाकर चाबी इस पिस्ता कद आदमी को थमा दी। मैं जा रहा हूं, जब तक हैरी ना आए इसे बाहर नहीं आने देना। बाहर एक गार्ड भी मौजूद है, होशियार रहना। वे इसे हुक्म देता वहां से जा चुका था। मोटे आदमी ने बेजारी से सर झटका। हीर जो दरवाजे से कान लगाए खड़ी थी इसके जाते ही अलर्ट हो गई। इसने गला खनकारा, भैया। इसने अपनी आवाज को ब्रेक करते इसे पुकारा। वे पलट कर दरवाजे की समत देखने लगा। तभी दोबारा आवाज उभरी, भैया मेरी बात सुने प्लीज।
इसने अपनी दाढ़ी हुए जा। क्या है भैया, मुझे यहां बहुत डर लग रहा है। ये लोग बहुत बुरे हैं, लेकिन अब मुझे बिल्कुल अपने भाई की तरह लग रहे हैं। आप प्लीज ये दरवाजे खोल दें, मैं कहीं नहीं जाऊंगी, प्रामिस, हम बातें करेंगे बहुत सारी। सच्ची अब मुझे मेरे बिछड़े हुए भाई की तरह लग रहे हैं। मोटे भद्दे आदमी ने एक लम्हे को सोचा, फिर इसने दरवाजे खोल दिया। दरवाजे खोलकर वे अंदर आता इसी कुर्सी पर बैठ गया। हीर का दिल खुशी से फूले ना समा रहा था। वे मासूमियत से इसे देखने लगी। भैया एक बात पूछूं? वे आंखें पिटपट्टा कर बोली। जी बाना। वे सरापा समात बन गया। ये के ग्रुप का मतलब क्या हुआ भला? वे गाल पर हाथ रखकर बोली। इसका मतलब है किंग का ग्रुप। वे फखर से बोला। अरे नहीं। वे खिलखिला दी। क्यों क्या हुआ? वे इसके हंसनी पर हैरान हुआ। इसका मतलब है कुत्ता ग्रुप। वे शरारत से बोली। अरे नहीं। वे भी हंस पड़ा। हाँ ना। वे बेग की जिप आहिस्ता आहिस्ता खोलने लगी। नहीं ना। वे महजूज होकर बोला। भैया एक बात और पूछूं? हाँ गुड़िया जरूर पूछो। अब की कोई बहन नहीं है। हीर के सवाल पर उसकी आंखों में आंसू चमके। वे बचपन में ही वे बात अधूरी छोड़ गया। ओ वे बेग में हाथ डालती ब्लैक पेपर स्प्रे पर गिरफ्त मजबूत कर गई। भैया मुझे ना बहुत प्यास लग रही है, मुझे पानी डाल देंगे। इसके लाड से बोलने पर वे जी जान से कुर्बान होता उठाकर जुग से गिलास में पानी उंडेलने लगा। हीर ने फुर्ती से बेग से स्प्रे निकाला और उसके सीधे होने पर उसकी आंखों में छिड़क दिया। आह, वे आंखें मिलता मेज से ठोकर खाकर जमीन पर गिर गया। हीर ने एक ठोकर इसे रसीद की। गेंडे कहीं कि हीर को किडनैप करोगे। इसके सर के बाल नोच कर वे कमरे से बाहर निकली। ओ नो! शोर की आवाज सुनकर बाहर खड़ा गार्ड अंदर आ गया। इसने हीर को देखकर गिन इसकी तरफ करनी चाहिए, लेकिन इससे पहले ही इसने करीब रखा डेकोरेशन पीस उठाकर पूरी कुव्वत से इसे दे मारा। गुड शॉट हीर। इसने अपने कंधे को थपथपाकर खुद को शाबाश दी। डेकोरेशन पीस सीधा गार्ड के सर पर जाकर लगा, जिससे इसका सर फट गया। वे दोहरा होता जमीन पर जा बैठा। हीर ने मौके का फायदा उठाकर उसकी गिन अपने कब्जे में कर ली। धड़कते दिल से इसने अभी कैज्जे के दरवाजे पर हाथ रखा ही था कि किसी ने झटके से दरवाजे खोला।
अपने सामने खड़े हैरी को देखकर इसका ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। वे मोहतात कदम उठाता आगे बढ़ने लगा। दूर दूर तक किसी जीरू का नाम वो निशान तक ना था। इसके मुताबिक यहां पर कोई कैज्जे था जहां वे हीर को अगवा करके ले गए थे। इसने एहतियाता पुलिस को मतला कर दिया था ताकि ज़रूरत पड़ने पर वे इसकी मदद को आ सकें। काफी दूर तक चलने के बाद इसे अंधेरे में रोशनी की किरणें दिखाई दीं। वे जल्दी जल्दी इस समत बढ़ने लगा। कैज्जे के सामने जाते इसने रुक कर अर्द गिर्द का जायजा लिया। रास्ता साफ पाकर इसने कैज्जे के बाईं जानिब जमीन पर बिखरे लकड़ी के बेशुमार डंडों में से एक पकड़ लिया। मोहतात कदम उठाता वे कैज्जे के दरवाजे के बाहर खड़ा हो गया। तुम मनहूस कमीना खोता वे दिल ही दिल में इसे कोसने लगी। इसने कदम पीछे हटाने शुरू कर दिए। हैरी ने तंजिया मुस्कुराहट से इसे सर तापीर देखा। ब्लैक की जॉल पेंट शर्ट में वे आहिस्ता आहिस्ता इसकी जानिब कदम बढ़ाने लगा। खूबसूरत लग रही हो। वे इसके सरापे को गहरी नजरों से देखता हुआ कहने लगा। दूर रहो मुझसे वरना। यकाएक इसे हाथ में पकड़ी गिन का एहसास हुआ। वरना मैं तुम्हें शूट कर दूंगी। वे कपुपाती हाथों में गिन इसकी जानिब करती हुई बोली तो वे कहकहा लगा गया। तुम्हें गिन चलानी आती भी है डार्लिंग। साथ ही इसने जमीन पर ग्रे गार्ड को देखकर अफसोस से सर हिलाया। पावायर मैन एक लड़की से शिकस्त खा गया। जानम हमारी पहली मुलाकात तो याद होगी तुम्हें। मैंने सोचा वे याद कुछ अच्छी नहीं है। हम लड़ झगड़ रहे थे। इस बार हम प्यार करेंगे। ओके। वे दाढ़ी पर हाथ फेरता इसका हल्क सिखा गया। इतने लंबे चौड़े वजूद से वे कैसे मुकाबला करेगी। दूर रहो मुझसे घटिया इंसान। वे इसे अपने करीब आता देखकर चीखी। आवाज नीचे। वो तेजी से इसके करीब आता एक हाथ इसकी कमर में डालता जबकि दूसरे हाथ से इसके बाल पकड़ता इसके मुंह पर दाड़े। हीर ने सख्ती से आंखें मैच ले। इसने बड़े आराम से हीर के हाथ से गिन पकड़ ली। दफता अलिफ ठा की आवाज से दरवाजे खुला। वे बेनियाजी से पीछे मुड़कर देखने लगा। बारिश को चौखट में खड़ा देखकर इसने दांत पैसे। लो आ गया तुम्हारा हीरो। हीर को झटके से पीछे हटाकर वे पूरा इसकी तरफ मुड़ गया। हीर को इसकी गिरफ्त में देखकर बारिश का लहू खौल गया। यहां तक आ तो गए हो लेकिन वापस नहीं जा सकोगे। और ये वे इसके हाथ की तरफ देखता हंस पड़ा। इस खिलौने से मेरा मुकाबला करोगे तुम प्रोफेसर? बारिश ने तीखी मुस्कुराहट से इसे देखा। तुम्हारे लिए तो मैं अकेला ही काफी हूं। पिछली दफा की मार याद तो होगी ही। डोनट। इस बार नहीं। हैरी ने गिन इस पर तान ली। नीचे फेंको इसे वरना।
इसने गिन का रुख अचानक हीर की तरफ कर दिया। बारिश ने लकड़ी का डंडा नीचे रख दिया जो रींगता हुआ आगे चला गया। बुजदिल इंसान। बारिश के तंज पर वे आपे से बाहर आता गिन पेंट की जेब में डालता इसकी तरफ बढ़ा। बारिश ने इसे चैलेंज करती नजरों से देखा। इसने हाथ का गेओनिसा बनाकर मारना चाहा तो बारिश ने जबड़े भींच कर इसका बाजू पकड़कर पूरी कुव्वत से इसके पेट में घटना मारा। जवाबा हैरी ने फुर्ती दुखाकर अपनी टांग घुमाकर उसकी कमर पर दे मारी, जिससे वे पन्नी जगह से पीछे हत्ता दीवार का सहारा लेता दोबारा सीधा खड़ा हुआ। दोनों को गुत्थम गुथा देखकर हीर घबरा गई। इसने जल्दी से अपने पीर के करीब गिरा लकड़ी का डंडा उठाया। छोटे छोटे कदम उठाती वे इनसे कुछ फासले पर खड़ी हो गई। बारिश ने इसे देखकर नजरों ही नजरों में वार करने का इशारा किया। हीर पहले तो घबराई, लेकिन फिर आंखें बंद करते इसने डंडा पूरी कुव्वत से सामने वाले को दे मारा। डरते डरते इसने आंखें खोली। ओ नो! बारिश को सर पकड़े देखकर वे रू देने को हुई। हैरी ने इसे झटके से पीछे हटाया तो इसका सर दीवार से जा लगा। बारिश का दिमाग घूम गया। वे आपे से बाहर होता इसे पेदर पे लाते और गेओन से मारने लगा। जब वे उदय मुआ होता जमीन पर ढह गया तो बारिश ने होंठ से बहता खून हाथ की पुश्त से साफ करते हीर को चलने का इशारा किया। हीर उसके पीछे जाने लगी, लेकिन फिर कुछ सोच कर रुक गई। इसने वही डंडा जमीन से उठाकर नीचे गिरे हैरी पर बरसाना शुरू कर दिया, जो हाथ आगे करता इसका वार रोकने की कोशिश कर रहा था। कमीने मनहूस इंसान, अल्लुए करे तुम्हें कीड़े पड़ें, तुम्हारी टुंड हो जाए घटिया इंसान, तुम गटर में गिर जाओ तो मेरी बच्चे भी तुम्हारी तरह काले हों। आमीन। हीर। बारिश के पर तैश लहजे पर वे डंडा फौरन जमीन पर गिराती इसके पास आ गई। इसकी हमराही में वे कैज्जे से बाहर निकली। तुम पागल हो, क्या जरूरत थी इस सब की? मैं कोई पागल वागिल नहीं हूं, हीर हूं। वे अदाए बेनियाजी से बिखरे बालों का जोड़ा बनाती कहने लगी। बारिश ने इसके साथ चलते गर्दन मोड़कर इसे देखा। ये कैसी हीर है जो अपने रांझे के जज्बात से बेखबर है? वे मिसकरती नजरों से इसे देखता इस्तफसार करने लगा। हीर की बोलती पिल में बंद हुई। वे अब रास्ते में बैंड एज करवा लें और घर। हाँ, हमें इतनी देर हो गई है, सब परेशान हो रहे होंगे। वे इसके बाद बदलने पर धीमा सा हंस दिया। किसी को कुछ नहीं पता और ना बताने की जरूरत है। वे जीन्स की पॉकेट में हाथ डाले सीध में देखता चल रहा था। हीर ने सर झुकाकर उसके कदमों से कदम मिलाने की कोशिश की। कुछ ही देर में वे कैज्जे से दूर बहुत दूर जा चुके थे।
जैसे ही वे आलम विला में दाखिल हुए, बिल्कुल सामने मसूमा, शाहाना, दरख्शा, मूसा, सबुक्तगीन आलम और रबिया को अपना मुंतजिर पाया। इन सब को अपनी तरफ मुस्करा मुस्करा कर देखते पाकर उन दोनों में नजरों का तबादला हुआ। अहम। वे गला खनकारता मूसा की जानिब देखने लगा, जिसने मुस्कुराहट दबाकर इसे देखते शाने उचक्का दिए। हाँ तो पत्थर कैसी रही डेट? सबूतगे आलम शरारत से गोया हुए। उनकी बात सुनकर दोनों की आंखें हैरत से फटने को हुईं। डाल डेट। हीर हकला गई। आहू पत्थर मूसा ने बताया था। शर्माने की जरूरत नहीं है, हम सबको तो बड़ी खुशी हुई है कि तुम दोनों राजी हो। मसूमा भी मुस्कुरा कर बोलें तो हीर ने सुलग कर मूसा को देखा जो फौरन से वहां से खिसक गया। बारिश ने हीर को सटपटाता देखकर मुस्कुराहट दबाई। अब हमें अंदर भी आने देंगे आ? हीर खफगी से बोली। सबकी नजरों से वे तंग होती अपने कमरे में चली गई। ये ओया की बच्ची कहाँ छपी हुई है? वे खुद वली करती इसके कमरे का दरवाजे खोलकर अंदर आई जहां वे बेचैनी से टहल रही थी। अरे लड़की रुक जाओ, क्या हो गया है? वे इसके सामने आती इससे टकराती टकराती बच्ची। ओया इसे देखते ही इससे लिपट गई। यार कहाँ चली गई थी तुम? मैंने इतना ढूंढा तुम्हें, मैं बहुत डर गई थी यार। वे इसके गिर्द गिरफ्त को मजबूत कर गई। बस यार बताती हूं सब, उधर आओ। वे इसे साथ लिए बेड पर बैठ गई। तुम ये बताओ पहले कि तुम्हारे मुंह पर बारह क्यों बजे हैं? ओया ने बेचारगी से इसे देखा। यार वे ना। वे बात अधूरी छोड़कर नाखून चबाने लगी। क्या फजूल का सस्पेंस डाल रही हो, बताओ भी? हीर ने बेचैन होकर पूछा। वे कल इसके पेरेंट्स आ रहे हैं। वे आंखें मैच कर बोली। हैं क्या? कौन? किसके पेरेंट्स? हीर के प्ले कुके ना पड़ा। शहरियार के पेरेंट्स आ रहे हैं। अब ये भी बताऊं कि क्यों आ रहे हैं? ओया तेवरी चढ़ाकर बोली। ओहो छपी रुस्तम निकली तुम तो। वे इसे ऊंदे मार कर बोली तो ओया ने तप कर इसे देखा। मैंने क्या किया है? वे तो उसकी नियत खराब हो गई मुझ पर, बदतमीज इंसान। वे उलस कर बोली। अच्छा ना टेनिस क्यों हो रही हो? इतना स्मार्ट और डैशिंग बंदा है और सबसे अच्छी बात तुम्हें पसंद करता है। वे संजीदा होती इसे समझाने लगी। पता नहीं यार, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। अच्छा छोड़ो इसे, मुझे बताओ क्या हुआ था वहां। वे जानने के लिए बेताब हुई। एक मिनट मेरे बगैर ही रुको, सब्र करो।
मूसा ने कमरे में एंट्री मारी। तुम तो बच्चों मुझसे। हीर ने तकिया पकड़कर पूरी कुवत से इसके सर पर दे मारा। मूसा ने जवाबा इससे तकिया खींचकर इसे मारना चाहा तो हीर ने बेड से दूसरा तकिया उठाकर इस पर हमला कर दिया। चंद ही मिनटों में कमरे का हुलिया बदल गया। बस करो दोनों। ओया पूरी कुवत से चीखी तो दोनों को बरौ लगा। हुआ क्या है, जंगलियों की तरह लड़ रहे हो? वे तप कर बोली, ये अपने भाई से पूछो तुम। घर में आकर उसने सबसे कहा कि मैं और वे तुम्हारा केड़ोस भाई डेट पर गए थे। वे दांत कचकच्चा कर बोली तो ओया के चेहरे पर मिसकन बिखरी। मुआफ कर दे मेरी मां, गलती हो गई मुझसे। वे इसके सामने हाथ जोड़कर बोला, अच्छा सोचूंगी। हीर ने अदाई बेनियाजी से बाल झटक कर कहा, अच्छा अब बता भी चुको क्या हुआ वहां, भाई ने कैसे ढूंढा तुम्हें? वे गहरी सांस भरती उन्हें आज का वाकया सुनाने लगी। बारिश के कमरे में झांको तो वहां दरख्शां बेहद खुश बैठे इसकी बलाएं ले रही थीं। मुझे बहुत खुशी हुई है बेटा, तुमने बिल्कुल ठीक फैसला किया है। बहुत प्यारी बच्ची है हीर, तुम दोनों एक साथ बहुत खुश रहोगे। वे इसका सर चूम कर बोले। वे मुस्करा दिया। एक बात बताना तो भूल ही गई मैं, शहरियार के वालिदैन आना चाह रहे हैं कल ओनिया के सिलसिले में। माशाअल्लाह इतना अच्छा लड़का है, मुझे तो अपना ही बेटा लगता है। मेरी कब से ख्वाहिश थी और देखो अल्लाह पाक ने मेरी दिली मुराद पूरी कर दी। तुम्हें तो कोई एतराज नहीं। दफतना वे रुक्त इससे दरियाफ्त करने लगे। मामा आपको और बाबा को जो बेहतर लगे वैसा करें, मुझे कोई एतराज नहीं। हाँ एक बात है कि शरी ने कभी जिक्र नहीं किया मुझसे। वे परसोच सा बोला, अरे पगले वे क्या तुझसे तेरी बहन के बारे में बात करता अच्छा लगता। चुल्लू मैं तमेरी बाबा को बताती हूं जाकर। उनके जाने के बाद वे सर तले दोनों बाजू रखकर बेड पर नीम दराज हो गया। आज के मनाजिर उसकी आंखों के सामने किसी फिल्म की तरह चलने लगे। हीर के अगवा वाले वाकये को चंद दिन गुजर चुके थे। बारिश के इकरार पर घर में शादी की तैयारियां शुरू हो चुकी थीं। खैर से ओया और शहरियार की बात भी पक्की हो चुकी थी। घर में तीन तीन शादियां थीं। ख्वातीन शॉपिंग में सर खपा रही थीं, जबकि मर्द हजरात दीगर इंतजामात को देख रहे थे। रिजा ने बारिश के अलावा किसी और से शादी करने से इनकार कर दिया था, जिससे बहुत हंगामा बरपा हुआ। वहाज आलम और बल्कीस ने लाख इसे समझाया, इसकी मिन्नतें की, लेकिन वे अपनी जिद पर डटी रही। ऐसे में सब ने इसे इसके हाल पर छोड़ दिया।
बारिश और हीर की शादी की खबर से लीजा बददिल होकर वहां से जा चुकी थी। अब आलम विला में खूब रौनकें लगी रहती थीं। घर के बड़ों को सर उए जाने की फुर्सत नहीं थी। ऐसे में सिर्फ हीर थी जो कुछ नाखुश सी अपने कमरे में पड़ी रहती। बारिश ने जिस तरह इसकी जात को धुतकारा था वे अब तक भूल न पाई थी। सबके चेहरों पर खुशी देखकर इसमें इनकार करने की हिम्मत नहीं हो रही थी। रात का वक्त था। सब थक कर अपने अपने कमरों में सोने जा चुके थे। हीर कुछ सोचकर बेड से उतरी। चप्पल पैरों में उड़स कर इसने वक्त देखा। घड़ी रात के बारह बजा रही थी। इसने धड़कते दिल के साथ कमरे से बाहर कदम रखा। दबे कदमों चलती वे बारिश के कमरे के बाहर आ खड़ी हुई। ये देखकर इसने सुकून का सांस लिया कि इसके कमरे की बत्ती चल रही थी, जिसका मतलब था वे जाग रहा है। हल्के से दरवाजे पर दस्तक देकर इसने अंदर कदम रखा। अंदर आते ही जो मंजर इसने देखा, अगर इसे इल्म होता तो वे कभी भी यहां आने का न सोचती। बारिश शावर लेकर बगैर शर्ट के बाथरूम से निकला था। बाहर निकलते ही इसकी निगाह हीर से टकराई जो फौरन रुख मोड़ गई थी। हीर ने बाहर जाने के इरादे से दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखा ही था कि वे फुर्ती से इसके पास आता इसके हाथ पर हाथ रखकर इसे रोक गया। एक मिनट। वे इसे रुकने का कहते जल्दी से बेड के पास जाता शर्ट पहनने लगा। इसके बेहद करीब आकर भारी आवाज में सरगोशी करने पर वे आंखें मीचती वहीं जिम गई। इसका दिल कर रहा था कि यहां से भाग जाए, लेकिन कदमों ने साथ देने से इनकार कर दिया था। अहम। वे खनकार कर इसे फुर्सत से देखने लगा जो ढीली से सफेद टी शर्ट और ट्राउजर में बालों का रफ जोड़ा बनाए सीधा अपने दिल में उतरती महसूस हो रही थी। तुम इस वक्त मेरे कमरे में। वे ठहर ठहर कर बोला। हीर अब आ ही गई है तो कर ले बात। वे दिल में सोचती जी कड़ा करके इसकी तरफ पलटी। गीले बिखरे बालों में इसकी तरफ देखता वे इसका दिल धड़का गया। वे मैंने बात करनी थी अब से। वे संजीदगी से बोली। हाँ करो। वे इससे जरा फासले पर आता बोला। आप इस शादी से इनकार कर दें। वे इससे नजरें चरा कर बोली। क्यों करूं इनकार? वे ट्राउजर की जेब में हाथ डालता इसके चेहरे पर नजरें जमाता सवाल कर गया। क्योंकि प्रोफेसर बारिश में अब से शादी नहीं करना चाहती। वे इसकी आंखों में आंखें गाड़ कर मजबूत लहजे में बोली। बारिश ने एक पिल के लिए इसकी आंखों में देखा और फिर अचानक इसकी कमर में हाथ डालता इसे अपने करीब कर गया। लेकिन मैं तो करना चाहता हूं तुमसे शादी। वे भारी लहजे में बोलता इसकी जान एलुइन कर गया। लेकिन पहले भी तो इनकार किया था ना अपने, तब भी यही ही थी। वे इसके सीने पर हाथ रखकर दोनों के माबैन फासला कर गई। पहले की बात भूल जाओ, फजूल की बातें छोड़कर बस मेरे बारे में सोचा करो, क्योंकि तुम्हारी शादी तो तुम्हारे इस केड़ोस प्रोफेसर से ही होगी। और हां, आइंदा रात के इस पहर मेरे कमरे में ना आना।
बंदा बशर हूं, खता सर जद हो सकती है। वे भारी लहजे में बोलता इससे फासला कायम कर गया। हीर लहू छलकाती चेहरे के साथ बिजली की स्पीड से कमरे से बाहर निकल गई। आज फिर तो फिस गई हीर। वे अपने कमरे में आकर खुद कलामी करती हुई बेड पर गिर गई। हाय ओ रिबा कत्थे फिस गई हीर। चांदनी ओ मेरी चांदनी। मूसा ने रबिया को उजलत में अपने कमरे के सामने से गुजरते पाया तो जल्दी से इसके सामने आता इसका रास्ता रोक गया। वे सफेद करते पाजामे पर सिकिन वास्कट पहने हुए शरारत भरी आंखों से इसे देख रहा था। मूसा पीछे हटो, मुझे देर हो रही है। इसे एक जगह जमा देखकर वे दांत पेस कर बोली। हीर के कमरे में ब्यूटिशन इसका इंतजार कर रही थी। वे बल्कीस के बुलावे पर उनकी बात सुनने गई थी। वक्त निकला जा रहा था। वे पहले ही लेट हो रही थी, ऊपर से मूसा ने इसका रास्ता रोककर इसे मजीद कोफ्त ज़दा कर दिया था। आहा, जाओ जाओ, पूर पूर सजो आज मेरे लिए, आज तो बनता है। वे इसके सरापे पर गहरी नजर डालकर पीछे हटा तो वे सुर्ख चेहरे के साथ हीर के कमरे की तरफ भागी। तुम अभी तक तैयार नहीं हुए? बारिश ने इसे कमरे के बाहर बिखरे बालों के साथ खड़ा देखा तो तेवरी चढ़ाता पूछ बैठा। बस तकरीबन हो चुका, वैसे अब काफी कोल लग रहे हैं। इसने बारिश को सर तापीर देखा जो मारोन शलवार करते में बालों को जेल से सीट किए बेहद वजीहा लग रहा था। इसने बलोचक वास्कट करते के ऊपर पहन रखी थी, जबकि बाजू हस्मन आदत कोहनियों तक मोड़ रखे थे, जिससे इसके मजबूत बाजू नुमाया हो रहे थे। इसने इस सूट का इंतखाब हीर के मारोन जूड़े को देखकर किया था, जबकि मूसा और रबिया ने वहाइट ड्रेस पहनने को तरजीह दी थी। ओया ने मैरून डल गोल्डन शरारे का इंतखाब शहरियार को बेखबर रख कर किया था। मूसा के अंदर जाते ही वे लान की तरफ चला गया जहां निकाह की तकरीब का इंतजाम किया गया था। पूरे आलम विला को किसी नई नवीली दुल्हन की तरह सजाया गया था। सुर्ख और सफेद फूलों की मशहूर कुन महक हर सौ फैली हुई थी। रोशनियों में नहाए आलम विला की आज छब ही निराली थी। सब मर्द हजरत इंतजामात देखने में लगे थे, जबकि औरतों की तैयारी मुकम्मल होने में नहीं आ रही थी। सिया शलवार कमीज में सबूतगे आलम ने अपने कमरे में झांका जहां मसूमा बी सिंघार मेज के सामने बैठे थीं। उन्होंने गोल्डन गरारा शर्ट पहन रखी थी, जबकि बालों में मोतिये के फूलों की लड़ियां लटक रही थीं। होंठों पर सुर्ख लिप सटक लगाए वे आंखों पर एहतियात से मसवारा लगा रही थीं। तेरा सिंघार अभी मुकम्मल नहीं हुआ मसूमा, ऐसा लग रहा है कड़ियों का नहीं तेरा हुआ है। वे उनके सर पर पहुंचकर बोले, देखो सबुक्तगीन साहिब, आज मेरा मौत बहुत अच्छा है, इसे खराब ना ही करो तो बेहतर है, और मेरे सिंघार पर बात न किया करो जी, अभी मेरी उम्र ही किया है। वे नील पालिश लगे नाखूनों पर फूंक मार कर बोले तो वे नफी में सर हिलाकर बाहर चले गए। नी बल्कीस, टीम निकला जा रहा है, मेहमान बस आने वाले हैं। जा कड़ियों को देख तैयार हुई या नहीं। मेरी तो आज मत ही वज गई है। इस छन्नो बानुदरी को मैंने एक काम कहा था, वे भी नहीं हुआ इससे। पर्पल झिलमिलाते लिबास में बालों में प्राणित डाले वे सर पर हाथ मार कर बल्कि से मुखातिब हुई, जो गिरे कामदार सूट में तैयार किसी काम से किचन की जानिब जा रही थी। दरख्शा भाभी गई हैं, उन्हें देखने में जरा किचन देख लूं। दोनों उजलत में अपने अपने रास्ते हो लें। वीना ये टुक ही नहीं रहा। हीर मारोन भारी लहंगे में मलबूस कोफ्त सी बोली। कमर तक आती मारोन कामदार करती के साथ भारी मारोन लहंगा इस पर बेहद जचा था। ब्यूटिशियन तीनों को तैयार करके जा चुकी थी। ओया मारोन डल गोल्डन शरारे सूट में बहुत प्यारी लग रही थी। इसने माथे पर टेका लगाकर एक तरफ से बाल आगे डाल रखे थे, जबकि रबिया वाइट शरारे शर्ट में मलबूस बहुत हुसैन लग रही थी। इसने सुर्ख गुलाबों के गजरे हाथों में पहन रखे थे। वे आईने के सामने खड़ी अपने सरापे पर तफसीली नजर डाल रही थीं कि हीर की कोफ्त ज़दा आवाज सुनकर पलटी। मारोन लहंगे में मारोन कामदार दुपट्टा सर पर सीट किए, जिससे दो गिनागेरुल लुटे निकलकर चेहरे के अतराफ में जलवागिर थीं। मारोन लिपस्टिक से सजे होंठ और नाक में पहनी नोज पिन। माशा का ले आज तो भाई गए। ओया इसे देखकर बेसाख्ता कह गई। हीर का चेहरा पिल में सुर्ख हुआ। तुम अपने भाई की फिक्र छोड़ो, अपने शहरियार की फिक्र करो जो आज तुम्हें बिल्कुल नहीं बख्शने वाला। हीर के तप कर कहने पर रबिया ने मुस्कुराहट दबाई। तुम किस खुशी में हंस रही हो, तुम पर भी। रबिया ने ओया की बात काट दी। बस बस, मुझे क्यों घसीट रहे हो इस सब में, हद होती है। वे अपने पांव में नाजुक सी हील पहनते हुए बोली। हीर बड़बड़ा कर अपना लहंगा ठीक करने लगी। तकरीबन सब मेहमान आ चुके थे। बरकी कुमकुहे से जगमगाते लान में पीर धरने की जगह ना थी। लान खिंचा खच मेहमानों से भर चुका था। अब बस शहरियार की फैमिली का इंतजार था। दरवाजे के बाहर शोर उठा तो दरख्शा, शाहाना, बल्कीस और मसूमा भी उनके इस्तकबाल के लिए दरवाजे की समत बढ़ीं, जहां सबूतगें आलम, इबाद आलम, इब्राहिम आलम और वहाज आलम पहले से खड़े आने वाले मर्द हजरात से गिले मिल रहे थे। उन्होंने ख्वातीन का वेलकम किया और अपने साथ लिए मखसूस नशिस्तों की तरफ बढ़ीं। तीनों दुल्हे स्टेज पर पूरी शान से विराजमान हो चुके थे। अपने कमरे की बालोनी से नीचे लान में झांकती ओया की नजर शहरियार पर पड़ी तो उसकी धड़कनें बेतरतीब हो गईं। डल गोल्डन करते पाजामे के साथ मारोन मर्दाना शाल दोनों कंधों पर डाले वे बेहद वजीहा लग रहा था। वे जल्दी से पीछे हट गई, मबादा वे इसे देख ना ले। कुछ ही देर बाद तीनों दुल्हनें चंद लड़कियों के झुरमट में लान की तरफ आती दिखाई दीं। बारिश, शहरियार और मूसा की नजरें अपनी अपनी दुल्हनों पर जिम कर रह गईं। दूर बैठी रिजा ने तलखी से हंस कर सर झटका।
तीनों दुल्हनों को स्टेज के दूसरी तरफ बिठा दिया गया। दरमियान में पर्दा हाइल कर दिया गया था। मौलवी ने बारी बारी तीनों का निकाह पढ़ाया। निकाहनामे पर दस्तखत करते हुए तीनों दुल्हनों के ख्यालात कुछ यूं थे। ओया, होलो जितना खुश होना है, बाद में पछताते फिरोगे किस बिला से पाला पड़ा है तुम्हारा। रबिया, तुम्हारी बुतियसी तो मैं अंदर करूंगी, जिस कदर तुमने मुझे तंग किया है गिन गिन कर बदले लूंगी। हीर, अपनी मन मानी तो कर ली अपने प्रोफेसर साहिब, लेकिन मैंने भी आपको नाकों चने ना चबवाए तो मेरा नाम भी हीर नहीं। निकाह के बाद मुबारक सलामत का शोर चला। खूब ढोल पीटे गए। आज दौलत अंधाधुंध लुटाई जा रही थी। आलम विला के मुँह खुशी से फूले ना समाते थे। तेजी से गुजरते वक्त का हिसाब करते इबाद आलम ने वेटर्स को खाना सर्व करने का इशारा किया। खानों की इश्तिहा अंगेज खुशबू चारों सौ फैल गई। हीर की सुई हुई भूख जाग गई, अलबत्ता बाकी दोनों की भूख आने वाले वक्त का तसव्वुर करते ही मर गई थी। हीर ने जरा की जरा नजर उठाकर सामने देखा तो बारिश इसी की जानिब देख रहा था। मुझे इल्म नहीं था आप इस कदर बेशर्म हैं, प्रोफेसर कैसे सबके सामने दीदे फाड़ कर घोर रहे हैं। वे दिल में ही सोच सकी। निकाह के बाद दरमियान से पर्दे हटा दिया गया था, इसलिए वे बाआसानी एक दूसरे को देख सकते थे। भूख से इसके पेट में चूहे दौड़ने लगे। भाड़ में जाएं सब, मैं तो जरूर खाऊंगी। इसने सामने पड़ी टेबल से प्लेट पकड़ी और इसमें सलेट डालकर पूरे एतमाद से खाने लगी। ओया हैरत से दीदे फाड़े इसे देखने लगी। उधर टेंशन से मेरी भूख मर गई है और तो मजे से सील ठूंस रही है भूखी। वे दांत पेस कर बोली। हीर ने अचानक अपने मुंह की तरफ जाता हाथ इसके आगे कर दिया। ये ले खा ले तो भी नहीं खा ले, लेकिन मेरे खाने को नजर ना लगा चुड़ैल। वे जबरदस्ती सील से भरा चम्मच इसके मुंह में डाल गई। बारिश ने अपनी अनोखी दुल्हन को देखकर मुस्कुराहट दबाई। अहम कुछ लोग बड़ा मुस्करा रहे हैं। मूसा ने बारिश के मुस्कुरानी पर चोट की। तो भी मुस्करा ले। ताव तो ऐसे दबू कर बैठा है जैसे रुखसती इसकी नहीं तेरी होनी है। शहरियार की बात पर बारिश का जबरदस्त कहकहा छोटा। हैन ये हस्ती भी है। हीर ने इसे मुसलसल हंसनी से आंखों से निकलते पानी को साफ करते देखकर सोचा। खाने के बाद रुखसती का वक्त आया। आलम विला के सब बड़े स्टेज के पास जमा हो गए। हीर और रबिया कदरे रिलैक्स थीं क्योंकि उन्होंने महज एक कमरे से दूसरे में जाना था, जबकि ओया का दिल उदास हो रहा था, जिसे दूर बैठा शहरियार भी महसूस कर रहा था। वे सब स्टेज पर चढ़े ही थे कि फायर की आवाज गूंजी। मजमा को सांप सूंघ गया। दस बारह लोगों का एक गिरोह जो शक्ल से ही बदमाश लगते थे, फायर करते हुए आलम विला के लान में आकर खड़े हो गए। खबरदार किसी ने हिलने की कोशिश भी की तो उनका सरबरा हाथ में गिन पकड़े दाड़े।
एक बार फिर बोलो, मजा नहीं आया। हीर जरा जोर से बोली तो सबने दोहल कर उसकी जानिब देखा। तुम तो चुप करो। बारिश तेवरी चढ़ाए इसके पास आने लगा तो गिन वाले आदमी ने इसे वहीं रुकने का इशारा किया। बस ये लड़की बड़ी चालाक लगती है मुझे। इसका एक साथ इसके पास आता बोला तो आलम विला के मकीनों ने परेशानी से हीर को देखा। एक कड़ी नहीं बाज आ सकती। शाहाना ने अपना माथा पेट लिया। तुझ पर जो गई है। मसूमा बी ने तनक कर कहा। बस अब आप दोनों ना शुरू हो जाना यहां। दरख्शा ने उन्हें लड़ने के लिए तैयार देखकर टोक दिया। तुम, हाँ तुम उधर आओ। गुंडे के इशारे पर हीर ने नासमझी से इसे देखा। कौन में? आइए। इसने साथ खड़ी ओया की जानिब इशारा किया। हाँ तुम, जल्दी नीचे उतरो। वे गुस्से से बोला। सब बेचैन हो गए। कौन? ये। इसने स्टेज से नीचे खड़ी एक आंटी की तरफ इशारा किया। अभे बहरी है क्या तुझे कह रहा हूं। वे तब कर बोला तो हीर की तेवरी चढ़ी। वे धप से स्टेज से नीचे उतरी। बारिश भी इसके पीछे जाने लगा लेकिन शहरियार ने इसे रोक दिया। अभी नहीं, वे कुछ सोच कर ही ऐसा कर रही है। कितने लोगों की जिंदगी का सवाल है। होश से काम लो। वे मुट्ठियां भींच कर खुद पर जब्त करने लगा। इब्राहिम आलम ने बेचैनी से हीर को देखा। हाँ बोल अब। वे लहंगा दोनों हाथों से बमुश्किल संभालती इसके मुंह पर दाड़ी। वे एक कदम पीछे हट कर हैरत से इसे देखने लगा। बोल ना अब। वे मजीद एक कदम उसकी जानिब बढ़ाती तीखे लहजे में बोली। मूसा और ओया के चेहरों पर मुस्कुराहट उभरी। बास बोल ना। इसके एक साथी ने इसके कान में सरगोशी की। अभे डायलाग भूल गया हूं। वे दांत पेस कर बोला। ए ज़ादे शानी ना बन। घर में जितना भी माल है लेकर आओ, चुल्लू नहीं तो उसकी खोपड़ी उड़ा दूंगा। वे हीर के सर पर गिन रख कर बोला तो आलम विला के मुए दोहल गए। मैं लेकर आता हूं, प्लीज मेरी बेटी को कुछ न कहना। इब्राहिम आलम घबरा कर बोले तो वे अपनी कामयाबी पर मुस्कुराता पीले दांतों की नुमाइश करने लगा। हीर ने इसे इशारा किया। वे जरा नीचे झुका। तुमने कभी बुरश नहीं किया। कितने गंदे दांत हैं तुम्हारे, छी। वे मुंह बनाकर बोली। इससे पहले कि वे कुछ कहता हीर ने अपने लहंगे के साथ लगी सेफ्टी पिन उतारी और उसके चेहरे में घुसा दी। आह! इसने पिस्टल वाला हाथ नीचे किया तो हीर ने इसे धक्का दिया जिससे गिन इसके हाथ से छूट कर दूर जा गिरी। भागो वे लेनिगा पकड़कर दौड़ती हुई चीखी तो लान में अफरा तफरी मच गई। सब एक दूसरे को धकेलते हुए उधर उधर भाग रहे थे। मूसा ने रबिया का हाथ पकड़ा और इसे लेकर लान के पिछले हिस्से की तरफ भागा।
रास्ते में एक गुंडे ने उनका रास्ता रोका तो रबिया ने अपना हील वाला जूता उतार कर इसे दे मारा। मर जाओ मनहूस। शदीद देउम पेल में बारिश और शहरियार मिलकर सब घर वालों को अंदर भेज रहे थे। हीर लहंगा पकड़कर भागती हुई ओया के पास पहुंची। एक गुंडा हीर की पीठ पर वार करने लगा तो ओया ने फुर्ती से पास पड़ी कुर्सी उठाकर उसके सर में दे मारी। चल यहां से, बाकी सब कहाँ हैं? हीर और ओया एक दूसरे का हाथ पकड़कर अपना बचाव करती बाकियों को तलाशने लगे। ए बुढ़िया, किधर भाग रही है? गुंडों का सरबराह मसूमा बी के सामने आता हुआ बोला। वे जो एक हाथ से शरारा थाम कर वहां से निकल रही थीं, खुद को बुढ़िया कहने पर यकदम मुड़े और पूरी कुवत से उल्टे हाथ का तुमचा इसके मुंह पर दे मारा। बुढ़िया होगी तेरी मां। मजीद इसे एक लात रसीद करके वे शरारा पकड़कर वहां से निकल गईं। अचानक तीन चार गुंडों ने हीर और ओया को नरगे में ले लिया। अब बच कर दिखाओ हमें तुम दोनों। बड़ा खून जोश मार रहा था सालियों का। अब तुम दोनों को तुम्हारी मां तो क्या बाप भी नहीं बचा सकता। वे चारों हंसने लगे। किसी गेंडे की औलादा उनकी माँ ही काफी है तेरे जैसे पाटे हुए भैंसों को। शाहाना ने पीछे से इसकी गर्दन पर करारी सी चपड़ लगाते पास पड़े टेबल से बर्तन उठाकर उन पर बरसाने शुरू कर दिए। हीर ने मौका देखकर लेनिगा उठाते एक लात सामने वाले को दे मारी जिससे वे मुंह के बिल जमीन पर गिरा। इतने में पुलिस के सायरन की आवाज आई। साथ ही बारिश और शहरियार चंद पुलिस ऑफिसर्स के साथ इस जानिब आते दिखाई दिए। सब गुंडों को गिरफ्तार करके पुलिस जा चुकी तो आलम विला के मुए और शहरियार की फैमिली अंदर बड़े सह में बैठे अभी पेश आए वाकये पर बहस कर रहे थे। मूसा रबिया का हाथ थामे सुलगता हुआ लान में आया जहां शहरियार, ओया, हीर और बारिश पहले से खड़े थे। यार ये क्या बात हुई, आज हमारी गोल्डन नाइट है और घर वालों को कुछ एहसास ही नहीं। वे तब कर बोला। अहम वैसे मुझे भी रुखसती कैंसिल होती नजर आ रही है। शहरियार ओया को देखकर बोला तो वे घबरा कर चेहरा मोड़ गई। गाज एक अहम खबर है, सब बड़ों ने फैसला किया है कि रुखसती अगले हफ्ते होगी। मूसा ने अपना एक खबरी अंदर काम पर लगा दिया था ताकि जो भी बात हो उन्हें इल्म हो जाए। वे उन्हें खबर देकर अंदर भाग गया क्योंकि मसूमा भी बाहर आती दिखाई दे रही थी। हीर की आंखें शरारत से चमकीं। हम भाग जाते हैं। क्यों प्रोफेसर? इसे जैसे सोच कर ही मजा आया था। बारिश ने इसे अपनी तरफ शरारत से मुस्कुराते देखा। वो सब बाहर क्या कर रहे हो, अंदर चुल्लू। मसूमा भी शरारा संभालती लान की सीढ़ियां उतरने लगे। बारिश ने हीर का हाथ पकड़कर चंद लम्हे इसे मुस्कुराती नजरों से देखा। अचानक इसने हीर के हाथ पर गिरफ्त मजबूत करते दौड़ लगा दी।
भागो। इसकी देखा देखी बाकी दोनों जोड़े भी खिलखिलाते हुए उनके पीछे भागे। अगर आपको novel पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।